Hello बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास 12th का अगला वन शॉट जिसका नाम है संबंध एवं फलन। तो आज हम लोग रिलेशन एंड फंक्शन का वन शॉट रिवीजन करने वाले हैं। एक ही लेक्चर में पूरे चैप्टर को फिनिश करने वाले हैं with concept and important questions या PYQs बोल सकते हो, जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमें दिए गए NCERT basis पे, उसके हम यहाँ पर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हम इस चैप्टर की अगर हम बात करें, इस चैप्टर का वन शॉट मैंने बाद में इस वजह से कराया है, कारण ये होता है कि स्टार्टिंग में अगर ये चैप्टर करो, जब भी 12th भी स्टार्ट करो पढ़ाना भी, काफ़ी टीचर्स ऐसा करते हैं कि जब 12th पढ़ाना स्टार्ट करते हैं तो वो आव्यूह या सारणिक से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ये स्टार्टिंग वाला जो चैप्टर ना थोड़ा थ्योरेटिकल टाइप का है, फील नहीं आता कि गणित पढ़ रहे हैं, मतलब थ्योरेटिकल है, थोड़ा सा बोरिंग लगता है लोगों को, लेकिन बोरिंग नहीं है, चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, मज़ेदार चैप्टर है और बहुत अगर देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट भी है चैप्टर, अगर क्योंकि हमारे पास इससे लॉन्ग क्वेश्चन भी बनता है, इससे शॉर्ट क्वेश्चन भी बनता है, इससे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन भी बनता है और बहुविकल्पी भी बनता है, हर टाइप का क्वेश्चन इसमें मौजूद है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है चैप्टर। इसलिए थोड़ा सा जब बॉडी अपनी रिदम में आ जाती है तो उसके बाद ही इस चैप्टर को कराते हैं ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए। ठीक है, ऐसा ना लगे कि ये बोरिंग चल रहा है या ऐसा लगे कि टफ है ये चैप्टर हुआ और प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन हुआ, टफ नहीं है चैप्टर, आसान है, बस एक बार समझ लोगे तो इसको भूलोगे नहीं कभी। इस चैप्टर को एक बार अच्छे से समझ लोगे तो फिर कभी नहीं भूलोगे, क्योंकि इसमें लिमिटेड चीजें हैं, ज्यादा चीजें वैरायटी नहीं है, लिमिटेड चीजें हैं, उन्हीं से घुमा फिरा के क्वेश्चंस करता है, बस उन्हीं पर बात करता है और ज्यादा कुछ उसमें बनते नहीं है क्वेश्चन। तो उसी चैप्टर के बेसिक्स पर, मतलब उन्हीं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आधार पर आज हम लोग इस चैप्टर का वन शॉट कंप्लीट करने वाले हैं। तो सभी लोग बस पूरा लेक्चर मन से देखना, बाकी सारी चीजें यहाँ पे समझ में आ जाएंगी, उसके लिए बिल्कुल परेशान ना हो। ठीक है, सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी विद कॉन्सेप्ट के साथ। मैं थोड़ा डिटेल में ही चलूंगा, कॉन्सेप्ट के साथ ही चलूंगा, एकदम जल्दबाजी में कुछ भी नहीं होगा। पिछले वन शॉट भी आप, मैं आशा कर रहा हूँ कि सारे लोग कवर कर रहे हो, मन से कवर कर रहे हो। पिछला डिफरेंशियल इक्वेशन का वन शॉट देखा मैंने, काफी लोगों ने कवर भी किया था, मैंने उस पर कमेंट भी पढ़े थे काफी लोगों। तो सभी लोग जरूर मुझे कमेंट करके बताया तो करो कि किसने पूरा वन शॉट कंप्लीट कर लिया है या कैसा लगा है उसे वन शॉट। ठीक है, अब इस चैप्टर में अगर हम बात करें संबंध एवं फलन में, पहले हमें संबंध और फलन वैसे हम 11th में भी पढ़ के आए, 11th में भी बेसिक इसका क्लियर था, वहां पर सिर्फ संबंध और फलन के बारे में बताया जाता है कि एक्चुअल में संबंध एवं फलन है क्या। यहां पर 12th में दोनों के प्रकार है, दोनों के टाइप्स दिए गए हैं। स्टार्ट ही चैप्टर संबंध के प्रकार से, फलन के प्रकार से। थोड़ी थोड़ी हम चर्चा संबंध के बारे में कर लेंगे ताकि लगे कि संबंध में एक्चुअल में था क्या, थोड़ा रिकॉल हो जाएगा, थोड़ा रिवाइज हो जाएगा। फिर ऐसे ही फलन जब स्टार्ट करेंगे तो फलन के बारे में कर लेंगे, फिर फलन के प्रकार पे चलेंगे। तो बिना किसी देरी के हम अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। इसमें बेसिकली दो ही एक्सरसाइज बची है, पहले तो तीन हुआ करती थी, दो ही बची है मेन। एक हमारे पास फर्स्ट एक्सरसाइज है ये 1.1, जिसमें संबंध के प्रकार पढ़ना है, संबंध के बारे में जानेंगे, उनके प्रकार पर आधारित क्वेश्चन। दूसरी हमारे पास है फलन के प्रकार पे 1.2। उसके बाद विविध उदाहरण दिए गए, विविध एक्सरसाइज, और विविध उदाहरण और 1.2 के बीच में थोड़ा सा फलनों के प्रकार और व्युत्क्रमणीय फलन के बारे में दिया गया है। इसके पहले चार होती थी एक्सरसाइज, द्विधारी संक्रियाएं की भी होती थी, अब मैक्सिमम बोर्ड ने उसको हटा दिया है।
तो ये अभी एक्सरसाइज बहुत से बोर्ड में है, फलनों का संयोजन और व्युत्क्रमणी 1.3 जो है, तो व्युत्क्रमणी और जो व्युत्क्रमणी फलन जो होते हैं, इन्वर्सिबल जो हमारे पास फंक्शन होते हैं और जो फलनों का संयोजन है, इन दोनों को हम पढ़ लेंगे, थोड़ा अच्छे से ही पढ़ लेंगे। NCERT में कम दिया गया लेकिन इतना दिया गया है, इतने आधार से दिया गया कि आप किसी भी बुक से पढ़ रहे हो आप सारे क्वेश्चन उसके अटेंड कर पाओ। तो इसके बारे में भी हम अच्छे से चर्चा कर लेंगे, इस पर आधारित जो क्वेश्चंस बनते हैं फलनों के संयोजन पे वो भी हम अच्छे से कवर कर लेंगे। वैसे जो लाइव क्लासेस भी अपनी जो कर रहे हैं हम लोग साथ में, जो लाइव होती है अपनी, जो भी लाइव हो रही है वीक में, उसमें हम फलनों के संयोजन के भी क्वेश्चन हमने आपको कराए हैं, एग्जाम्पल एमसीक्यू भी कराए हैं, व्युत्क्रमणीय फलनों के भी कराए हैं, इन्वर्सिबल फंक्शन की कैसे एफ इनवर्स एक्स निकाला जाता है, किसी फलन का व्युत्क्रम कैसे निकाला जाता है, वो भी मैंने क्वेश्चंस कराए। थोड़ा डिटेल में जान लेंगे और अच्छे से रिवीजन कर लेंगे, क्योंकि इससे अगर NCERT में गिवन है मतलब इससे क्वेश्चन बन सकता है, जरूर बनेगा, एक आध क्वेश्चन आ ही सकता है एक दो मार्क्स में। तो इस पर ज्यादा बड़ा क्वेश्चन तो नहीं, लेकिन आसान क्वेश्चन इसमें बनेंगे, तो उसकी हम चर्चा आराम से कर लेंगे। ठीक है, तो बिना फिर किसी देरी के हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना संबंध से पहले। रिलेशन एक्चुअल में संबंध होता क्या है, थोड़ी सी बेसिक में चर्चा कर लेते हैं, फिर संबंध के प्रकार पे चलेंगे, थोड़ा सा 11th का रिवाइज कर लेते हैं। एक्चुअल में जो संबंध हमारा स्टार्ट होता है, अगर ध्यान से समझा जाए, संबंध का पार्ट एक्चुअल में जो हमारे पास स्टार्ट होता है वो 11th से ही स्टार्ट हो जाता है। जो पहला चैप्टर हम समुच्चय पढ़ते हैं, समुच्चय से ही संबंध को क्या किया गया, परिभाषित किया गया है। समुच्चय के माध्यम से मैथ में किसी संबंध को, किसी रिलेशन को डिफाइन करने के लिए, संबंध को परिभाषित करने के लिए समुच्चय का उपयोग किया जाता है। और समुच्चय आप लोग जानते हो क्या होता है। समुच्चय की आपने जो बेसिक परिभाषा पढ़ी थी याद होगी, समुच्चय भिन्न भिन्न अवयवों का सुपरिभाषित संग्रह होता है। वेल डिफाइंड हमारे पास अरेंजमेंट होता है, कलेक्शन ऑफ डाटा होता है जो वेल डिफाइंड होता है। वेल डिफाइंड मतलब सुपरिभाषित। सुपरिभाषित का मतलब वहां पर लिखते थे कि व्यक्ति से व्यक्ति में परिवर्तन ना हो। मतलब ये होता था कि अगर आपसे कोई चीज पूछे और आप हमसे पूछे या आप किसी अपने दोस्त से पूछे, तीनों बातों का आंसर सेम होना चाहिए। जैसे मैं अगर आपसे पूछ दूं कि प्रथम 5 प्राकृत संख्याएं कौन सी हैं, तो आप भी यही बताओगे 1 2 3 4 5, मैं भी यही बताऊंगा। आप किसी दोस्त से पूछेंगे या किसी इस दुनिया में व्यक्ति से पूछेंगे, वो यही 5 चीजें बताएगा कि प्रथम 5 प्राकृत संख्याएं जो है वो 1 2 3 4 5 है। तो ये एक सुपरिभाषित संग्रह हो गया। जैसे प्राकृत संख्याओं का समुच्चय था हमारे पास, तो ये सब हमारे पास क्या है, जैसे पूर्ण संख्याओं का समुच्चय है, परिमेय संख्याएं अनंत है, लेकिन ये हमारे पास एक वेल डिफाइंड है, मतलब कि परिभाषित है कि सबसे हम पूछेंगे सभी लोग यही इसका जवाब देने वाले हैं, कोई इसका अलग जवाब नहीं देगा, कोई दूसरी संख्याएं नहीं बताएगा, जो होती है वही बताएगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे पूछ दूं क्रिकेट के उद्देश्य में कि अगर मैं आपसे पूछूं कि आपके 5 सर्वश्रेष्ठ, मतलब 5 सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज बताओ, कि आपको 5 अच्छे बल्लेबाज कौन लगते हैं, तो 5 महान बल्लेबाजों के आप नाम बताओ, तो आपको हो सकता 5 महान बल्लेबाज जो हो वो अलग अच्छे लगते हो, हमें हो सकता अलग लगते हो कि ये महान है, किसी और को और अलग अलग लगते हो, सभी की चॉइस सेम नहीं होगी। किसी को हो सकता है Virat Kohli, Rohit Sharma, Ricky Ponting, Chris Gayle और ये हमारे पास जो भी और बैट्समैन है वो अच्छे लगते हो, जबकि किसी और को हो सकता है कि उसको अच्छा लगते हो जो नए बैट्समैन है हमारे पास, ईशान किशन है, शुभमन गिल है, श्रेयस अय्यर है, हमारे पास तिलक वर्मा है, तो ऐसे नए बैट्समैन है उनको हो सकता है वो अच्छे लगते हो। तो सभी का आंसर सेम नहीं आएगा। तो ये एक प्रकार से सुपरिभाषित संग्रह नहीं हुआ।
बस एग्जाम्पल का माध्यम ये है, समझाना ये चाह रहे हैं कि जब भी किसी व्यक्ति से पूछे तो वो आंसर सेम दे, यही दे कि यही होने वाला है, तो फिर वो एक सुपरिभाषित संग्रह कहलाता, उसे ही समुच्चय कहते थे। फॉर एग्जाम्पल, अब समुच्चय पे ज्यादा डिटेल में तो नहीं जाएंगे, बेसिक से अपना स्टार्ट ही कर रहे हैं, तो थोड़ी सी एक बात कर लेते हैं कि मान लो कोई हमारे पास एक समुच्चय ए है, इसमें अवयव है 2 3 4, ठीक। एक समुच्चय हमारे पास बी है, इसमें अवयव है A B C D E। एक समुच्चय ए है, एक समुच्चय बी है। अब समुच्चय ए से बी में एक हमने संबंध परिभाषित किया, समुच्चय ए से बी में एक हमने संबंध परिभाषित किया। ये हम तीर आरेख के द्वारा परिभाषित कर रहे हैं, आपने पढ़ा होगा 11th में, दो ऐसे गोले बनाते थे। एक समुच्चय हमारे पास यहाँ पर ए है, ये समुच्चय हमारे पास बी है। ए से हम बी में एक संबंध परिभाषित करना चाह रहे हैं आर, ठीक, are for relation, इसलिए आर से दिखाया संबंध को। ए में कौन कौन से अवयव है? 2 3 4। बी में कौन से अवयव है? ए बी सी डी और ई। मान लेते हैं कि 2 का जो कनेक्शन है वो सी से है, 3 का जो है वो हमारे पास ए से है और 4 का जो है हमारे पास वो डी से है। इस प्रकार से कोई हमारे पास एक संबंध आर परिभाषित है ए से बी में। तो अगर हमें संबंध आर लिखना है तो संबंध आर हम कैसे लिखेंगे? आर बराबर होगा, ये हमारे पास कैसे लिखा जाता है? क्रमित युग्मों के रूप में लिखा जाता है, मतलब 2 का 3 से संबंध है तो ऐसे हम लिखते हैं 2, 3, ठीक। पहले ए का अवयव प्रथम घटक जिसे बोलते हैं, फिर बी का अवयव जो हमारे पास है सी, समुच्चय बी का अवयव तो ये हमारे पास है सी, इसे द्वितीय घटक बोलते हैं, 1 2, 3 लिखते हैं, ठीक। अब उसके बाद अगला 3 का ए से है तो 3, ए, फिर 4 का डी से है तो 4, डी। तो ये इस प्रकार से हमने एक संबंध आर परिभाषित कर दिया। तो बेसिकली रोस्टर रूप में जब संबंध हमारा लिखा जाता है, रोस्टर रूप का मतलब है ये तालिका रूप में सामने स्पष्ट दिख रहा है कि 2 का 3 से है, 3 का 1 से है, 4 का डी से, तो इसे हम बोलते हैं, ये एक बेसिकली हमने क्या किया, एक संबंध आर परिभाषित कर दिया जो समुच्चय ए से बी में क्या है, परिभाषित है। सीधी सी बात ये। तो ये बेसिक हमारे पास संबंध होता था जिसमें हम समुच्चय की मदद से किसी संबंध आर को परिभाषित कर रहे हैं। अब यहां पर एक 12th में जो हम अगर बात करें तो जैसे हमने दो समुच्चय ए और बी दोनों अलग अलग लिए, लेकिन यहां पर जो भी हम क्वेश्चंस आगे लगाएंगे वो सेम से सेम में परिभाषित होगा। मतलब एक समुच्चय ए है तो दूसरा भी समुच्चय ए ही होगा। अपने सिलेबस में जो है वो हमारे पास जो संबंध दिए गए हैं वो ए से ए में दिए गए, मतलब खुद का खुद के साथ संबंध ही यहां पर दिया गया। मतलब एक समुच्चय जो ए है और वैसे ही सेम समुच्चय ए दूसरा है, उसका उसके साथ संबंध हमें डिफाइन करना, मतलब एक ही समुच्चय में हम संबंध डिफाइन कर रहे होंगे, उसी समुच्चय के साथ, इसी ए समुच्चय के साथ ही हम संबंध डिफाइन कर रहे होंगे, या समुच्चय बी होगा तो इसी में अंदर ही हम अपना जो भी संबंध बना सकते हैं वो हम डिफाइन कर रहे होंगे, ठीक। ऐसा कुछ नहीं होगा कि ए से बी में किसी दूसरे समुच्चय के साथ हम संबंध परिभाषित करेंगे। बेसिक नॉलेज है, मतलब ये हमें बात पता होनी चाहिए कि यहाँ पर जो हम क्वेश्चंस करेंगे वो खुद का खुद के एक ही समुच्चय में हम संबंध डिफरेंट डिफरेंट संबंध अपने परिभाषित कर रहे होंगे। ये बात हो गई हमारे पास संबंध की, ठीक। तो ये हमारे पास संबंध की परिभाषा हो गई।
दो तीन चीजें और हमें जाननी चाहिए जो हमें पता होंगी, वैसे इसको आती है, अच्छी बात है कि यहां पर हमारे पास तीन चीजें होती थी। क्या क्या सर? होता था प्रांत, सह प्रांत, डोमेन और कोडोमेन, फिर आता था परिसर मतलब कि रेंज। प्रांत, सह प्रांत और परिसर, तीन चीजें होती थी, डोमेन, कोडोमेन एंड रेंज। प्रांत क्या होता था? अगर तुम्हें डायरेक्ट ऐसे ए और बी तुम्हें दो समुच्चय ऐसे दिख रहे हैं, ये ए और बी, इस प्रकार एक संबंध ये परिभाषित है तुम्हारे पास, इस प्रकार में तुम्हें दिया गया है, तो देख के ही तुम बता दोगे जो समुच्चय ए होता है, पूरा समुच्चय जिससे संबंध परिभाषित होता है, जिससे जिसमें परिभाषित होता है उसमें नहीं, जिससे परिभाषित होता है, तो समुच्चय ए जो होता है पूरा ये प्रांत होता है। तो समुच्चय ए के अवयव पूरे जो होंगे वो हमारे पास प्रांत में आते हैं, मतलब 2, 3, 4 जो होगा वो ये क्या आएगा, उसको हम प्रांत बोलते हैं। ठीक, डोमेन सह प्रांत जिसमें परिभाषित होता है, समुच्चय ए से बी में परिभाषित है, किसमें परिभाषित है? बी में। किसी क्वेश्चन में आएगा कि सर समुच्चय जो हमारे पास एक संबंध आर है वो एन से प्राकृत संख्याओं से प्राकृत संख्याओं में परिभाषित है, तो यहां पर हमारे पास प्रांत भी हमारे पास क्या है, डोमेन भी हमारे पास एन है, नेचुरल नंबर है प्राकृत संख्या, और कोडोमेन भी हमारे पास क्या है, कोडोमेन भी हमारे पास नेचुरल नंबर ही है, मतलब एन से एन में परिभाषित है। तो जिससे जिसमें परिभाषित होता है ऐसे रूप में लिखा होगा वही हमारे पास सहप्रांत होता है। जैसे यहां एन लिखा है, मान लो ऐसा हो सकता है कि सर वास्तविक संख्याओं से हमारे पास प्राकृत संख्याओं में वास्तविक संख्याओं से पूर्णांक संख्याओं में परिभाषित है, आर से जेड में, जेड मतलब पूर्णांक संख्या, तो आर क्या होगा, ये हमारे पास प्रांत में आएगा, और जेड जो होगा वो हमारे पास काय में आएगा, सहप्रांत में। तो जिसमें परिभाषित होता है, सबसे आसान तरीका है, जिसमें परिभाषित होता है वही उसका क्या होता है, सहप्रांत होता है, जिससे परिभाषित होता है वो प्रांत होता है। अगर ऐसे लिखा है, इस रूप में लिखा है तो तुम्हें दिख ही रहा है कि कौन कौन से अवयव आएंगे। ठीक है, अब यहां पर क्या हो जाएगा, सहप्रांत में कौन से अवयव आ जाएंगे, समुच्चय बी, जिसमें समुच्चय बी में पूरे अवयव आ जाएंगे, तो समुच्चय बी के जो सारे अवयव होते हैं वो हमारे पास क्या हो जाते हैं, वो सर हमारे पास सहप्रांत होता है। परिसर सिंपल सा है कि जो अवयव संबंधित है, कि कौन कौन अवयव समुच्चय बी के वो अवयव, इसके ए के नहीं, समुच्चय बी के वो अवयव जो ए के साथ कहीं ना कहीं प्रतिबिंब बना रहे हैं, प्रतिबिंब मतलब ये मैपिंग कर रहे हैं, ये प्रतिचित्रण कर रहे हैं, मैपिंग को हिंदी में बोलते हैं प्रतिचित्रण, कि 2 का 3 से है, 3 का ए से है, 4 का डी से है। तो ये हमारे पास जो प्रतिबिंब बन रहा है, तो इसमें समुच्चय बी के वो अवयव जो संबंधित है समुच्चय ए से, वही परिसर होते हैं, वही परिसर के अवयव होते हैं, ए, सी और डी, ये क्या हो जाएगा, परिसर हो जाएगा। ठीक, तो ये बेसिक बेसिक सी बात है जो हम 11th में भी पढ़ चुके हैं कि ये संबंध के बारे में हमें चीजें पता होना चाहिए कि क्या मतलब है, कि क्या कैसे समुच्चय को परिभाषित किया जाता है, कैसे क्या होता है। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने एक्चुअल टॉपिक पर, जिसका नाम है, यहीं से 11 हमारा 12th का टॉपिक स्टार्ट होता है। क्या टॉपिक है? संबंधों के प्रकार। बेसिकली हमें चार प्रकार मान सकते हो, तीन है एक्चुअल में, चौथा तो उसी तीनों का मिक्स है, तो चार प्रकार बोल सकते हो संबंध हमें पढ़ने हैं जो अपने सिलेबस में है, जिनकी हमें यहां पर बात भी करनी है। ठीक है, पहला होता है स्वतुल्य संबंध। स्वतुल्य संबंध डिफिनीशन अभी मैं लिख दे रहा हूं यहां पर, जो मैथमेटिकल डिफिनीशन है, बाकी जो आपका कॉन्सेप्ट है वो क्वेश्चन के माध्यम से पूरा क्लियर हो जाएगा। ठीक, स्वतुल्य संबंध क्या कहता है? समतुल्य संबंध ये कहता है कि अगर a, a मतलब कोई अवयव a है, उसका खुद से संबंध है, कोई समुच्चय हमारे पास दिया गया, उसका प्रत्येक अवयव का खुद से संबंध होना चाहिए। जैसे समुच्चय हमारे पास A है, A में कौन किस अवयव है? 2 3 4, तो प्रत्येक अवयव का खुद से संबंध होना चाहिए, मतलब 2 का 2 से भी होना चाहिए, 3 का 3 से भी होना। जब हम संबंध परिभाषित करते हैं तो कैसे लिखते हैं? क्रमित युग्मों के रूप में। ये 2, 3, 3, 1, 4, b, ये सब क्या है? क्रमित युग्म। क्रमित युग्म का मतलब क्या? ऑर्डर्ड पेयर, मतलब कि इसमें क्रम का महत्व होता है। 2 पहले है मतलब कि 2 पहले ही आएगा, मतलब कि समुच्चय ए से पहला अवयव लिया गया, सी जो है वो समुच्चय बी से अवयव लिया गया। अब यहां पर हमने बात की कि जो हम 12th में पढ़ने वाले वो खुद का खुद से होगा, मतलब समुच्चय ए का ए से ही होगा। हमारे पास इधर भी समुच्चय ए होगा और इधर भी समुच्चय ए होगा, ठीक। तो इधर भी 2 3 4 है, तो इधर भी 2 3 4 है। तो क्या होना चाहिए? अगर कोई संबंध हमारे पास स्वतुल्य है तो 2 का 2 से भी होना चाहिए, 3 का 3 से भी होना चाहिए, 4 का 4 से, खुद का खुद के साथ संबंध होना चाहिए। तो a, a क्या होना चाहिए? A, a belongs to होना चाहिए R for all R लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं कि हमारे पास a, a जो होगा, जो a, a होता है वो हमारे पास प्रत्येक आर में क्या होना चाहिए, संबंध में क्या होना चाहिए सर? हमारे पास प्रत्येक मतलब अवयव से संबंधित होना चाहिए, खुद का खुद से संबंध होना चाहिए। A, a belongs to R होना चाहिए for R a belongs to A में, ठीक। मतलब ये है कि फॉर ये इसका मतलब क्या होता है, जो हमने उल्टा ए करके बनाया इसका मतलब होता है फॉर ऑल, सभी ए के मानों के लिए, मतलब ए के सभी मान क्या होने चाहिए, समुच्चय ए से हमारे पास खुद से संबंधित होने चाहिए। मतलब ये है, जैसे 2 का 2 से होगा, 3 का 3 से होगा, 4 का 4 से होगा, ठीक। तो ये हमारे पास बात हो गई स्वतुल्य संबंध की। दूसरी अगर हम बात करें सममित संबंध की, तो सममित संबंध आपका ये कहता है यदि a, b belong करता है आर में, ए और बी हमारे पास कोई दो अवयव है समुच्चय ए के, खुद का खुद से संबंध होता है, तो जैसे ए जो था ये अवयव था समुच्चय ए का, तो ए समुच्चय ए से बिलोंग कर रहा था, ऐसे कोई जितने भी अवयव होंगे सारे समुच्चय ए से हमारे पास बिलोंग करते हैं। तो ऐसे ए, बी अगर बिलोंग कर रहा है किसी संबंध आर में, तो B comma A, मतलब इसका उल्टा भी क्या होना चाहिए, आर में बिलोंग करना चाहिए, तो बी कॉमा ए भी बिलोंग करना चाहिए आर। आप यहां पे भी लिख सकते हो फॉर ऑल ए कॉमा B जो होंगे वो हमारे पास कहां से होंगे, सब हमारे पास आर से बिलोंग करेंगे। तुम्हारे पास ए कॉमा बी जो है वो हमारे पास आर से बिलोंग कर रहे हैं। ए और बी जो हमारे पास है ए से, समुच्चय ए से, कि ए कॉमा बी जो है वो समुच्चय ए से लिए जा रहे हैं। इसको नहीं भी लिखोगे तो भी चलोगे, कंफ्यूज ना हो इसके चक्कर में, इतना चल जाएगा। ए कॉमा बी अगर आर से बिलोंग करता है तो बी कॉमा ए भी आर से बिलोंग करेगा। ये हमारे पास सममित संबंध हो गया। तीसरा हमारे पास बचता है संक्रामक, सबसे इंपॉर्टेंट, जिसमें ज्यादा कंफ्यूज रहते हैं, संक्रामक संबंध। ठीक, संक्रामक संबंध क्या कहता है? संक्रामक संबंध ये कहता है कि अगर यहां पे देखो लिखते हैं, यदि ए कॉमा बी बिलोंग करता है आर में तथा जो बी कॉमा सी होगा वो भी बिलोंग करता है आर में, ए कॉमा बी और बी से स्टार्ट होने वाला अगला अवयव भी आर में बिलोंग कर रहा है, तो क्या होना चाहिए, तो ए कॉमा सी आर में बिलोंग करना चाहिए। ये हमारे पास संक्रामक संबंध की परिभाषा है। ये गणितीय परिभाषा है दोनों तीनों की, कि अगर हमारे पास स्वतुल्य संबंध है तो खुद का प्रत्येक अवयव का प्रत्येक से संबंध होना चाहिए। सममित ये कहता है कि अगर ए कॉमा बी है तो उसका उल्टा भी मौजूद होना चाहिए। अभी क्वेश्चन करेंगे सारी क्लियर हो जाएगी, परेशान ना होना। संक्रामक में ये कहता है कि ए कॉमा बी है, ठीक, ए कॉमा बी का जो जोड़ीदार है वो बी कॉमा सी है। जोड़ीदार कौन होगा, जो जैसे यहां पर बी से खत्म हो रहा है तो बी से ही स्टार्ट होने वाला है। जैसे यहां पर ए कॉमा बी की जगह कुछ भी हो सकता है ना, जैसे 2, 3 है, 4, 5 है। अगर यहां पर ये 4, 5 है तो अगला अवयव जो स्टार्ट होने वाला होगा वो 5 से ही होगा, क्योंकि यहां पर बी है तो यहां पर भी, तो 5 से स्टार्ट होने वाला कोई अगला अवयव है तो वो उसका क्या हो गया, जोड़ीदार। तो अगर ये इसका जोड़ीदार यहां मिल गया तब तुम क्या ढूंढोगे, तब इसका तुम तोड़ीदार ढूंढोगे। तोड़ीदार का मतलब क्या है, तब तुम बी को हटा के ए कॉमा सी वाला अवयव ढूंढोगे। मतलब जैसे मान लो 4, 5 था, अगला अवयव तुम्हें मिला 5, 6, तो तुम किसको ढूंढोगे, 5 से 5 हट गया, अब तुम्हें बी से बी हट गया, 4, 6 ढूंढना है। अगर 4, 6 मिल गया, क्योंकि ए कॉमा सी, अगर 4, 6 तुम्हें मिल गया तो तुम कह दोगे कि यह संबंध कैसा है, यह संबंध संक्रामक है। बाकी अगर कंडीशन ऐसी होती है कि ए कॉमा बी है, बी कॉमा सी है, लेकिन ए कॉमा सी नहीं, मतलब कि तुम्हें मिला, ये मिल गया कि 4, 5 है, अगला मिला 5, 6, लेकिन तुम्हें 6, 7 जो हमारे पास ये है, अगला अवयव जो तुम्हें मिला जो 4, 6 जो होना चाहिए तो वो नहीं था, आपके पास क्या था सर, ये हमारे पास 6, 4 था, तो ये तुम्हारा संक्रामक नहीं होगा। 4, 5 मिला, 5, 6 मिला, लेकिन अगला मिलना चाहिए था 4, 5, लेकिन है 6, 7, तो ये संक्रामक नहीं हुआ। ठीक, एक कंडीशन में तब ये संक्रामक नहीं होता है। संक्रामक और कब हो सकता है, अगर मान लो तुम्हारे पास कोई अवयव 4, 5 था, अगला अवयव तुम्हारे पास 6, 7 है, अगला तुम्हारे पास 7, मान लो 9 है, या 7, 9 7 से नहीं, मान लो अगला मान लो तुम्हारे पास 3, 2 है। तो देखो 4, 5 है लेकिन 5 से स्टार्ट होने वाला कोई नहीं मिला तो भी ये संक्रामक माना जाएगा, ये संक्रामक में आ जाएगा। 6, 7 है लेकिन 7 से स्टार्ट होने वाला कोई और नहीं मिला तो भी संक्रामक माना जाएगा। 3, 2 है लेकिन 2 से स्टार्ट होने वाला कोई, 2 मिलने चाहिए, मतलब ए, बी का जोड़ीदार जब मिलेगा तभी तोड़ीदार ढूंढोगे। अगर जोड़ीदार तुम्हें नहीं मिला तो भी वो संक्रामक है, ये बात याद रखनी। बस यही पे कंफ्यूजन होता है कि अगर जोड़ीदार भी नहीं मिला तो भी वो क्या होगा, संक्रामक में आएगा। और जहां पर ये तीनों संबंध हमारे पास सेटिस्फाइड कर जाते हैं उसे हम तुल्यता संबंध कहते हैं। जब ये तीनों संबंध किसी इक्वेशन में मिल गए कि वो सममित भी है, वो सतुल्य भी है, वो संक्रामक भी है, तो उसे हम बोलते हैं तुल्यता संबंध। ये होता है हमारे पास तुल्यता फंक्शन, ठीक। तो ये बेसिकली हमारे पास चार प्रकार के होते हैं। चौथा ये मान लो कि जब ये तीनों सेटिस्फाइड कर जाएंगे, जब तीनों किसी संबंध में निकल आएंगे तो वो तुल्यता संबंध कहलाता है। अब इस पर एक दो क्वेश्चंस करते हैं जिससे प्रैक्टिस हो जाए, आपको अच्छे से क्लियरिटी मिल जाए कि क्या हो रहा है एक्चुअल में। जैसे ये क्वेश्चन उदाहरण नंबर 4 है, NCERT का ही लिया है। कह रहा है सिद्ध कीजिए कि समुच्चय हमारे पास दिया गया, एक समुच्चय हमारे पास है 1, 2, 3, ठीक। इसमें संबंध हमारे पास आर परिभाषित है, समुच्चय हमारे पास है 1, 2, 3, इसमें संबंध जो हमारे पास परिभाषित है वो हमारे पास कौन सा है, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 1, 2 और हमारे पास है 2, 3, ठीक। बेसिकली ये हमारे पास एक संबंध आर परिभाषित है और एक ये समुच्चय में दिया गया है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, चेक करना है। मान लो हम चेक कर रहे हैं यहां पर सतुल्य, सतुल्य पर आओ। अभी क्वेश्चन पे ना ध्यान दो, तुम सारे तीनों चेक करो ना, सीधे अपने चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आपके पास एक समुच्चय ए है, इससे एक संबंध परिभाषित किया गया, इसी का इसी से देखो सारे संबंध परिभाषित है, खुद का खुद के साथ। अगर ये समुच्चय ए है तो ए का ए के साथ ही संबंध आर ये परिभाषित किया गया। सतुल्य में हम क्या चेक करते हैं सर, हम चेक करते हैं कि खुद का खुद से संबंध होना चाहिए, लेकिन कौन से अवयव का, जो समुच्चय ए में हमने लिखा था ना, फॉर ऑल ए के सभी मानों के लिए, मतलब जो ये समुच्चय ए होगा, समुच्चय ए मतलब ये पूरा अवयव, इसका प्रत्येक अवयव खुद से संबंधित होना चाहिए, बस ये देखना है। तो 1 का 1 से संबंध होना चाहिए, 1 का 1 से ये मिल रहा है हमें, ठीक। 2 का 2 से होना चाहिए, 2 का 2 से मिल रहा है। 3 का 3 से होना चाहिए, 3 का 3 से मिल रहा है, मतलब सतुल्य है, सतुल्य हो गया। आगे आओ, सममित। सममित में क्या कहता है, अगर 1, 2 है, मतलब कि a, b है तो b, a भी, उसका उल्टा भी होना चाहिए। सममित और संक्रामक में इनको ध्यान नहीं देना है, सतुल्य वाले को, सिर्फ जो बचे वाले अवयव है उनको ध्यान दो। सतुल्य वाले खुद का खुद से साथ छोड़ दो, बाकी जो बचे वाले हैं उनको ध्यान दो। 1, 2 जो है तो 2, 1 भी होना चाहिए, नहीं है ना, तो यहां पर आप लिख दोगे 2, 1 जो है वो does not belongs to R है, अतः संबंध सममित नहीं है। 2, 1 क्या होगा, does not belongs to, उसको काट दो तो does not belongs to R, इस संबंध आर में है ही नहीं, मतलब कि ये हमारे पास सममित नहीं है। तीसरा हो संक्रामक।
संक्रामक में देखो, संक्रामक की अगर हम बात करें, देखो जैसे अब ये तो छूट गया, अब 1, 2 है, 2 से स्टार्ट होने वाला कोई और है, 1, 2 है और 2, 3 ये है, इसका जोड़ीदार कौन होगा, A, B है तो B, C होना चाहिए, मतलब जो जिससे ये खत्म हो रहा है उससे स्टार्ट होने वाला दूसरा अवयव कौन है, तो 1, 2 ये है तो 2 से स्टार्ट होने वाला ये है, तो 1, 2 है, 2, 3 है, ठीक, 1, 2 है, 2, 3 है, लेकिन 1, 3 तुम्हें कहीं दिख रहा है, क्योंकि A का C के साथ संबंध होना चाहिए था, 1, 3 कहीं नहीं दिख रहा है, 1, 3। अतः हम यहां से क्या लिखेंगे, अतः हम यहां से लिखेंगे कि 1, 3 जो है वो R में बिलोंग नहीं करता। यहां पे लिख दो 1, 2 belongs to R, 2, 1, 2, 3 belongs to R, किंतु क्या लिखोगे, किंतु 2, 3, जैसे 1, 2 हो गया, 2, 3 हो गया, तो अब 1, 3 जो है वो does not belongs to R है, वो does not belongs to R है, अतः संबंध हमारे पास क्या हो जाएगा, संक्रामक नहीं होगा। तो केवल सतुल्य, यही तो सिद्ध करना था, द्वारा प्रदत्त संबंध सतुल्य है परंतु ना तो सम्मित है ना ही संक्रामक है, सिद्ध हो गया। यहां से ऐसे ही आपको सिद्ध करना। जब भी देखो ऐसा आएगा कि ना संबंध सतुल्य ना सम्मित है, तो एक एग्जाम्पल दे देना कि ना हमारे पास क्यों सम्मित नहीं है, इस वजह से सम्मित नहीं है क्योंकि 2, 1 आर से बिलोंग नहीं करता। स्वतुल्य है तो तुम लिख सकते हो कि डायरेक्ट कि एक, क्या लिखोगे, सिर्फ डिफिनीशन यहाँ पे लिख दोगे कि ए, ए जो है वो बिलोंग करता है आर में, बस, अतः संबंध हमारे पास स्वतुल्य है। लेकिन जब तुम ये लिखोगे सम्मित में नहीं है सम्मित, तो क्यों सम्मित नहीं है, उसके लिए एक एग्जांपल इससे निकालना कि ये आर में नहीं बिलोंग करता। क्यों संक्रामक नहीं है, क्योंकि 1, 3 यही केवल लिख दोगे, 1, 3 does not belongs to R तो भी हो जाएगा, संक्रामक नहीं। तो इस प्रकार से तुम्हें करके आना है। आगे तुम नीचे लिखी दोगे अतः फलन हमारे पास जो दिया गया कथन है वो सत्य है कि हमारे पास संबंध सतुल्य है किंतु सम्मित और संक्रामक नहीं। चले आगे, इसी प्रकार के क्वेश्चन इस पे बनते हैं। एक और क्वेश्चन इस पे करते हैं, जैसे अगला क्वेश्चन एक और करते हैं। कह रहा है सिद्ध कीजिए कि समुच्चय 1, 2, 3 में एक संबंध आर दिया गया है, इससे संबंध आर ना तो सम्मित है ना स्वतुल्य है और ना ही संक्रामक है, मतलब तीनों नहीं है, तो तीनों में एक एक एग्जाम्पल दे दिया जाएगा। समुच्चय इस बार कौन सा दिया गया है, 1, 2, 3। संबंध हमारे पास आर क्या दिया गया है, संबंध आर दिया गया है 1, 2, 2, 1, ये हमारे पास संबंध आर दिया गया है। ठीक, ये बात क्लियर है। अब देखो कैसे करना है, <laughs> समझते हैं। मान लो अब हम स्वतुल्य चेक कर रहे हैं। स्वतुल्य के लिए क्या होना चाहिए, खुद का खुद से संबंध होना चाहिए। तुम्हें दिख रहा है ना तो 1, 1 आर में है, ना तो 2, 2 आर में है, ना तो 3, 3, खुद का खुद से कोई संबंध नहीं है, ना तो मतलब स्वतुल्य नहीं है। आप यहाँ पे सिंपल एक एग्जांपल लिख दो कि 1, 1 जो है वो does not belongs to R है, कोई भी एक लिख दो चल जाएगा। एक एग्जाम्पल उसको प्रूफ ना करने के लिए काफी है कि 1, 1 इसमें आर में नहीं है, सीधी सी बात ही है। स्वतुल्य के बाद आ जाओ सम्मित पर।
सम्मित है क्या? सम्मित में कहता है कि अगर a, b है तो b, a भी होना चाहिए, 1, 2 है, 2, 1 है, बात तो सही है। ये तो हमें दिख रहा है कि हमारे पास सम्मित तो है कि हमारे पास 1, 2 है और 2, 1 इसका उल्टा भी है, तो आप लिखोगे a, b जो है वो बिलोंग करता है R में तथा b, a भी है R में। A, b भी R में और b, a भी R में है। आप आराम से लिख दो कि हमारे पास समझ, यहाँ पे आप ये क्वेश्चन भी लिख सकते हो तुम डायरेक्ट, क्या है a, b लिखो, आप सीधे लिखोगे 1, 2 है वो बिलोंग कर रहा है R में तथा 2, 1 भी है वो बिलोंग कर रहा है R में। तो अतः संबंध हमारे पास सम्मित तो है। क्या संक्रामक है? संक्रामक में अगर देखा जाए तो हमें पता है कि अगर a, 2 है मतलब a, b है तो b से स्टार्ट होने वाला कोई है, हाँ ये है, तो 2, 1 होना चाहिए, 2, 1 भी है। तो अगर इसका जोड़ीदार ये है तो तोड़ीदार क्या होगा, 1, 1। अरे 1, 2 हो गया, ये 2 का 2 से स्टार्ट होने वाला है, कोई दिक्कत नहीं। तो अगला कौन सा होना चाहिए, a, c, 1, 1, लेकिन 1, 1 कहीं तुम्हें दिख ही नहीं रहा इस संबंध में। अतः तुम लिखोगे 1, 1 does not belongs to R, अतः संबंध हमारे पास संक्रामक नहीं है। बस यही इसी प्रकार के सारे क्वेश्चन है, कुछ और नई रॉकेट साइंस नहीं लगानी है। तीनों की तुम्हें परिभाषा इससे स्पष्ट होगी। ये इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, आराम से सारे क्वेश्चन तुम लोग कर लोगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक मान लो क्वेश्चन मैं अपने मन से लिखूं अगर, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक समुच्चय दिया गया है, समुच्चय ए है हमारे पास a, b, c, इसमें एक संबंध परिभाषित किया गया R a, a, c, c, a, b, b, a, c, b या b, c लिखते हैं, ठीक। ये हमारे पास संबंध है। एक समुच्चय ए है, एक समुच्चय आर, मैंने खुद से फ्रेम किया है, उसमें कुछ सोचने की बात नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक एग्जाम्पल लिया है यहाँ पर। अब इसमें तीनों चीजें बतानी है। अब हमें यह बताना है कि या संबंध स्वतुल्य है, क्या सम्मित है या संक्रामक है। स्वतुल्य है या सम्मित है या हमारे पास संक्रामक है। स्वतुल्य के लिए क्या चेक करते हो, खुद का खुद के साथ। तो ए बी सी तीनों का खुद का खुद के साथ होना चाहिए। ए कॉमा ए है लेकिन बी कॉमा बी नहीं है, सी कॉमा सी तो है, बी कॉमा बी नहीं है। अगर बी कॉमा बी नहीं है तो लिखोगे B comma B does not belongs to R, अतः संबंध हमारे पास स्वतुल्य नहीं है। सम्मित पर आ जाओ। सम्मित में कहता है इन दोनों को तो भूल जाओ, ए कॉमा बी है तो बी कॉमा ए भी होना चाहिए है, बी कॉमा सी है तो सी कॉमा बी भी होना चाहिए, नहीं है सी कॉमा बी, तो सी कॉमा बी जो है वो does not belongs to R है।
अरे बी कॉमा सी तो है लेकिन सी कॉमा बी तो मैं कहीं नहीं दिख रहा। अगर सी कॉमा बी कहीं नहीं दिख रहा तो संबंध सममित भी नहीं है। संक्रामक पर आओ, संक्रामक में इन दोनों को फिर से भूल जाओ। ए कॉमा बी है तो बी से स्टार्ट होने वाला कौन होगा, ए कॉमा बी है, बी से स्टार्ट होने वाला बी कॉमा ए। तो ए कॉमा बी है, बी कॉमा ए है, देखो ए कॉमा बी है और बी कॉमा ए भी है, तो ए कॉमा ए होना चाहिए क्योंकि इसका जोड़ीदार कौन हुआ, बी कॉमा ए। और तोड़ीदार क्या बनेगा जब ए का सी से होगा, तो सी क्या है यहाँ पर ए, तो ए कॉमा ए, तो ए कॉमा ए भी है, मतलब ये तो पास हो गया, ए कॉमा बी तो भाई पास हो गया। अगले वाले अवयव पर आ जाओ, इन दोनों को भूल के बाकी जो अवयव है इनको पास कराने हैं। अब बी कॉमा ए आए तो बी कॉमा ए है, ए से स्टार्ट होने वाला कोई अवयव है नहीं, यहाँ पे दिख रहा है बी कॉमा ए, यहां से दिख तो रहा है बी कॉमा ए है और ये ए से स्टार्ट होने वाला ये है, तो इसका जोड़ीदार कौन है ये, तो ए कॉमा बी भी है, तो बी कॉमा ए है, ए कॉमा बी है, तो आपको पता है कि यहां से क्या होगा, बी से बी हट जाएगा, ए से ए होना चाहिए, तो ये भी पास हो जाएगा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब आ जाओ आगे, बी कॉमा सी है लेकिन सी से स्टार्ट होने वाला कोई नहीं है, सी से स्टार्ट, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन हो गया। देखो अगर बी कॉमा सी है, मतलब बी कॉमा सी तो है लेकिन इसका जोड़ीदार कौन होगा जो सी से स्टार्ट होगा, लेकिन सी से स्टार्ट होने वाला तुम्हें कोई नहीं मिलेगा, ठीक, सीधी सी बात ये है। सी से स्टार्ट होने, इसको नहीं देखना है, इनको छोड़ दो। बी कॉमा सी है लेकिन सी से स्टार्ट होने वाला इसका जोड़ीदार कोई नहीं है, तो अतः ये हमारे पास क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। तो बी कॉमा सी भी क्या हो जाएगा, पास। तो बी कॉमा सी है लेकिन सी से स्टार्ट होने वाला कोई नहीं, इसका जोड़ीदार नहीं मिलेगा तो नहीं ढूंढना है, तो संक्रामक हो जाएगा, सीधी बात है। तो अतः ये संक्रामक है, लिख दोगे संक्रामक है। बहुत प्यारा क्वेश्चन हो गया ये, ठीक है, समझ गए ना। मैं एक बार फिर से इसको क्वेश्चन को रिपीट करता हूँ, अच्छा क्वेश्चन है। देखो स्वतुल्य क्यों नहीं था, क्योंकि बी कॉमा बी था ही नहीं, क्योंकि प्रत्येक अवयव का संबंध होना चाहिए, नहीं था। सममित क्यों नहीं था, क्योंकि सर हमारे पास ये देखो ए कॉमा बी है, बी कॉमा ए भी था, ठीक है, बी कॉमा सी है लेकिन सी कॉमा बी इसका उल्टा नहीं था, तो सी कॉमा बी नहीं था, इसलिए संबंध सममित भी नहीं था। संक्रामक में ध्यान से सुनो, संक्रामक में क्या होता है, इन दोनों को तो भूल जाओ, कोई दिक्कत नहीं, इसको नहीं चेक करते संक्रामक में, संक्रामक खुद को खुद के साथ नहीं, क्योंकि हमें पता है कि संक्रामक में हम तब चेक करते हैं ना कि जब ए कॉमा बी हो, मतलब ये दोनों अलग अलग अवयव हो, ये दोनों सेम है ना। ए कॉमा बी का मतलब क्या है, ये दोनों अलग अलग अवयव होने चाहिए, ठीक। इसकी परिभाषा में क्या लिखते हो यार, ए कॉमा बी लिखते हो ना, ए कॉमा बी का मतलब क्या है, देखो तभी सममित में भी नहीं चेक करते, सममित में खुद का खुद वाला है तो ना चेक करते हम, ए कॉमा बी मतलब ये दोनों अवयव डिफरेंट होना चाहिए, तो सिर्फ स्वतुल्य में इन दोनों को चेक किया जाएगा, सममित और संक्रामक में इनको नहीं चेक किया जाएगा। आप यहां से छोड़ो, आप ये देखो कि ए कॉमा बी दोनों डिफरेंट वाले अवयव कौन से, ये देखो ए कॉमा बी तो था, तो बी कॉमा ए भी है, बी कॉमा बी से स्टार्ट होने वाला देखेंगे तो बी से स्टार्ट होने वाला ये मिला बी कॉमा ए, तो ए कॉमा बी है, बी कॉमा ए है, तो सीधी सी बात ये हो गई ए कॉमा बी है, बी कॉमा ए है, तो ए कॉमा ए होना चाहिए है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, ठीक, हाँ ठीक है। लेकिन एक चीज देखो यहाँ पे एक छोटी सी गड़बड़ है, अब बात समझो, बहुत प्यारा क्वेश्चन, देखो इसको हटाओ पहले, एक सेकंड रुकना, इसको मैं हटा रहा हूं, बहुत मुझे तो बहुत, अरे भाई चल जा, ठीक ठीक, देखना अब ध्यान समझना, A comma B है तुम्हारे पास, ठीक, तो इसका जोड़ीदार कौन हुआ, बी कॉमा ए, तो ए कॉमा ए होना चाहिए, वो है, ठीक, तो ये तो पास हो गया। लेकिन इसके बाद ये देखो ए कॉमा बी के बाद दूसरा वाला फिर से ये वाला भी बी से स्टार्ट हो रहा, तो ए कॉमा बी, फिर ये भी बी कॉमा सी है, तो इसको भी चेक करेंगे इसके साथ भी, तो ए कॉमा बी है और बी कॉमा सी है, ए कॉमा बी है और बी कॉमा सी, बी से बी कट गया, ए कॉमा सी नहीं दिख रहा तुम्हें, ए कॉमा बी तो है इसके साथ तो ये पास हो गया, लेकिन इसका इसके साथ देखो अगर, तो ए कॉमा बी है, ये बी कॉमा सी है, मतलब बी से स्टार्ट होने वाला ये भी है, लेकिन ए कॉमा सी जो तुम्हें दिख रहा है वो तुम्हें कहीं नहीं दिख रहा है। तो ए कॉमा सी जब तुम्हारा does not belongs to R है, यहाँ पे क्या लिखोगे, A comma C does not belongs to R, क्योंकि ए कॉमा सी इसका जोड़ीदार तो बी कॉमा सी है, लेकिन ए कॉमा सी नहीं है, तो ये संक्रामक भी नहीं होगा। मैंने पहले केस में लिख दिया था क्योंकि मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया था कि ये भी बी से स्टार्ट हो रहा है, ये बी से स्टार्ट हो रहा है, इसके साथ ये ए कॉमा ए होना चाहिए, पास हो गया, लेकिन ए कॉमा बी के साथ जो ये बी कॉमा सी है तो इसके साथ ए कॉमा सी होना चाहिए, वो आर में कहीं नहीं दिख रहा है ए कॉमा सी, that's mean ये संक्रामक भी नहीं है। तो ना सम्मित है, ना सतुल्य है, ना संक्रामक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया भाई, मुझे भी कंफ्यूजन हो गया था, ठीक है, तो बहुत प्यारा क्वेश्चन हो गया है। तो इस प्रकार से बस इतना ही टफ क्वेश्चन बनेगा, इससे ज्यादा टफ नहीं बनेगा। बाकी क्वेश्चन ऐसे ज्यादा आते हैं आसान से, एकदम साफ दिखने वाले। इस प्रकार के क्वेश्चन जब बने तो बहुत ध्यान से करना, समझ के करना, देख लेना। संक्रामक में ही मामला फंसेगा, बाकी तो तुम दोनों समझ ही लोगे। संक्रामक एक बार ध्यान से देख लेना कि इसके साथ वाला कहां कहां पर दिख रहा है, यहां से खत्म होने वाला नहीं दिख रहा है, इसके साथ वाला जोड़ीदार नहीं है इसका तो संक्रामक है, लेकिन अगर जोड़ीदार मिल गया तो तुम तोड़ीदार ढूंढोगे, दूसरा कंडीशन, तीसरी वाली कंडीशन ढूंढोगे, ठीक है। तो एक तो सम्मित ये संबंधों के प्रकार पर एक ये तीन बेसिक ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं जो हमारे पास डायरेक्ट रोस्टर रूप में दिए जाते हैं। दूसरे इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं जो बेहद इंपॉर्टेंट होते हैं, भाषा संबंधी प्रश्न होते हैं। इसमें लिखने का पैटर्न इंपॉर्टेंट होता है कि कैसे हमें क्या लिखना है, क्योंकि कंफ्यूजन वही होता है कि क्या ए में है क्या बी में है, उसमें थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होता है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन की प्रैक्टिस अब स्टार्ट करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन में बनते हैं क्वेश्चन। कैसे लिखना है, इनका एक फिक्स फॉर्मेट है, वैसे ही लिखना है। लिखने का तरीका बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं वैसे ही लिखूंगा जैसे आपको एग्जाम में लिखना है और उसमें आपके मार्क्स नहीं कटने वाले हैं, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करता हूं इस प्रकार के क्वेश्चन में। क्या कह रहा है कि मान लीजिए L किसी समतल पर स्थित समस्त रेखाओं का एक समुच्चय है, एक कोई समतल है उस पर L रेखाओं का समुच्चय, अनंत रेखाएं उसमें, इसमें एक रिलेशन, उन रेखाओं में एक समुच्चय, मतलब रेखाओं का समुच्चय था, उसमें एक संबंध परिभाषित किया गया समुच्चय के माध्यम से कि L1, L2 ये संबंध है, पता है आपको, ब्रैकेट में लिखा है, मतलब एक ये क्रमित युग में लिखा है, मतलब एक संबंध R परिभाषित किया गया। L1 L2 दो रेखाएं होंगी, L1 L2 पर लंब है, दोनों रेखाएं कैसी हैं, ये L1 जो है हमारे पास वो L2 पर लंब है। मान लो ये L1 है, ये L2 है, ये लंब है। तो समुच्चय L परिभाषित एक संबंध सिद्ध कीजिए कि R सम्मित है किंतु ना तो सतुल्य है ना ही संक्रामक है। कह रहा ना सतुल्य ना संक्रामक है, ना सम्मित है केवल, इसको हमें सिद्ध करना। अब इन प्रकार के क्वेश्चन में कैसे सिद्ध करते हैं उसकी बात कर लेते हैं। देखो आ जाओ, पहले स्टार्ट करते हैं सतुल्य से। स्वतुल्य कैसे लिखना है पहले, ठीक। सबसे पहले स्वतुल्य, आप सबसे पहले जब भी स्वतुल्य लिखना स्टार्ट करेंगे भाषा संबंधी क्वेश्चन में, आप यहीं से स्टार्ट करेंगे। स्वतुल्य का परिभाषा क्या है कि खुद का खुद से संबंध होना चाहिए। मतलब जैसे जैसे यहां पर L1 L2 लिखा है ना, L1 L2 पर लंब है, तो आप क्या करो खुद का खुद के साथ, मतलब जैसे यहां पर L1 है तो यहां पर भी L1 रख के देखो, L1 L1 पर लंब है। अगर हम ये बोलें कि L1 L1 पर लंब है, क्या कोई खुद पर कभी लंब होता है? अरे ये L1 है, इसी के ऊपर फिर से L1 बना दो, मान लो इस समांतर तो हो जाएगी, ये L1 मान लो इसी के समांतर है, तो L1 L1 पर समांतर हो सकती है। खुद पर कोई रेखा लंब कैसे हो सकती है? वो तो समांतर होती है, संपाती रेखाएं हो जाती है ना ऐसी खुद ही को उसी के ऊपर। तो जब भी स्वतुल्य की बात आएगी, ध्यान से सुनना एक बार, मैं क्या रिपीट कर रहा हूं कि जब भी स्वतुल्य की बात आएगी, जैसे जो यहां पर लिखा है इसी संबंध में, आप उसमें जो दूसरी चीज लिखी, जैसे L1 का L2 किसी के साथ संबंध होगा, तो जिसके साथ हो रहा उसकी जगह भी वही चीज रख के देखो, L1 का L1 रख के देखो, L1, L1 के R में बिलोंग करता है, क्योंकि हम A, A check करते हैं ना, तो ऐसे L1, L1 के R में बिलोंग करता है, नहीं कर रहा यहां पर। क्या L1 L1 पर लंब होगी? नहीं, L1 L1 के समांतर हो सकती है, ना कि लंब हो सकती है। तो यहां पर तुम कैसे लिखोगे, आप यहां से यहीं से स्टार्ट करो, L1, L1, L1 L1 पर आप L2 की जगह क्या रखा है, L1 रखा। खुद का खुद के साथ संबंध देख, स्वतंत्र में क्या करते हैं, खुद का खुद के साथ ही तो देखते हैं। L1 L1 पर लंब नहीं है, पहली लाइन आपकी क्या आई, L1 L1 पर लंब नहीं है। इस लाइन का मतलब क्या हुआ, इंप्लाइज that का साइन है, मतलब इस लाइन का मतलब लिख रहे हैं। इंप्लाइज that का मतलब होता है जो ये ऊपर लाइन लिखी इसका मतलब लिख रहे हैं। इस लाइन का मतलब ये हुआ कि L1, L1 does not belongs to R। अगर ये लंब नहीं है तो R में नहीं बिलोंग करेगी, क्योंकि संबंध क्या कह रहा है कि L1 L2 पर लंब है। हमें वो रेखाएं लेनी है जो एक दूसरे पर लंब है, तभी वो उस संबंध में आएंगी। अगर वो लंब नहीं है तो नहीं आएंगी। हमें पता है कि ये लंब नहीं है, समांतर समांतर की कंडीशन बन सकती है, तो L1 L1 पर R के बिलोंग नहीं करती है, तो L1, L1 R पे बिलोंग नहीं करती है। सीधी बात होगी, बस इतना ही है, दो ही लाइन लिखनी है, लेकिन लिखना स्पष्ट है। अतः संबंध स्वतुल्य नहीं है, स्वतुल्य नहीं है, बस इतनी ही बात लिखनी है। बस ये तीन लाइन में इसका आंसर हो गया कि L1 L1 पर लंब नहीं है, तो L1 L1 does not belongs to R, क्योंकि L1 का खुद का खुद के साथ संबंध जो होगा वो R में नहीं आएगा, तो संबंध स्वतुल्य नहीं है। दूसरा ठीक, अब लिखते हैं सतुल्य के बाद आ जाओ सम्मित पर। इन क्वेश्चंस में सिर्फ लिखना इंपॉर्टेंट है। सम्मित, सम्मित स्टार्ट करते हैं। देखो सम्मित क्या कहता है कि सम्मित संबंध तुम्हारा ये कहता है कि a, b अगर r में है तो b, a भी r में होना चाहिए। ठीक, मतलब उसका उल्टा भी ट्रू होना चाहिए। अगर ये बात समझो, L1 L2 पर लंब है, L1 L2 पर लंब है, तो क्या L2 L1 पर लंब नहीं है? दोनों एक दूसरे के लंब है यार, दोनों चीज एक दूसरे के परपेंडिकुलर, चाहे इसको इसके लंब बोलो चाहे इसको इसके लंब बोलो, चाहे यहां से कोण देखो तो भी 90 डिग्री का, चाहे यहां से देखो इस पे तो भी 90 डिग्री का है, तो दोनों एक दूसरे पर लंब है। तो उल्टा भी ट्रू है कि L1 L2 पर लंब है तो L2 L1 पर लंब है। बस यही बात हमें थ्योरी रूप में लिखनी है और कुछ नहीं। ये बात हमें पता है कि हाँ ये दोनों एक दूसरे पर लंब है। स्टार्ट करो, देखो क्या लिखोगे, आपको इसमें पता होता है, पहली लाइन तो पता होती है कि L1 L2 पर लंब है, ये कंडीशन हमें दी होती है कि A, B जो है वो R में बिलोंग करता है, तब हमें ये चेक करना होता है कि B, A R में बिलोंग कर रहा है। तो आप क्या लिखोगे, पहले लिखोगे L1 L2 पर लंब है, पहली लाइन क्या लिखोगे, L1 L2 पर लंब है। पहली लाइन तो ये हमें पता है, ये हमें क्वेश्चन में ही गिवन है, क्योंकि सम्मित तभी हम चेक करते हैं जब ये लंब होती, मतलब एक दूसरे को सेटिस्फाइड करेगी कि L1 L2 पर लंब है। तो इस लाइन का मतलब क्या हुआ, इस लाइन का मतलब ये हुआ सर कि L1, L2 belongs to R। ठीक, अब नीचे लाइन में क्या लिखोगे, नीचे लाइन में आप लिखोगे L2 L1 पर भी लंब है, L2 L1 पर लंब है। ठीक, L2 भी L1 पर लंब होगी, थोड़ा सा ऊपर हो जाए तो काम हो जाएगा। ठीक, तो यहां से क्या हो गया, L1 L2 पर लंब है, तो इस मतलब हुआ कि L1 L2 belongs to R, L2 L1 पर भी, इसका उल्टा भी जो होगा L2 L1 पर लंब है, तो इस लाइन का मतलब क्या हुआ, इस लाइन का मतलब हुआ कि L2, L1 belongs to R। समझ गए कि ये इस पर लंब है तो L1 L2 belongs to R। अब हमें पता है इसका उल्टा भी ट्रू है, ट्रू होना चाहिए, बस सत्य होनी चाहिए बात, जो ये कथन बोल रहा है ये सत्य होना चाहिए। तो L2, L1 belongs to R, आप लिखोगे आगे अतः संबंध सममित है, ये संबंध क्या हो गया, सम्मित हो गया। अब चलते हैं संक्रामक के पास, तीसरा आ जाओ संक्रामक। संक्रामक में भी कैसे स्टार्ट करोगे, संक्रामक में तुम्हें कौन सी कंडीशन पता होती है, जैसे ये पता होता है सम्मित में कि A, B R में बिलोंग करता है, तो L1, L2 लंब है, ये बात हमें पता थी। अब तुम्हें संक्रामक में क्या पता होता है कि A, B R में है और B, C R में, तब हम A, C को ढूंढते हैं। तो हमें क्या क्या पता होगा कि L1 L2 पर लंब है, इसके अलावा L2 L3 पर लंब होगी, कोई तीसरी रेखा L3 होगी, जैसे A, B belongs to R होता है और B, C, B से खत्म होता है B से स्टार्ट होता है, तो B, C R में होता है, तब हम A, C की बात करते हैं।
तो L1 L2 पर लंब है और L2 L3 पर लंब है, तब हम L1 और L3 की बात करेंगे। पहले मैं लिखता हूं फिर कंडीशन समझाऊंगा। पहले हम क्या लिख रहे हैं, हमें क्या क्या पता है। हम लिखेंगे L1 L2 पर लंब है तथा L2 L3 पर लंब है, L1 L2 पर लंब है तथा L2 L3 पर लंब है। ये बात हमें पता होती है ना कि A, B belongs to R है और B, C belongs to R है। तो इस लाइन का मतलब क्या हुआ कि L1 L2 belongs to R है तथा L2, L3 वो भी बिलोंग्स टू R है। ठीक, अब बात लिखते हैं, क्या अब L1 L3 पर लंब हो गए, यही तो देखते हैं। A, B belongs to R है, A, B belongs to R है, B, C belongs to R है, तो क्या A, C भी बिलोंग्स टू R है? अब बात समझो, ये मान लो L1 था, ये हमारे पास L2 था, L1 L2 पर लंब थी, फिर हमने लिखा L2 L3 पर लंब है, तो L2 पर एक L3 कोई रेखा है, ये भी लंब है, अरे लंब हो गई ना, ये L2 है, ये L3 हो गई, ये हमारे पास L1 L2 पे तो लंब थी, एक L3 रेखा ली, वो किस पर लंब हो गई, L2 पर, तो L2 और L3 के बीच भी ये लंब का कंडीशन हो गया। क्या L1 L3 के लंब है? समांतर है यार। अगर L2 L3 के लंब हो गई तो ये L1 L3 कैसी हो गई, समांतर रेखाएं हो गई, ना कि लंब रही। L1 L2 के लंब थी, हमने L2 L3 के लंब की, तो L2 जब L3 के लंब की तो ये 90 डिग्री का कोण बना। तो L3 और L1 के साथ जो कंडीशन हो गई, A, C का जो संबंध बना वो समांतर का हो गया, ना कि लंब का। तो बस सीधी बात, ये लंब नहीं है। आप लिखोगे यहां पर क्या लिखोगे, L1 L3 पर लंब नहीं है। अगर L1 L3 पर लंब नहीं है तो आप क्या, इस बात का मतलब क्या हुआ, इस बात का मतलब हुआ कि L1, L3 does not belongs to R, ठीक है, does not belongs to R, अतः संबंध संक्रामक नहीं है। ऐसे करने हैं जो थ्योरी रूप के हमारे पास क्वेश्चन हो। तो जब भी क्वेश्चन थ्योरी रूप का आएगा आप डिट्टो ऐसे लिखोगे प्रत्येक क्वेश्चन पे। फॉर्मेट इसका सेम है, कैसे हमें पहचानना है वो मैंने तरीका बताया कि हम जैसे उसको रिलेट कैसे करना है कि A, B R में है तो B, A भी R में होना चाहिए सममित के लिए। A, A अगर खुद का खुद के साथ देखना है, A, A R में है तो वो सतुल्य होता है, A, B R में है, B, C है तो A, C को हम ढूंढते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग हमें ऐसे ही लिख के आना है। और ये लॉन्ग क्वेश्चन में बनते हैं क्वेश्चन, क्योंकि लोगों को टफ लगते हैं।
कुछ भी नहीं है टफ, आसान है क्वेश्चन। ये थ्योरी लिखना टफ लगता है कि सर इसको लिखना कैसे, इससे डरते रहते हैं। डरना नहीं बिल्कुल, बस समझ लो सभी लाइंस का मतलब समझ लो कि ये बिलोंग्स टू का मतलब क्या है, किसी लाइन में ये लिखा ये इंप्लाइज that है, मतलब इस बात का आगे हमने मतलब लिखा है कि इस बात को हम ऐसे लिख सकते हैं ना, चाहे इसको ऐसे लिख लो चाहे इसको ऐसे लिख लो, बात एक ही है। ये बिलोंग्स टू are का मतलब है कि इसमें इस संबंध हमने एक परिभाषित कर दिया, तो बस इसका मतलब है ये समझ लो, उसके बाद क्वेश्चन आसान हो जाएगा। ठीक है, बात क्लियर है यहां तक। तो ये हमारे पास स्वतुल्य सममित संक्रामक देख लिया हमने और ये सिद्ध कर दिया हमने कि सिद्ध है कि आर है जो सममित है, किंतु यह ना तो स्वतुल्य है और ना ही संक्रामक। तो यहां पर लिख दोगे अतः, आगे लिख देना अतः संबंध आर स्वतुल्य सममित है। स्वतुल्य आर यही तो दिया गया था सिद्ध करने को कि सममित है। लास्ट वाली जो लाइन दी गई है वो बस लिख दो, सममित है किंतु ना तो स्वतुल्य है और ना ही संक्रामक, और ना ही संक्रामक। ठीक, that's your answer. ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे। थ्योरी रूप के एक दो क्वेश्चन और करते हैं जिससे थोड़ा और प्रैक्टिस हो जाए हम लोगों की। अगला क्वेश्चन ये है, ये भी अच्छा ही क्वेश्चन है, उदाहरण ही है पांचवा, फेवरेट क्वेश्चन है एग्जामिनर्स के ये, जो वही हमने क्वेश्चंस लिए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक, इसी में कंडीशन अलग अलग L1 L2 की जगह कुछ कभी लंब की दे देगा, कभी समांतर की कंडीशन यहाँ लिख सकता है कि लंब नहीं ये समांतर है, फिर आप उसके हिसाब से पहचान लोगे कि कोई खुद रेखा के समांतर है तो क्या मतलब है, तो वो स्वतुल्य हो जाएगी। तो उसी के अकॉर्डिंग है, बस समझने की क्षमता यही रखना। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करें, कह रहा सिद्ध कीजिए कि पूर्णांकों का समुच्चय Z। इस बार हमारे पास जो संबंध आर परिभाषित है वो Z से परिभाषित है। Z मतलब कि इंटीजर्स लिए गए, पूर्णांक लिए गए। A, B संख्या 2 a, b को विभाजित करती है तो द्वारा प्रदत्त संबंध एक तुल्यता संबंध। तुल्यता मतलब कि ये तो सममित भी है, स्वतुल्य भी है और संक्रामक भी है, सिद्ध करना है। मतलब ये है, हमें पता होना चाहिए कि सिद्ध करना मतलब कि ये है। अब हमें कैसे दिखाना है ये बात समझो। स्टार्ट करते हैं फिर से जैसे अभी किया था, सिंपल सा कॉन्सेप्ट। हमने स्वतुल्य लिया पहले, स्वतुल्य, फिर से आओ थोड़ी सी बात समझ लेते हैं पहले, फिर उसके बाद काम शुरू करते हैं। स्वतुल्य का मतलब क्या था कि खुद का खुद से संबंध होना चाहिए। लेकिन थ्योरी रूप में तुम क्या करते हो, सिंपल, जैसे L1 का L2 के साथ था तो यही चीज यहां पर रखकर इसका संबंध देखते हो, L1 का L1 के साथ, तो खुद का खुद के साथ, या L2 को उठा के इधर रख लो तो L2 का L2 के साथ, वही बात हो गई। तो L1 का L1 के साथ देखते थे, ऐसे A, B है तो दूसरी चीज जो होती है उसको जगह वही पहली चीज रख के देखो।
A minus B है वो दो संख्या 2 से विभाजित है, मतलब जब a minus B को 2 से विभाजित किया जाता है तो ये पूर्णता विभाजित हो जाती है। संख्या 2 a comma b को विभाजित करती है, मतलब कोई पूर्णांक संख्या यहां पर आ जाती है। सिंपल के एक पूर्णांक है कि a minus B हमारे पास दो संख्याओं का अंतर है, a और b है क्या, ये पूर्ण समुच्चय हमारे z से ली गई। z क्या है, इंटीजर्स, तो a b हमारे पास इंटीजर्स है, इसको जब हमने 2 से विभाजित किया, इन दोनों के अंतर को 2 से विभाजित किया गया तो कोई पूर्णांक संख्या मिलेगी, तभी तो विभाजित होगी। विभाजित होने का मतलब पूरा पूरा भाग जाना, और पूरा भाग तभी जाएगा जब इंटीजर कोई संख्या भागफल में आएगी, तो कोई हमें पूर्णांक संख्या मिलती है। तो हम क्या देखेंगे जब स्वतुल्य की बात होगी, खुद का खुद के साथ, तो आप सिंपल जो दूसरी चीज है उसको हटाओ और इसकी जगह इसी को रखो। तो a minus ए क्या आर के देगी हमें, खुद का खुद के साथ जब हम 2 से भाग कर रहे हैं तो a minus ए के साथ जब ये हो रहा है तो क्या ये हमें इंटीजर्स देगी? देगी ना। A minus ए क्या हो गया, 0, तो 0/2, अरे 0 से चाहे किसी में भाग करो चाहे किसी में गुणा करो वो 0 ही आता है, मतलब कि ये विभाजित है, 0 का कोई लेना देना नहीं, चाहे गुणा करो चाहे भाग, गुणज भी होती है वो एक दूसरे में भाग भी जाता है। तो सिंपल यहां से स्वतुल्य हो जाएगा। लिखेंगे कैसे, यहीं से उसी लाइन से स्टार्ट करो जो संबंध आर हमें दिया गया है। क्या दिया गया है, संख्या 2, संख्या 2 क्या लिखा है, a minus B, बस b की जगह a लिख दो। संख्या 2 a minus ए को विभाजित करती है, विभाजित करती है, यहीं से स्टार्ट करो, बस जहां पे b था वहां पे a रख दो, खुद का खुद के साथ, ठीक। अब इस लाइन का मतलब क्या हुआ सर, इस लाइन का मतलब ये हुआ कि a comma a जो होगा वो हमारे पास r में बिलोंग करेगा। अब आगे तीसरी लाइन क्या बनती है कि अतः संबंध, इसमें तीन ही लाइन होंगी, कभी चौथी लाइन नहीं जाएगी। अतः संबंध स्वतुल्य, ठीक, कोई दिक्कत कोई समस्या है यहां तक समझ गए? चले आगे। आप स्वतुल्य के बाद आ जाओ सममित पर, ठीक, सममित संबंध। अब अगर सममित संबंध की हम लोग बात करें तो सममित में हम क्या देखते हैं, फिर से थोड़ी सी डिटेल में बात। सममित में आप ये देखते हो कि a comma b अगर r में है तो b comma a भी होना चाहिए। मतलब ये है कि a minus B अगर है उससे अगर 2 को विभाजित किया गया तो अगर k आया है तो इसका उल्टा, मतलब अगर हम b minus ए को विभाजित करें तो भी हमें कोई पूर्णांक मान ही मिलना चाहिए। सीधी सी बात ये कि अगर हम a minus B को 2 से विभाजित कर रहे हैं तो पूर्णांक मान मिल रहा है, कोई इंटीजर संख्या मिल रही है, तो b minus ए को अगर इसके उल्टे को भी अगर हम 2 से विभाजित करें तो भी इंटीजर मिलना चाहिए, उल्टा भी सेम होना चाहिए। तो संबंध हमारे पास सममित होता है। दिखाते हैं अभी कैसे ये सममित है। देखो बात समझो, यहां पे मैं लिखता हूं, वहीं से स्टार्ट करते हैं। कहां से? संख्या 2, पहली लाइन तो इसमें हमें पता ही होती है कि यदि ऐसा है तो ऐसा देखना है। तो संख्या 2 a minus B को विभाजित करती है। संख्या 2 a minus विभाजित करती है, इस लाइन का मतलब ये हुआ कि a minus B बटे जब 2 किया गया तो हमें कोई पूर्णांक संख्या मिली, कुछ पूर्णांक मिला k। K हमारे पास क्या है, यहाँ पे लिख सकते हो कि k जो है वो हमारे पास z से बिलोंग करता है, समझ रहे हो, z मतलब कोई पूर्णांक संख्या है, ये लो से कर दो, ठीक। Z के हमारे पास क्या है, एक पूर्णांक संख्या, इंटीजर है, ठीक। अब यहीं से बात समझना, एक इसी लाइन से थोड़ा ऊपर जाएगा ये, अरे भाई ठीक, देखो अब बात समझो, अगर a minus B से हमने डिवाइड किया तो हमें k मिला पहली लाइन, अगर इससे माइनस कॉमन लो, अच्छा देखो माइनस हमने कॉमन लिया तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, b minus ए बटे का 2 इक्वल टू k, ठीक, यही तो लिख सकते हैं। माइनस कॉमन लिया, ये प्लस का हो गया, ये माइनस का हो गया, इसको हम लिख सकते हैं यहाँ से b minus ए बटे का 2 बराबर माइनस को इधर भेज दो तो माइनस के आ जाएगा। सबमिट हो गया। कैसे, a minus B को 2 से विभाजित किया तो पूर्णांक संख्या मिली, b minus ए को जो हमने 2 से विभाजित किया तो भी तो पूर्णांक संख्या मिली, क्योंकि माइनस के भी तो एक पूर्णांक संख्या होगी यार। पूर्णांक संख्या कौन सी होती है, प्लस और माइनस। अगर ये मान लो इसको भाग हमने जब किया था तो यहां पर 4 आया था, इसको भाग किया तो माइनस 4 आया, तो 4 और माइनस 4 दोनों पूर्णांक है ना, तो माइनस के भी एक पूर्णांक संख्या है। यहां पर हमें यह भी पता है कि माइनस के भी एक पूर्णांक संख्या होगी, हमने माइनस साइन इस साइड भेज दिया तो माइनस प्लस से कोई फर्क नहीं पड़ता, यहां माइनस आया होता, यहां प्लस आया होता, यहां प्लस यहां माइनस, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, माइनस प्लस का कोई लेना देना नहीं पूर्णांक संख्या में। तो b minus ए को जब 2 से विभाजित किया गया तो भी एक पूर्णांक संख्या आया, ये यहां से हमने देखा। अगर इससे माइनस कॉमन लेके इधर भेज दे तो अतः ये संबंध क्या हो जाएगा हमारे पास, अतः हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, अगली लाइन में आप लिखोगे, मैं इधर लिख देता हूं। इस लाइन का मतलब क्या हुआ, इस लाइन का मतलब ये हुआ कि संख्या, यहां से आप लिख सकते हो संख्या 2 b minus ए को भी विभाजित करती है, को भी विभाजित करती है। अगर संख्या 2 b minus ए को विभाजित करती है, इस लाइन का मतलब ये हुआ कि हमारे पास b comma ए जो होगा वो भी बिलोंग करेगा R में। A comma b belong कर रहा था R में, इस लाइन को मैं यहां पे लिख देना चाहिए था कि a comma b R को बिलोंग करता है, थोड़ा सा नीचे करके यहां पर लिख देना चाहिए था ये लाइन कि a comma b, ये कहां रह गया, ये कहाँ से रह गया भाई? अच्छा ये यहाँ का पार्ट है, चलो इसको हटा देते हैं, कहीं कर रहे तो नहीं गया। अच्छा ये था यार, ये संख्या 2 a minus B, संख्या 2 a minus B को विभाजित करती है, ये तो था, हाँ ठीक। तो a comma b क्या होगा, बिलोंग्स टू are होगा, ठीक। A comma belongs to R होगा। जब हमने b minus ए भी विभाजित 2 से विभाजित होती है तो b comma a भी r से बिलोंग कर गया, अतः संबंध सममित है, ठीक। तो संबंध हमारे पास स्वतुल्य भी है, सममित भी है। अब संक्रामक की बात कर लेते हैं, क्लियर है ना, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं? बस हमने माइनस कॉमन लेकर इस साइड भेजा तो भी पूर्णांक आया, मतलब वो भी 2 से विभाजित होगा, हमारे पास पूर्णांक आ गया। तीसरी बात कर लेते हैं संक्रामक की। संक्रामक में क्या होता है सर? संक्रामक में हम ये लिखते हैं कि संख्या 2 a minus B को विभाजित करती है। जैसे हम क्या लिखते हैं यहाँ पे, हम ये लिखते हैं कि ये चीज हमें पता होती है कि संख्या 2 a minus B को विभाजित करती है, ठीक। तथा इसी के बाद हमें यह भी पता होता है कि संख्या 2 b minus सी को विभाजित करती है, या इसी को लिख देते हैं क्लोन, ये नीचे लिखना पड़ेगा, संख्या 2 b minus सी को विभाजित करती है, ठीक। छोटा हो जाएगा ये, ज़्यादा छोटा दिखेगा तुम लोगों को, ऐसा तो है नहीं, दिखेगा नहीं, नहीं दिखेगा, चलो इधर नीचे लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, तथा लगा के मैंने नीचे लिख दिया, ठीक है। ये बात याद रखना। क्या लिखा मैंने कि संख्या 2 a minus B को विभाजित करती है तथा संख्या 2 b minus सी को विभाजित करती है, क्योंकि a comma b भी r में बिलोंग करता है और b comma c भी r में बिलोंग करता है। वही बात हमने लिखी है सिंपल, जो हम अभी तक लिख रहे थे कि L1 L2 पर लंब है, L2 L3 पर लंब है। सेम ऐसे ही हमने यहाँ पर क्या लिखा कि a minus B भी 2 से विभाजित है और b minus सी भी 2 से विभाजित है। ये हमें क्वेश्चन में गिवन है, तो इस लाइन का मतलब लिख देते हैं आगे। मतलब क्या हुआ कि a comma b भी हमारे पास r में बिलोंग करता है और b comma c भी हमारे पास r में बिलोंग करता है, तथा b comma c भी जो है वो भी r में बिलोंग करता है। अगर ये 2 से विभाजित करती हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि a minus B बटे जब हम 2 करेंगे तो भी हमें एक पूर्णांक संख्या मिलेगी, तथा जब हम b minus सी करेंगे, इसको मान लो k1 पूर्णांक मिला, और जब b minus सी को हमने 2 से विभाजित किया तो इसे k2 पूर्णांक मिला। दो अलग अलग हमने पूर्णांक मान लिए कि a minus B को जब 2 से विभाजित किया गया तो पूर्णांक संख्या ये मिली, और b minus सी को 2 से विभाजित किया गया तो पूर्णांक संख्या k2 मिली। इसी का लाइन का मतलब यही तो हुआ, विभाजित करने का मतलब ये पूर्णांक संख्या, विभाजित करने का मतलब पूर्णांक संख्या। तो a और c में हमें देखना है, तो हम ऐसा करते हैं इन दोनों को जोड़ देते हैं। इस दोनों को जोड़ो अगर तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा a minus B बटे 2, a minus B और ये जोड़ दो प्लस का b minus सी, और बटे में हर तो समान है 2, LHS जुड़ गया, RHS भी जोड़ दो, k1 plus k2, a minus b plus b minus c ये बटे में 2 था ही, k1 और k2 इधर जुड़ गया तो b से b cut गया, इस यहां से क्या बचा a minus सी बटे 2 इक्वल टू k1 plus k2। इसका क्या मतलब हुआ कि a minus सी भी 2 को विभाजित होती है, a minus सी भी 2 से विभाजित होती है, मतलब यही हो गया कि a comma सी जो होगा वो भी r में बिलोंग करेगा। बस सीधा सा मतलब यही है इसका, और कोई तो मतलब बनता नहीं है। तो यहाँ से इसका मतलब ये हो गया, यहाँ पे हम लिख देते हैं कि k1 और k2 हमारे पास क्या है, यहाँ पे इससे लिख देते हैं कि हमारे पास जो ये k1 comma k2 जो है ये हमारे पास r से बिलोंग करते हैं, बिलोंग्स टू r है, बिलोंग्स टू r है। इसको मैंने ब्रैकेट में लिख दिया। तो इस लाइन का मतलब ये हुआ, मैं आगे लिखता हूँ, इधर ही लिख लेता हूँ, क्यों दूसरे पेज पे जाना है, जगह तो है अपने पास, वैसे दूसरे पेज पे लिख लेते हैं, चलो यहीं लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कि ए संख्या, यहाँ पे इस लाइन का मतलब ये हुआ संख्या 2 a minus सी को भी विभाजित करती है, विभाजित करती है। क्या हुआ इस लाइन का मतलब कि संख्या 2 जो है वो a minus सी को भी विभाजित करती है। अगर a minus सी को भी विभाजित करती है तो आप आगे लिखोगे कि इस लाइन का सर मतलब है कि a minus सी जो है या a comma सी जो है, इस लाइन का मतलब ये हुआ कि a comma सी जो है वो भी बिलोंग करता है r में। तो अतः संबंध हमारे पास कैसा हो गया, तुल्यता हो गया, सतुल्य भी है, सममित भी है, संक्रामक भी है। अतः संबंध एक तुल्यता संबंध है। जब तीनों प्रॉपर हमारे पास वेरीफाई हो जाएंगे तो वो तुल्यता संबंध कहलाएगा। क्लियर है ना? अच्छा क्वेश्चन था ये भी कि अगर a comma B हमारे पास r में था तो उसी के अकॉर्डिंग हमने सारे संबंध को प्रूव किया। लिखने का पैटर्न इंपॉर्टेंट है कि आपको ऐसे ही लिख के आना है। मेन बात मैं यहाँ पर यही समझाना चाह रहा हूँ, हो सकता है चीजें क्लियर हो कि हाँ ऐसे ऐसे हो रहा है, लेकिन लिखने का पैटर्न अगर तुम्हें नहीं पता है ना तो गड़बड़ हो जाएगा, तो मार्क्स नहीं मिलने वाला, मार्क्स पक्का कट जाएंगे।
तो मार्क्स कट मतलब होने का मतलब ये है कि अगर वो 5 नंबर में आया तो हो सकता है 2-2.5 नंबर दे के वो टाल दे कि आपने आंसर तो सही लिखा, लेकिन एक्चुअल में ऐसे अगर लिख के आओगे तो दिखेगा कि सामने कि इस वजह से ये हमारे पास सतुल्य है या सम्मित है या संक्रामक है, जो भी है वो इस वजह से, ठीक है। तो आप इसी के अकॉर्डिंग इन क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। क्लियर है? यहाँ से इसकी हमने ये हटा दी थी, इसको लिख लो भाई, हमने भी ध्यान नहीं दिया, क्लोन नहीं बनाया था, ठीक है। संख्या 2 a minus B को विभाजित करती है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। ये भी प्यारा क्वेश्चन, इसके फॉर्मेट के दो क्वेश्चन हैं, दोनों एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिए गए। दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि वास्तविक संख्याओं का समुच्चय आर संबंध दिया गया ए कॉमा बी, और ए का बी से संबंध क्या है, ए छोटा है बी के स्क्वायर से, द्वारा परिभाषित संबंध आर ना तो सतुल्य है ना सम्मित है ना संक्रामक, मतलब तीनों नहीं है, ना संबंध ना हमारे पास सतुल्य है ना सम्मित है ना संक्रामक है, तीनों ही यहाँ पे नहीं है, ठीक है। इसमें तो तुलता तीनों थे, इसमें हमें दो चीजें नहीं थी वो मैंने दिखा दी। अब इसमें अगर बात की जाए, स्टार्ट करते हैं अपना जैसे करते थे वैसे ही करते हैं, सतुल्य से स्टार्ट करते हैं। ये प्यारा क्वेश्चन है, इसमें संक्रामक केस बहुत अच्छा बन जाता है। अब ये हमें पता है, ये क्वेश्चन में तुम्हें गिवन है कि ना तो सम्मित है ना सतुल्य है ना संक्रामक है, लेकिन आपको एक समय पे ऐसा लगेगा कि ये संक्रामक तो है, या तुम्हें सम्मित भी लग सकता है। देखो कैसे लगेगा, देखो बात समझो, ये है लेकिन ये है नहीं एक्चुअल में, अभी बात समझ में आ जाएगी क्यों नहीं है। सतुल्य की अगर बात की जाए तो सतुल्य संबंध तुम्हारा ये कहता है कि आप हम क्या करते हैं, खुद का खुद के साथ, जैसे यहाँ पर ए लिखा है तो यहाँ पर भी हम ए रखेंगे, जो दूसरी चीज होती है उसकी जगह हम ए लिखते हैं। तो अगर कोई संख्या सर ए है, ये ए स्क्वायर से तो सर छोटी होगी, ये तो बात हमें पता है, लग रहा होगा दिमाग में, हाँ सर ये तो ऐसा ही होता है। जैसे यहाँ पर 2 है, हमने ए की वैल्यू 2 ले ली तो ये 2 का स्क्वायर से छोटी होगी, मतलब 2 जो है वो छोटा है 4 से। 3 ले ले तो सर 3 जो है वो छोटा है 3 के स्क्वायर से, बात तो सही है। तो सर हम कैसे ये प्रूव करेंगे कि ये सतुल्य नहीं है? ये तो सतुल्य दिख रही है, ये बात तो क्लियर ही वेरीफाई है कि खुद का खुद के साथ जो संबंध है वो ट्रू वाला आ रहा है, सत्य आ रहा है कि हाँ सर 4 2 से छोटा है, 9 3 से छोटा है। तो सर कैसे ही हम इसको सतुल्य ना प्रूव करेंगे, क्योंकि ये तो कह रहा है नया सतुल्य है, तो कैसे नहीं है? नहीं है सतुल्य। क्यों? 2 तो छोटा है 2 से, इसने आर क्या लिया है, वास्तविक संख्याएं ली है, वास्तविक संख्याओं में सारी संख्याएं आती है। अगर 1/2 को हम 1/2 स्क्वायर के साथ चेक करो, 1/2 तो 1/2 हो गया, ये हो गया 1/4, 1/2 की वैल्यू 0.5, 1/4 0.25। अरे 0.5 बड़ा होता है ना, 0.25 थोड़ा बड़ा होता है, तो यहां पर ये चीज फॉल्स हो गई।
मतलब कि स्वतुल्य नहीं रहा। तो खुद का खुद के स्क्वायर के साथ अगर आप ऐसी संख्याएं ले रहे हैं जो हमारे पास जीरो से बड़ी संख्या है, ठीक, मतलब जीरो से तो हमारे पास बड़ी, जीरो से एक के बीच की कोई संख्या लोगे, जीरो से एक के बीच की कोई संख्या तुम लो, फिर तुम उसका स्क्वायर करोगे तो तुम्हें ऐसा पाओगे कि जीरो से एक के बीच में कोई भी संख्या तुम ऐसी लो, 1/2, 1/7, 1/8, कोई भी ऐसी संख्या लोगे, हमेशा तुम ये पाओगे कि उसका वर्ग जो होता है वो उससे छोटा होता है जीरो का, ठीक है। तो इस वजह से ये क्या है, स्वतुल्य नहीं है। तो बस हमें नहीं है तो एक एग्जाम्पल दे के दिखा देंगे कि ये स्वतुल्य क्यों नहीं है। पहले आप लाइन लिखोगे वहीं से, जैसे अभी तक लिख रहे थे, क्या लिख रहे थे, ए जो है हमारे पास, यहां से लिखते हैं पहली line, a less than equal to a square, पहली लाइन ये दी गई है, ए की जगह हम ए स्क्वायर रख लेंगे। इसको लिखना कैसे चाहिए, a comma a does not belongs to R, यहाँ पे ऐसे लिख दो ना, ठीक है, जैसे उसने ये लिखा है ए, हमने उसकी जगह ए स्क्वायर रखा और इसको ऐसा करो बीच से कट कर दो कि ए स्क्वायर से जो ये कंडीशन दी गई है कि ए छोटा है ए स्क्वायर से, ये कंडीशन गलत है, a does not less than equal to a square. इसका मतलब क्या हुआ, इस लाइन का मतलब ये हुआ कि ए कॉमा ए जो होगा वो आर में बिलोंग नहीं करेगा। क्यों नहीं बिलोंग करेगा, क्योंकि ए ए स्क्वायर से छोटा होता है तब ये बिलोंग करता, लेकिन ये डज not belongs to इसलिए डज not लग गया, डज not equal to इसलिए डज not belongs to हो गया। अब यहां पर तुम क्या लिखोगे, एक एग्जाम्पल दे देना, उदाहरण दे देना तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ऐसे स्पष्ट नहीं होगा। आप यहाँ पर जब भी ना वाला केस आता है तो हम एक उदाहरण देते हैं, जैसे हमने पिछले केस में भी दिया था कि क्यों ऐसा नहीं है। आप उदाहरण में क्या लिखोगे, उदाहरण में ए और बी की कुछ वैल्यू ले लो कि ए बराबर तुमने मान लो ले लिया 1/2, ए की कुछ वैल्यू ले लो, यहाँ पर 1/2 ले लिया। अब तुमने यहाँ पर ए की जगह 1/2 रखा और यहाँ पर भी 1/2 रखा, तो 1 बाई यहां से क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा 1/2 does not equal to 1/4, ये 1/4 डज not equal to हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि 1/4 जो होता है वो हमारे पास छोटा होता है, 1/2 बड़ा होता है। तो ये बात सत्य नहीं, असत्य है। तो ये उदाहरण से तुमने प्रूव कर दिया कि 1/2 जो है वो हमारे पास बड़ा है, 1/2 का स्क्वायर छोटा है। यहाँ पर नीचे लिख दोगे क्या, अतः संबंध स्वतुल्य नहीं है। क्लियर हुआ ना क्या कहना चाह रहे हैं हम, कि एक ऐसा एग्जाम्पल देना है जिसमें ये क्वालिफाई ना कर रहा हो, जिसमें ये चीज फेल हो जा रही हो कि ये स्वतुल्य है। ऐसे तो हजारों एग्जाम्पल मिलेंगे जिसमें स्वतुल्य होएगा, लेकिन एक ऐसा ढूंढ के तुम्हें निकालना है जिसमें ये ना क्वालिफाई ना कर पाए उस चीज को। एक एग्जाम्पल काफी है इसको डिस्क्वालीफाई करने के लिए, इसको डिस्प्रूव करने के लिए। बस वही एक एग्जाम्पल तुम्हें ढूंढना है ऐसे केसेस में कि ये एग्जाम्पल ऐसा निकला, हमने 1/2 जब वैल्यू ली तो ऐसा एग्जाम्पल निकला कि जिसमें ये स्वतुल्य नहीं रहा। बस एक एग्जाम्पल ऐसा ढूंढ के लगा दोगे तो वो बात सत्य हो जाएगी तुम्हारी। अगर वो सारी बातों के लिए सत्य है तो स्वतुल्य है, एक भी ऐसा निकल गया जिसके लिए नहीं सत्य है तो वो असत्य हो जाएगा, ठीक। ऐसा बहुत से केस होंगे जिसमें तुम्हें दिख रहा हो कि एक से बड़ी तुम कोई वैल्यू ले लो, मतलब 0 1 से बीच की वैल्यू छोड़ के कोई भी वैल्यू आगे की लोगे तो उस केस में तुम्हें सतुल्य ही दिखेगा, लेकिन 0 और 1 के बीच में सतुल्य नहीं है। तो क्यों नहीं है? क्योंकि हमें सारी वास्तविक संख्याओं के लिए चेक करना है, ठीक है। अब चलते हैं सममित पे, बढ़िया क्वेश्चन बनेगा इसका। एक क्वेश्चन है a less than equal to b cube, इसी के बाद उसका एग्जाम्पल सेट करने में तो दिमाग फट जाता है, संक्रामक का जब एग्जाम्पल करोगे, अभी देखो समझ में आएगा कैसे, अभी कंफ्यूज हो गए तुम खुद ही कहोगे सर ये क्या हुआ। सममित की बात करो, इसमें सममित की जब हम बात करते हैं तो बात समझो, सममित संबंध क्या कहता है कि हमारे पास ये बात तो हमें पता है कि a less than equal to b square है, ये बात हमें पता है। तो इस लाइन का मतलब क्या हुआ कि a comma b जो है वो हमारे पास r में बिलोंग करता है, ये बात तो हमें पता है। फिर हम क्या करते हैं, इनको पलट देते हैं। A comma, ये बात तो हमें पता होती है कि a comma b R में है, तो b comma a के लिए चेक करते हैं तो इसको पलट के देखो, मतलब क्या होना चाहिए कि जो b है वो हमारे पास लेस देन होना चाहिए ए स्क्वायर से। हमने b की जगह a रखा और b की जगह a रखा और a की जगह b रख दिया, तो b less than हमारे पास a square होना चाहिए, ठीक है। देखते हैं एग्जाम्पल में कहीं क्वालिफाई हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब तुम कोई वैल्यू लेके देखो, मान लो तुमने यहां पर आओ, पहले केस में इसमें ये कब हो रहा है, मान लो a की वैल्यू तुमने क्या ली, a की वैल्यू तुमने 2 ली, ठीक, और b की वैल्यू तुमने 3 ले ली, कोई दिक्कत नहीं। तो ये बात तुम्हें दिख रही है कि 2 जो है वो 3 स्क्वायर से छोटा है, a की वैल्यू 2 ली थी, b की वैल्यू 3 ली, तो ये बात सत्य है, ऐसा तो हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। अब इसी केस में तुमने मान लो a की वैल्यू तुमने क्या की, a की वैल्यू तुमने 5 ली और b की वैल्यू तुमने 2 ले ली, तो b की वैल्यू 2 लोगे तो यहां से 2 का स्क्वायर हो जाएगा, लेकिन 5 लेस देन है 4 से, क्या यहां से बात फॉल्स हो जाएगी कि जब तुमने a की वैल्यू 2 ली थी और b की वैल्यू 3 ली थी, बात सत्य थी, लेकिन जैसे तुमने a की वैल्यू 5 ले ली और b की वैल्यू 2 स्क्वायर ले ली, तो इस केस में कंडीशन क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। देख रहे हो तुम्हें नहीं क्वालिफाई हो पाएगी, क्योंकि 5 जो होता है वो हमारे पास छोटा है 4 से, नहीं 5 बड़ा होता है 4 से। तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल देना पड़ेगा, जैसे यहाँ पर मान लो वही हमने a और b के हमें मान लेने, तो ऐसा केस ले लेते हैं। अब मान लो तुम यहाँ पे लिखोगे, क्या लिखना चाहिए पहले हमें लिखना चाहिए, यही बात लिखना चाहिए, b जो हो a square से, ये डज not है, b does not less than equal to a square, तो इसका मतलब क्या हो गया, b comma a जो होगा वो does not belongs to R होगा। अभी एग्जांपल देना कि क्यों ऐसा नहीं, मैं अभी जो बताया देखो उदाहरण से समझो, फिर से देखो मैं लिख रहा हूं उदाहरण से समझो। मान लो मैंने a बराबर क्या लिया, a बराबर 5 लिया, b बराबर मैंने क्या लिया, b बराबर 2 लिया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं।
नहीं a बराबर 2 ले लो, b बराबर 5 ले लो, ऐसे बात समझो। हाँ, a बराबर 2 लिया और b बराबर तुमने 5 ले लिया, ठीक। तो यहां पर तुम रखो, तुम a की वैल्यू 2 रखो, b की वैल्यू 5 रखो, तो a की वैल्यू 2 हो गई, b की वैल्यू 5 हो गई। हाँ बात सत्य है, ये बात सत्य हो गई, यहाँ पे सत्य हो गई। अब तुमने a की जगह b रखना है, b की जगह a रखना है। अब तुम यहाँ पर आए, तुम b की जगह a की वैल्यू रखोगे, ठीक। तो b की जगह तुमने a की वैल्यू रखी तो यहाँ पर क्या हो गया, 5 हो गया। यहाँ पे b की वैल्यू रख दी, a की वैल्यू तुमने क्या ली है, a की वैल्यू तुमने ली है 2, तो 2 का स्क्वायर हो गया। लेकिन 5 जो है वो लेस देन क्या 4 है, नहीं है ना, समझ रहे हो ना बात क्या कहना चाह रहे हो। देखो एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, फिर से सुनना कि हमने a की वैल्यू 2 ली और b की वैल्यू 5 ली, तो a की जगह तुमने 2 रखा, b की जगह 5 रखा, तो 2 जो है वो छोटा है 5 के स्क्वायर से, 25 आएगा, ये तो हमेशा सत्य है, ये बात सत्य हो गई, तो ये बात तो ट्रू हो गई। फिर तुमने क्या किया, फिर यहाँ पर b की जगह तुम कौन सी वैल्यू रखोगे, वही 5 रखोगे b की जगह। अब जब b a square से छोटा होना चाहिए तो b की जगह तुमने 5 रखा और a की जगह जब तुमने 2 रखा तो 5 जो है वो छोटा होना चाहिए a के स्क्वायर से, a की वैल्यू 4 है और b की वैल्यू 5, 2 का स्क्वायर 4 होगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, 5 तो बड़ा होता है, कंडीशन फॉल्स हो गई और एक कंडीशन काफी है। तो आप यहाँ पर बस यही बात लिख दो, ये जो हमने एग्जाम्पल लिया है। आप क्या लिखोगे, आप यहाँ पे लिखोगे, यहाँ पे रखो, आपने पहली कंडीशन में तो ट्रू हो गई, लेकिन यहाँ पर जब b की जगह तुमने 5 रखा लेस देन इक्वल टू, इसकी जगह 2 का स्क्वायर किया तो मतलब कि 4 आया, तो ये डज not equal to है, तो 5 does not less than equal to 4 हो गया। अतः एक एग्जाम्पल तुमने दे दिया तो बस लिख दो अतः संबंध सममित नहीं है, अतः संबंध सममित नहीं है। ठीक है, बात क्लियर हो गई सभी को, चले आगे। तो इसमें एग्जाम्पल सेट करना बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखो हम अभी और कोई एग्जाम्पल लो, तुम्हारे मन में कुछ और आए कि ए की वैल्यू 3 ले लें, बी की वैल्यू 4 ले लें, तो हो सकता है ना क्वालिफाई करे। देखो यहाँ पे रख के देखो, यहाँ पे रखो, ए की जगह तुमने 3 रखा, बी की जगह 4 रखा 16, ये बात तो ट्रू है। अब यहाँ पर आओ, अब बी की, अब तुम्हारे पास क्या होना चाहिए, ये तुमने कौन सी कंडीशन ली, a less than equal to b square वाली। अब तुम b less than a square वाली लो, b की वैल्यू क्या है 4, 4 रखी, ए स्क्वायर, ए की वैल्यू क्या है 3, 3 का स्क्वायर 9, तो 4 लेस देन इक्वल टू 9, बात सत्य है, ये भी सत्य थी, ये भी सत्य थी, मतलब कि सम्मित होना चाहिए। लेकिन एक कंडीशन हमने ऐसी ढूंढी कि जब हमने ए की वैल्यू 2 ली, बी की वैल्यू 5 ली, तो यहां पर क्या हुआ कि 2 जो हमने देखा वो 5 के स्क्वायर से छोटा था, ठीक है। लेकिन जब हमने 5 यहां रखा और 2 का स्क्वायर किया तो 2 का स्क्वायर तो 4 रहा, लेकिन ये 5 हो गई, तो ये हमारे पास कंडीशन ऐसी मिल गई जिसपे 5 जो है वो 4 से हमारे पास बड़ा होता है, लेकिन यहाँ छोटे की कंडीशन आ रही है, ये लेस देन का साइन लगा है, तो लेस देन की जगह ये ग्रेटर देन होता तो ट्रू होता, तो वो कंडीशन काफी है इसको डिस्प्रूव करने के लिए, ठीक है। तो ऐसी पचासों कंडीशन मिलेंगी जिसमें ये बात सत्य होगी, लेकिन एक कंडीशन तुम्हें ऐसी ढूंढनी है जिसपे ये बात सत्य ना हो। संक्रामक पर आओ, संक्रामक में तो अब देखो सम्मित और स्वतुल्य में जब तुम्हारा दिमाग हिल गया ए और बी का रखने में, संक्रामक में तो दिमाग एकदम फट ही जाना है कि कैसे आप इसको सेट करोगे संक्रामक में, ठीक।
संक्रामक में आप क्या करना है, मैं लिखता हूं पहले। पहली लाइन तो आपकी वही होगी क्या कि a less than equal to b square तथा b less than equal to c square। ये बात हमें पता होती है। तो इसका मतलब होता है, इस लाइन का मतलब होता है कि a comma b जो होगा वो r से बिलोंग करेगा तथा b comma c भी r से बिलोंग करेगा। इस लाइन का मतलब ये है कि a comma c भी r से बिलोंग करना चाहिए, मतलब जो कंडीशन a की b के साथ है, b किसी के साथ है, वही a किसी के साथ होना चाहिए। मतलब a का संबंध भी c square, a less than equal to c square होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, it does not होता है। तो यहां से आप लिखोगे, क्या लिखोगे कि a comma c does not belongs to R। अब ये बात हमने लिख तो दी, हमें पता है कि नहीं होगा, ये लिखा भी है ना संक्रामक है, मतलब नहीं है संक्रामक, लेकिन एक उदाहरण ऐसा चपकाना पड़ेगा जिसके लिए प्रूफ करो कि ये नहीं है। क्यों नहीं है? जैसे यहां पर हमने प्रूफ करके दिखाया ना कि क्यों नहीं है, क्यों ये b comma A R में बिलोंग नहीं कर रहा, क्योंकि b जो है वो छोटा नहीं है ए स्क्वायर से, b हमारे पास बड़ा आया है ए स्क्वायर से। अब यहां पर हमें यह दिखाना पड़ेगा कि a जो है वो हमारे पास बड़ा आएगा c square से। अब a b c की वैल्यू क्या होनी चाहिए? तो ऐसे केस में तुम क्या करो, ऐसे केस में तुम एक ऐसा एग्जाम्पल याद रखो, क्योंकि ऐसे तुम सेट करने बैठोगे, मान लो तुमने ले ली कोई वैल्यू, तो अपने मन से सोचना स्टार्ट करना और 10 12 15 20 मिनट तुम लगे रहना और फिर खूब ए बी के कॉम्बिनेशन रख के देखना कि क्या क्या ए बी के कॉम्बिनेशन सी के रख सकते हैं जिससे ये कंडीशन हमारे पास डिसवेरीफाई हो जाए। तो आप देखोगे कि आपको ऐसी हजारों कंडीशन मिलेंगी जिसमें तुम कर ही नहीं पा रहे होगे, मतलब बहुत मुश्किल है, तुम बहुत ढूंढते ढूंढते जब थक जाओगे तब तुम्हें हो सकता है कोई कंडीशन मिले। मान लो तुम ए की वैल्यू कुछ लेना चाहो कि ए बराबर 2 है, बी बराबर 3 है, ऐसे इंटीजर में घूमते रहोगे तो कहीं मिलेगी नहीं। सी बराबर तुम 4 ले लो या 5 ले लो, कुछ भी ले लो, तो कभी ये नहीं प्रूव कर पाओगे। मान लो तुमने ये प्रूव किया a less than b square, तो a less than a जो है वो लेस देन है बी स्क्वायर से, ठीक है, 9 से छोटी है। B less than c square, तो b हमारे पास क्या है 3, 3 छोटा है 25 से। अब a less than होना चाहिए सी स्क्वायर से, तो a हमारे पास क्या है 2 और सी स्क्वायर हमारे पास क्या है 25। हमें ये क्या प्रूव करना है, ये तो 25 हो जाएगा ना, तो ये हमारे पास a हमारे पास क्या था 2 25, ये बात तो सत्य हो गई, ये भी सत्य हो गई, ये भी सत्य हो गई, मतलब कि ये तो हमारे पास संक्रामक होना चाहिए। जबकि हमें ये क्या प्रूव करना है कि ये वाला बड़ा होगा, ये छोटा होगा। तीसरी कंडीशन में हमें ये दिखाना है कि ये दो तो सत्य हो, ए छोटा है हमारे पास बी स्क्वायर से, बी छोटा है सी स्क्वायर से, लेकिन ए छोटा नहीं होना चाहिए सी स्क्वायर से, और यहां पर ये छोटा हो रहा है, मतलब कि ये बात सत्य हो गई, मतलब संक्रामक हो जाएगा। तो हमें एक ऐसा एग्जाम्पल सी की वैल्यू सेट करनी जिसके लिए ये ए जो हो वो सी से हमारे पास कैसा रहे, सी से हमारे पास छोटा रहना चाहिए। मतलब ए की जो वैल्यू है वो हमारे पास सी से कैसी हो चाहिए, बड़ी हो। ए की वैल्यू जो हमारे पास सी से बड़ी होगी तभी हमारे पास काम बनेगा, ठीक है। यही हमारे पास इसका टास्क है कि ए बी सी की वैल्यू क्या रखें। तो सबसे पहले मैं इसका एग्जाम्पल आपको बता देता हूं कि क्या होना चाहिए ए बी सी की वैल्यू। मैं डायरेक्टली अभी लिख दे रहा हूं, मुझे जो मतलब याद होनी चाहिए और याद कर लेना तुम भी ऐसे ही क्वेश्चन में। तो ए की वैल्यू तुम क्या लोगे यहाँ पर, मान लो तुमने ए की वैल्यू ले ली हाँ ए की वैल्यू तुम 2 ले लो, और तुमने बी की वैल्यू जो ले ली, बी की वैल्यू तुम 3 ले लो, और सी की वैल्यू तुम क्या ले लो, सी की वैल्यू तुम 1.8 ले लो। ठीक, इसमें क्या होगा, अच्छा देखते हैं, पहले एक बार रख के चेक कर लेते हैं। ए बराबर 2, बी बराबर 3, सी बराबर 1.8 लिया, क्योंकि आर है, कोई भी मान ले सकते हो, दशमलव दशमलव जो चाहो वो ले लो। अब तुमने पता है कि 2 जो है वो छोटा है किससे, 3 के स्क्वायर 9 से, 3 जो है वो छोटा है 1.8 के स्क्वायर से। 1.8 का स्क्वायर क्या आएगा, 1.8 का स्क्वायर क्या आएगा, 3.324 होता है तो 3.25 आएगा, 3.24, 324 होता है, 3.24 आएगा 8.8 का स्क्वायर। और तुम c जो होगा, c की वैल्यू अगर तुम 2 रखो, a जो होगा वो छोटा होगा इस c के स्क्वायर से, c का एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ए की वैल्यू बढ़ानी पड़ेगी, ए की वैल्यू कुछ और लेते हैं, ए की वैल्यू ले लो 4, हाँ ए की वैल्यू 4 ले लो, अब वाई हो जाएगा। देखो ये याद कर लेना भाई, एग्जाम्पल होगा नहीं, नहीं तो क्वेश्चन ए बी सी, ये क्वेश्चन आएगा इस प्रकार का, तो ए बी सी की वैल्यू याद रखना, ए बराबर 4 लिया, बी बराबर 3 और सी बराबर 1.8। तो ए बराबर जब 4 लिया तो ए देखो यहाँ पर क्या है, 4 जो है वो छोटा है बी के स्क्वायर से 9 से, और जो हमारे पास बी है 3 वो छोटा है सी के स्क्वायर, 1.8 का स्क्वायर करोगे तो 3.24 आएगा। और फिर ए जो है वो हमारे पास क्या हो जाएगा, वो हमारे पास बड़ा हो जाएगा, मतलब छोटा नहीं रहेगा, not equal to होगा 3.24 से, 4 हमारे पास बड़ा हो जाएगा, 4 बड़ा है 3.24 से, क्योंकि ए की वैल्यू हमने 4 ली थी और 4 हमारे पास क्या हो जाएगा 3.24 से बड़ा हो जाएगा, जबकि इसके हिसाब से क्या होना चाहिए थे, 4 भी छोटा होना चाहिए 3.24 से, और वो कंडीशन इस कंडीशन में क्वालिफाई नहीं कर रही। तो ए बी सी के मान जब तुम ये लोगे तभी तुम्हारे पास ये संबंध संक्रामक होगा। और भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं यही अकेले है, और आप तुम देखोगे ध्यान से सुनो समझोगे कि क्या कंडीशनें बन रही है, तो पॉइंट में ही खेलना पड़ेगा, सी की वैल्यू पॉइंट में ही रखनी पड़ेगी, कभी बी की वैल्यू पॉइंट में रखनी पड़ेगी, तो आपको मिल जाएंगे ऐसी हजारों कंडीशन मिल जाएंगी। लेकिन फिलहाल के लिए आप याद कर लेना, टाइम इतना वेस्ट ना करना, आप याद कर लेना। एक अभी आप याद अभी सोच सकते हो कि क्या क्या कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, लेकिन एग्जाम देते टाइम आप इसको ए बी सी की वैल्यू याद करके जाना। एक ये टाइप का क्वेश्चन है, सेम फॉर्मेट का क्वेश्चन ये है कि जब ये condition a less than equal to b cube के लिए, तब हमें सममित संक्रामक और जो हमारे पास स्वतुल्य है तीनों को नहीं प्रूव करना कि तीनों नहीं होगा। सममित स्वतुल्य और सममित में तो यही एग्जाम्पल काम आ जाएंगे ये वाले, क्योंकि इसमें भी अपॉन में जाएगा, क्यूब होगा तो भी यही काम आ जाएगा, संक्रामक में भी सममित में भी यही काम आ जाएगा काम, क्योंकि अगर हम देखो 2 का क्यूब करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, 2 दूना 4 दूना A जो है वो बी स्क्वायर से, हाँ ए बी क्यूब से छोटा होगा, तो ये तो बात सत्य है, लेकिन हमारे पास क्या बी ए क्यूब से छोटा होगा, तो बी की वैल्यू हम रखेंगे 5, 2 दूना 4 दूना 8 हो जाएगा ना, इसमें नहीं क्वालिफाई कर पाएगा, इसमें ये 8 हो जाएगा इधर वाला, तो ये बड़ा हो जाएगा। मतलब इसके लिए भी एक एग्जाम्पल सेट करना पड़ेगा और सी के लिए भी सेम क्वेश्चन है ऐसा ही में, तो उसमें भी ए बी सी के एग्जाम्पल तुम याद कर लोगे, मैं तुमको बता दूंगा लाइव क्लास में बता दूंगा कि ए बी सी के क्या तुम रखोगे मान, तो इसके अकॉर्डिंग आप ही संबंध में क्या करोगे, उदाहरण ऐसा दे दोगे। अब ए बी सी के ये मान रख दोगे, तब तुम इसको क्या करोगे, अब यहां से तुम लिखोगे कि जो हमारे पास ये है, लास्ट वाली कंडीशन प्रूफ करके दिखा दो कि ए जो है हमारे पास वो छोटा does not less than equal to हमारे पास क्या है सी क्यूब, सी स्क्वायर, सी स्क्वायर हमारे पास क्या है 3.24। बस अतः संबंध संक्रामक नहीं है। कैसा है? अतः संबंध संक्रामक नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था इसलिए मैंने इस पर इतना टाइम दिया है, अच्छे क्वेश्चन हैं, इस पर थोड़ा सा टाइम देने की जरूरत थी इसलिए मैंने इतना एक्स्ट्रा टाइम इस पर दिया है। ठीक है, सबको समझ में आ गया, क्लियर है ना यहां तक? चले आगे। तो ये बात हो गई बेसिकली, यहां से एक्सरसाइज हम लोगों की लगभग फिनिश होती है। एक क्वेश्चन और रह गया है, दो क्वेश्चन है बेसिकली, तो दो क्वेश्चन और कर लेते हैं, थोड़ा सा लेंदी ही रहेगा वन शॉट इसका, लेकिन प्रॉपर आपको समझ में आना चाहिए, वो इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अब इस क्वेश्चन की बात करो, ये आसान है क्वेश्चन, वैसे ही करना है जैसे अभी तक कर रहे थे। सबसे टफ क्वेश्चन ये और इसके अलावा बी क्यूब वाला जो एग्जाम्पल सेट करने वाला है, यहां पर बी क्यूब हो जाता है, यही दो टफ क्वेश्चन है, बाकी क्वेश्चन सारे आसान है, करना ऐसे ही है। अब इस क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसको कैसे करोगे, आप स्वतुल्य से स्टार्ट करते हो। स्वतुल्य आपको पता है कैसे स्टार्ट करना है, इसको मैं थोड़ा स्पीड में ही करता हूं, आप समझ में आओगे एकदम, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। स्वतुल्य में हम क्या करते हैं, इसी लाइन से स्टार्ट करते हैं। क्या दिया गया, ए माइनस बी 4 का गुणज है। अब यहां पर तुम ए बी की जगह क्या रखते हो, वही रख देते हो, बी की जगह जो खुद ए होता है। इसको 4 का गुणज है क्या, अरे इसको इससे कट करोगे तो 0 ही तो आ जाएगा, और 0 तो सभी का गुणज है, चाहे उससे भाग करना हो चाहे कुछ करना हो, सब कुछ है। तो यहां से क्या लिखोगे, इसी लाइन से स्टार्ट करते हो, ए माइनस ए जो है वो 4 का गुणज है, बस बी की जगह ए रख के स्टार्ट कर दो। ये अगर 4 का गुणज है तो आप अगली लाइन में क्या लिखते हो कि ए कॉमा ए जो है वो आर से बिलोंग करता है। ठीक, आर से अगर बिलोंग करता है तो आप अगली लाइन में लिखते हो अतः संबंध हमारे पास स्वतुल्य है, अतः संबंध स्वतुल्य है। ठीक, दूसरी आओ चलते हैं सीधे सममित की ओर। सममित संबंध, सममित संबंध, सममित संबंध की अगर हम बात करें तो कहता है कि ए कॉमा बी अगर आर में है, मतलब ये बात हमें दी होती है कि ए माइनस बी जो है वो 4 से गुणा, 4 का गुणज है, ये बात तो हमें ज्ञात होती है, 4 का गुणज है कि हमें ये बात दी होती है कि a minus B 4 का गुणज है। इस लाइन का मतलब क्या होता है? इस लाइन का मतलब हुआ कि a comma b जो है वो r में बिलोंग करता है। ये बात हमें ज्ञात होती है, इतनी बातों में याद होती है। अगर ये 4 का गुणज है, सीधी बात समझो, a minus B 4 का गुणज है तो मतलब इसका ये है कि a minus B जो है, इसका जो हमने 4 का गुणज होने का मतलब क्या है, उसमें से 4 कॉमन आना। अरे जैसे 16 है, 16 4 का गुणज है क्योंकि इसको हम 4 के पदों में लिख सकते हैं। जैसे 24 है तो 4 इंटू 6 लिख सकते हैं, मतलब 4 सभी में क्या आएगा, कॉमन आएगा, बाहर निकल के आएगा। तो a minus B अगर 4 का गुणज है तो ये 4k के बराबर आना चाहिए। मॉड लगा लो भाई, मॉड लगाए तो ये हमारे पास a minus B का जो a minus B जब किया जाता है तो हमारे पास किसके इक्वल आता है, ये हमारे पास इक्वल आता है 4k के। k का मतलब क्या है, k हमारे पास बिलोंग करता है z से, इंटीजर से, क्योंकि a minus B 4 का गुणज है इसलिए 4k लिखा है, क्योंकि उसमें से 4 कॉमन आता है। सीधी बात ये, गुणज होने का मतलब ही है कि 4 कॉमन आता है। अब इससे क्या करो, इससे मान लो हमने माइनस कॉमन लिया, इसी मॉड के अंदर हमने माइनस कॉमन लिया तो ये क्या हो जाएगा, b minus a equal to 4k, minus mod से बाहर आएगा वो प्लस ही रहेगा, तो मॉड का आ गया b minus ए बराबर 4k। अरे a minus B 4 का गुणज था, हमने b minus ए भी 4 का गुणज प्रूव कर दिया। क्या मतलब हुआ इस लाइन का? इस लाइन का मतलब हुआ कि b minus ए भी 4 का गुणज है, ये भी क्या है, 4 का गुणज है। तो इस लाइन का मतलब क्या हुआ, अतः, या इस लाइन का मतलब ये हुआ कि b minus ए जो है वो बिलोंग करता है r में। अतः संबंध क्या है, अतः संबंध हमारे पास सममित है। ऐसे ही लिखना है और कुछ नहीं करना है, अतः संबंध सममित है। क्लियर? ये बात हो गई हमारे पास सतुल और सममित की। ठीक, सतुल और सममित हमने प्रूव कर लिया। अब चलते हैं संक्रामक को, इस ओर लिख लेते हैं संक्रामक। तीसरा आ जाओ संक्रामक। अब स्पष्ट हो गया होगा मुझे लग रहा है, तभी मैंने अब थोड़ा स्पीड थोड़ी सी तेज की है, वैसे मैं स्लो ही पढ़ाता हूँ। संक्रामक में क्या होगा, संक्रामक में आप पहली लाइन तो लिखोगे ही कि हमारे पास पता है कि a minus B जो है वो हमारे पास 4 का गुणज है, ये बात हमें पता होती है, तथा b minus सी जो है, b minus सी भी 4 का गुणज है, b minus सी 4 का गुणज है, दोनों बातें हमें पता होती हैं, 4 का गुणज है।
अब इन दोनों लाइनों का मतलब ये होता है कि a minus a comma b जो है वो r में बिलोंग करेगा अगर ये 4 का गुणज है, और b comma c भी हमारे पास r में बिलोंग करेगी अगर ये 4 का गुणज है, क्योंकि यही संबंध हमें दिया गया है। अगर ये 4 का गुणज है तो हम लिख सकते हैं सर जो हमने अभी लिखा था a minus b equal to 4, दो पूर्णांक ले लेते हैं k1 k2, क्योंकि दो चीजों की यूज हो रही है, k1 तथा b minus c जो है वो हमारे पास बराबर है 4 k2 के, जहां पर लिख सकते हो कि k1 comma k2 जो है वो हमारे पास बिलोंग करते हैं r से, z से, पूर्णांक संख्याएं। अरे भाई हट जा, z। अब देखो यहां पर आओ, फिर से वही काम करो, दोनों को जोड़ दो, इन दोनों को जोड़ दोगे तो b से b cut जाएगा ना, फिर a का c के साथ संबंध आएगा, तो दोनों को जोड़ दो तो आ जाएगा a minus B और प्लस का b minus सी बराबर हो जाएगा 4k1 plus का 4k2। LHS LHS से जुड़ गया, LHS RHS से, तो a minus सी बराबर क्या आ गया, 4 कॉमन ले लो, k1 plus k2, मतलब कि इससे भी 4 कॉमन आ गया, मतलब ये भी 4 का गुणज है, k1 k2 से भी 4 कॉमन आ गया। तो इस लाइन का मतलब क्या है कि a minus सी जो है भी 4 का गुणज है, a minus सी भी क्या है, 4 का गुणज है। आप लिखोगे आगे, इस लाइन का मतलब ये है कि a comma c जो है वो r से बिलोंग करती है, a comma c अगर r से बिलोंग करती है, अतः संबंध संक्रामक भी है, अतः संबंध संक्रामक है, सममित भी है, स्वतुल्य भी है, संक्रामक भी है, तुल्यता संबंध हो गया, तुल्यता संबंध है। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं भाई किसी को? तो सममित भी हो गया, स्वतुल्य भी हो गया और संक्रामक भी हमने प्रूव कर दिया। ठीक, चले आगे। अब इस पे एक क्वेश्चन अंतिम बचा है जो पहला क्वेश्चन का पांचवा पार्ट है। सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, इस रूप में अगर क्वेश्चन आएगा तो कैसे करना है, डायरेक्ट हो जाएगा, एक एक मार्क्स में क्वेश्चन बनता है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निर्धारित कीजिए कि निम्नलिखित संबंध में प्रत्येक स्वतुल्य सममित संक्रामक कौन कौन से हैं, ये हमें बताना है। थ्योरी रूप में क्वेश्चन है, थोड़ा रिलेट कर पाएंगे चीजों से, क्योंकि जो हमने पीछे लॉन्ग क्वेश्चन किए उन्हीं की तरह क्वेश्चन है, बस शॉर्ट के क्वेश्चन है, आप आराम से रिलेट कर पाओगे आसानी से। कह रहा था आर एक संबंध दिया गया, ध्यान समझना, आर एक संबंध है कि एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करते हैं। ठीक, एक ही स्थान पर कार्य करने वाले व्यक्तियों का एक संबंध आर दिया गया है। अब इसमें हमें स्वतुल्य, सममित और संक्रामक चेक करना है। कैसे चेक करोगे सर, इसमें कैसे चेक करें? तो स्वतुल्य अगर चेक करना है तो हम क्या करते हैं, जो जैसे दो चीजें हैं उसकी जगह सेम चीज रख दो, खुद का खुद के साथ, एक्स का एक्स के साथ। तो एक्स कोई व्यक्ति है, वो एक्स के साथ ही स्थान पर कार्य करता है। अरे हम कहीं पर काम करते हैं, हम और आप मान लो, हम और आप कहीं एक जगह पर काम करते हैं, ठीक, ये संबंध था। फिर हमने अपने आप से क्वेश्चन किया कि हम हमारे साथ काम करते हैं, बात तो सत्य है यार, चाहे हम वहां काम करें जाके, चाहे हम अपने के साथ काम करें जाके, वो दोनों बातें एक ही हुई ना। हम अगर वहां काम करने जाएंगे तो मतलब हम ही जाएंगे ना, तो खुद का खुद के साथ संबंध तो है ही यार। तुम जा रहे हो मतलब कि हम जा ही रहे हैं, तो x का x एक ही स्थान पर काम करते हैं, x तथा x एक ही स्थान पर कार्य करते हैं, हाँ बात सही है।
कि x और x एक ही स्थान पर करेंगे, क्योंकि x जो है वो एक ही आदमी है, एक ही आदमी है, मतलब कि स्वतुल्य तो है ये। तो यहां पर हो गया कि स्वतुल्य तो है, खुद का खुद के साथ तो है। आगे देखो सम्मित है क्या, स्वतुल्य इसलिए होगा क्योंकि खुद खुद के साथ तो वहां पे है ही यार, हम अगर जा रहे हैं तो खुद तो जा ही रहे हैं। आगे आओ, सम्मित में क्या होगा, अगर x y एक ही स्थान पर काम करते हैं तो y x भी एक ही स्थान पर काम करते हैं। मतलब हम और आप अगर एक ही स्थान पर काम करते हैं तो आप और हम भी एक ही स्थान पर काम करते हैं, बात एक ही है। चाहे आप और हम बोलो चाहे हम और आप बोलो, दोनों बातों का एक ही मतलब है, मतलब कि सम्मित भी है। X comma y एक स्थान पर काम करते हैं, हम और आप एक ही स्थान पर काम करते हैं, और आपके साथ आपका दोस्त है जो उसी स्थान पर काम करता है, तो आप हम वो तीनों एक ही जगह पे काम तो करेंगे। हम आपके साथ काम करते, संक्रामक यही तो कहता है, अगर हम आपके साथ काम करते, आपका जोड़ीदार कोई है, जोड़ीदार क्या है बी, ये जो तुम हो, उसका कोई दोस्त उसके साथ काम करता है, तो आपस में हम तीनों एक ही जगह काम करते हैं। मतलब कि हुआ कि ए और सी ये भी एक ही जगह काम करते हैं, तो संक्रामक भी है, संक्रामक भी है। ठीक, तो ऐसे ही बस चेक करना है। दूसरा हो, कह रहा है एक्स वाई एक ही मोहल्ले में रहते, सेम कंडीशन हो गई, काम करना और मोहल्ले बात एक ही हो गई। अगर हम आप एक ही मोहल्ले में रहते हैं तो हम खुद के साथ तो एक ही मोहल्ले में रह रहे हैं, उसी मोहल्ले में हम रह रहे हैं, या हम खुद के खुद के साथ देखो तो हम तो रह ही रहे हैं, तो सम्मित तो है, स्वतुल्य तो है ही, स्वतुल्य तो है। क्या सम्मित भी है? हम आप एक ही मोहल्ले में रह रहे हैं, चाहे आप और हम बोलो, दोनों एक ही मोहल्ले की बात हुई, चाहे आप बोले मेरे मोहल्ले में, चाहे हम बोले आपसे कि आप मेरे मोहल्ले में, दोनों में बात एक ही है, तो सम्मित भी है। संक्रामक है क्या? हम और आप एक मोहल्ले में रहते हैं, एक और आदमी है कोई, वो आपके साथ मोहल्ले में रहता है, तो तीनों एक ही मोहल्ले में हो गए ना, एक ही मोहल्ले में हो गए तो आपकी बात सब संक्रामक भी हो गई यार, सीधी बात है। यहां से हो, ये बड़ा क्वेश्चन हो गया थोड़ा। एक्स वाई से ठीक 7 सेंटीमीटर लंबा है, ये कंडीशन हमें दी गई है। ये मान लो ये हमारे पास क्या है, ये एक्स है, ये वाई है। एक्स वाई से 7 सेंटीमीटर लंबा है, ये 7 सेंटीमीटर इससे लंबा है, ये तो कह रहा है कि एक्स वाई से ठीक ठीक 7 सेंटीमीटर लंबा है, एक्स वाई से ठीक ठीक 7 सेंटीमीटर लंबा है। अब आओ सम्मित पे, पहले स्वतुल्य पे। हम खुद से 7 सेंटीमीटर लंबे हो सकते हैं? नहीं हो सकते ना। अगर हम अपने से 7 सेंटीमीटर लंबे थोड़ा हो सकते हैं, खुद तो खुद के बराबर ही रहोगे, 7 सेंटीमीटर लंबे की कोई कंडीशन आएगी नहीं, मतलब कि स्वतुल्य नहीं है, ठीक नहीं है, क्योंकि खुद से खुद कोई 7 सेंटीमीटर, हम जितनी लंबाई उतनी तो रहेगी। एक्स वाई से 7 सेंटीमीटर लंबा है, मान लो हम और आपकी बात आई, एक्स वाई से 7 सेंटीमीटर लंबा है, तो क्या वाई एक्स से 7 सेंटीमीटर लंबा है? यार एक्स अगर वाई से 7 सेंटीमीटर लंबा है तो वाई एक्स से 7 सेंटीमीटर छोटा है, 7 सेंटीमीटर छोटा है, लंबा नहीं है, छोटा हो गई। वो लंबे की कंडीशन थी तो एक्स वाई से 7 सेंटीमीटर लंबा था, लेकिन वाई एक्स से 7 सेंटीमीटर छोटा है, तो ना तो ये सतुल्य है ना ही ये सममित है। संक्रामक पर आओ, एक्स वाई से 7 सेंटीमीटर लंबा है और वाई जो है वो एक जेड से क्या है, 7 सेंटीमीटर लंबा है। ये जेड है उससे भी क्या है, ये 7 सेंटीमीटर लंबा है, ठीक। एक्स वाई से 7 सेंटीमीटर लंबा है, वाई जेड से 7 सेंटीमीटर लंबा है, तो क्या एक्स जेड से 7 सेंटीमीटर लंबा है? 14 हो गया। देखो ध्यान से, ये 7 और ये 7, तो एक्स का जेड से कंडीशन क्या हो गया, 7 ये और 7 ये, तो एक्स जेड से 14 सेंटीमीटर लंबा है, ना कि 7 सेंटीमीटर लंबा है। एक्स वाई से 7 सेंटीमीटर लंबा था और वाई जेड से फिर से 7 सेंटीमीटर छोटा हो गया, तो एक्स का जेड के साथ कंडीशन क्या हो गई, एक्स जेड से 14 सेंटीमीटर लंबा हो गया, 7 ये और 7 ये, 14 सेंटीमीटर लंबा हो गया। तो ना सममित है, ना स्वतुल्य है, ना संक्रामक है, ठीक, ये तीनों नहीं है। यहां पे लिख दो, लिख देना, ना सममित है, ना स्वतुल्य है, ना सममित है और ना ही संक्रामक है। आगे आओ, एक्स वाई की पत्नी है। अगर एक्स वाई की पत्नी है तो कोई खुद की पत्नी तो नहीं हो सकता ना, मतलब मैं बोलूं कि मैं मेरी पत्नी हूं तो अजीब सा लगेगा ना, असत्य है ना, बात तो फॉल्स है ना, नहीं है भाई, ना सतुल्य है, ठीक। सममित पर आओ, एक्स वाई की पत्नी है, मतलब एक्स जो है एक्स वाई की पत्नी है, तो एक्स वाई की पत्नी है मतलब एक्स हमारे पास क्या है, पत्नी है, एक्स वाई की पत्नी मतलब एक्स वाई की पत्नी है, और वाई हमारे पास क्या है, पति है। सीधी सी बात ये, एक्स वाई की पत्नी है मतलब कि एक्स पत्नी है, वाई पति है, तो क्या वाई एक्स की पत्नी है? यार वाई तो पति है, कैसे वाई एक्स की पत्नी हो जाएगी ना, हमारे पास सम्मित हुआ, ठीक। संक्रामक पर आओ, एक्स वाई की पत्नी है और वाई जेड की पत्नी है, तो वाई तो यार पति था, एक मेल आदमी था, ये कैसे पत्नी हो सकता है? सिंपल सी बात समझो। तो ये तो हमारे पास मेल आदमी है, ये तो हमारे पास पति हो ही नहीं सकता, सीधी सी बात ये समझो। क्या है, एक्स वाई की पत्नी है, लेकिन वाई जो है, वाई हमारे पास जेड की क्या हो जाएगी। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात समझना, अच्छा संक्रामक संबंध में हमने क्या पढ़ा था, एक बार ध्यान सुन लो, छोटी सी बात है कि ए कॉमा बी अगर आर में बिलोंग करता है और बी कॉमा सी भी आर में बिलोंग करता है तो हम ए कॉमा सी को ढूंढते हैं। यहां पर एक बात समझो, ए कॉमा बी तो आर में बिलोंग कर रहा है कि पत्नी पति जो एक्स है वो पति पत्नी है वाई की, एक्स पत्नी है वाई की, वाई मतलब पति है, ये हमारे पास क्या हो गई, फीमेल हो गई, ये हमारे पास एक मेल हो गया। आगे इसने कंडीशन दी वाई की जेड के साथ कि वाई जेड की पत्नी है, तो वाई पति है, मेल है, पत्नी तो हो ही नहीं सकता, मतलब फीमेल तो हो ही नहीं सकती, तो इसका जोड़ीदार ही तुम्हें नहीं मिला, मतलब कि ये तो मिल गया कि ए कॉमा बी आर में है, लेकिन बी कॉमा सी तुम्हें आर में नहीं मिला, ए कॉमा बी तुम्हें आर में मिल गया लेकिन बी कॉमा सी आर में तुम्हें नहीं मिला।
अतः ये संबंध संक्रामक होगा क्योंकि तुम्हें जोड़ीदार ही नहीं मिला। जोड़ीदार कब मिलता? जो यहां पर है वही चीज यहां पर आनी चाहिए। तो y यहां पर है लेकिन यहां पर y नहीं आ रहा है, क्योंकि y हमारे पास मेल आदमी था। दूसरी कंडीशन में y हमारे पास क्या हो रहा है? फीमेल हो रहा है, क्योंकि ये पति था, ये तो कह रहा था XY की पति है, XY की पत्नी है, और YZ की पत्नी नहीं हो सकता ना, क्योंकि YZ का क्या हो सकता है? ये आदमी होगा, पति हो सकता था, पत्नी तो नहीं हो सकता यहाँ पे, लेकिन कंडीशन पत्नी की दी गई। अतः ये संबंध संक्रामक है। ये बात याद रखना कि ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास स्वतुल्य और सममित तो नहीं है, ये बात तो सत्य है, ठीक, लेकिन संक्रामक है। यहां पे लिखोगे संक्रामक है, ना सममित ना सतुल्य पर संक्रामक है, ठीक है। यही बात लिखना है, ये याद रखना कि इसमें एक कंडीशन बहुत अच्छी बन गई कि ये मेल की कंडीशन, लेकिन इसके साथ कोई कंडीशन क्वालिफाई नहीं कर रही है। आगे आ जाओ, इसमें आओ, XY का पिता है तो सतुल में खुद का कोई पिता थोड़ा हो गया, सतुल तो नहीं है। XY का पिता है तो YX का पिता है, नहीं यार, अगर XY का पिता है तो YX का क्या है? YX का बेटा है यार। X अगर आपके कोई पिताजी है तो आप क्या हुए? उनके बेटे हुए, सीधी बात है। तो ना तो हमारे पास क्या हुआ, ना तो ये सममित हुआ संक्रामक। XY का पिता है और YZ का पिता है, ये बात समझो। देखो ये X है, ये Y है, ये Z है। XY का पिता है मतलब ये पिता है और ये एक प्रकार से बेटा है। अब यहां पर Y पिता हो गया, YZ का पिता है मतलब ये बेटा हो गया। तो XZ का क्या संबंध हुआ? ये पिताजी है, इसका बेटा था, ये इसका बेटा था, मतलब ये दादाजी हो गए। क्या हो गए? दादाजी। और ये पिताजी, ये पिताजी हो जाएंगे फिर, और ये बेटा हो जाएगा। तो ये इसका इनके साथ संबंध जो है वो दादा और बेटे का है, ना कि पिता का, ठीक है। तो XZ का कोई पिता नहीं हो सकता है। XZ का क्या होगा? XZ का दादा होगा। X जो होगा वो Z का दादा होगा, क्योंकि ये इसके लड़का था, ये इनके लड़के थे, तो ये इसके साथ क्या संबंध होगा? दादा का संबंध होगा, उनके बाबा का संबंध होगा, ना कि उनके लड़के का। तो ना तो सममित है, ना सतुल्य है, ना संक्रामक है। समझ गए? अच्छा क्वेश्चन था, इसलिए मैंने थोड़ा आप कॉन्सेप्ट दौड़ाओगे इसलिए मैंने ये क्वेश्चन करा दिया। कहाँ पे निकल रह गया ये भाई? ठीक, तो ये बात हो गई हमारे पास संबंध वाले पार्ट की। संबंध वाला पार्ट काफी लंबा हो गया। संबंध का पार्ट अच्छा भी है, इंपॉर्टेंट भी है, इसलिए मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम दिया कि इसको अच्छे से डिटेल में समझ लें, इसलिए मैंने एक्स्ट्रा टाइम दिया। यहाँ से अगला टॉपिक हमारा स्टार्ट होता है फलनों के प्रकार का। तो अब हम बेसिकली सेकेंड पार्ट इसका स्टार्ट करने जा रहे हैं फलनों के प्रकार के बारे में, ठीक है। अगर हम फलनों के प्रकार से पहले ऐसा करते हैं, फलन के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि फलन क्या होता है। अच्छा, फलन जो अगर बेसिक परिभाषा फलन की हम बताएं तो फलन एक प्रकार का संबंध ही है, एक स्पेशल प्रकार का संबंध है। कंडीशन वहां पर क्या लग जाती है, जैसे कि दो समुच्चय है हमारे पास, थोड़ा सा समझ लेते हैं शॉर्ट में ताकि आइडिया लग जाए कि आखिर में फलन क्या चीज है। हमारे पास दो समुच्चय हैं ए और बी, इसमें मान लो अवयव है 1 2 3 4 5, इधर हमारे पास अवयव है ए बी सी डी ई, ठीक। तो फलन की कंडीशन क्या है, ए से बी में फलन तब कहा जाएगा किन्हीं दो समुच्चयों के बीच में ऐसा संबंध एक फलन होता है, ऐसे कह सकते हैं कि किन्हीं दो समुच्चयों के बीच में एक ऐसा संबंध फलन कहलाएगा जब समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव इससे संबंधित होगा। समुच्चय ए का कोई भी अवयव क्या होना चाहिए, छूटना नहीं चाहिए। मतलब जैसे ये इसका 1 से है, इसका 2 से है, इसका 3 से है, इसका भी हमारे पास इसी से है और 5 का हमारे पास डी से है। समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी में संबंधित होना चाहिए, इधर का अवयव छूट सकता है, जैसे यहां पर ई छूट गया है, कोई दिक्कत नहीं। पहली कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन क्या होगी कि इस वाले जो सेट ए है उसका प्रत्येक अवयव इधर संबंधित होना चाहिए, पहली कंडीशन फलन के क्वालिफाई होने की। दूसरी कंडीशन ये होगी कि समुच्चय ए के जो हमारे पास अवयव होंगे वो समुच्चय बी में जो हमारे पास प्रतिबिंब बनाते हैं, तो समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का केवल और केवल एक ही प्रतिबिंब होना चाहिए। मतलब यह है कि ऐसा नहीं हो सकता जैसे एक का संबंध ए से है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब यह हो सकता था जैसे 3 का संबंध भी सी से है, 4 का संबंध भी सी से, ऐसा हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि बी का संबंध भी एक से हो जाए, यह कंडीशन नहीं होगी। मतलब यह है कि इधर के एक अवयव का इधर के दो लोगों से संबंध नहीं हो सकता। मतलब यहां से कभी भी दो तीर नहीं निकलेंगे, यहां से दो लोगों का एक के साथ संबंध हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, दो लोगों के साथ संबंधित हो सकता है, लेकिन यहां से दो संबंध नहीं, मतलब इधर का अवयव दो संबंध इधर नहीं बना सकता है, सीधी बात ये। तो समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव इधर संबंधित होना चाहिए और समुच्चय ए का केवल और केवल इधर एक ही प्रतिबिंब होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि जैसे एक के यहां पर तुम्हें दो प्रतिबिंब दिख रहे हैं, ए और बी हमारे पास दोनों से कंडीशन है, नहीं, ऐसा नहीं। तो 2 और 3 का दो अलग अलग लोगों का एक के साथ संबंध हो सकता है, उसकी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक का केवल एक के साथ होगा, ठीक। ये फलन की बेसिक परिभाषा है। अब चलते हैं फलनों के प्रकार पर। इसी से फलन के प्रकार बनाए गए। बेसिकली हमारे पास 4 प्रकार के फलन है, बात कर लेते हैं एक एक करके। पहला है एकाएकी, जिन्हें हम 1 1 फंक्शन बोलते हैं, एकाएकी, यहीं से हमारा चैप्टर स्टार्ट है, एकाएकी फलन। दूसरा हमारे पास है बहु एकाएकी, many one function, many to one. तीसरा है हमारे पास आच्छादक, आच्छादक है। और चौथा है हमारे पास अंतःक्षेपी, चौथा क्या है? अंतःक्षेपी, थोड़ा देख लेना, ठीक है। तो चार प्रकार के हमें फलन है हमारे पास, एक एकाएकी है, बहु एकाएकी है, आच्छादक है और अंतःक्षेपी है, ठीक। तो कैसे आप पहचानेंगे कि कौन फलन हमारे पास एकाएकी है, कौन बहु एकाएकी मैनी वन है, कौन आच्छादक है, ऑन टू है और कौन अंतःक्षेपी इनटू फंक्शन है, ठीक। चारों की अगर हम बात करें, ऐसे एग्जाम्पल से ही समझते हैं, वेन आरेख से ही समझते हैं ताकि अच्छे से क्लियर हो, मतलब कि तीर आरेख वाले डायग्राम से। मान लो हमारे पास कोई दो फलन है, पहले बात करेंगे ऊपर वाले दो की, ठीक। इन दो को एक से रिलेट करेंगे, फिर इन दोनों को समझेंगे, आराम से समझ में आ जाएंगे। पहले इन दोनों की, फिर इन दोनों की बात। पहले एकाएकी की बात कर रहे हैं, समझना। समुच्चय ए से बी में एक हमारे पास फलन हमने परिभाषित किया एफ, ठीक। समुच्चय ए में जो हमारे पास अवयव है वो मान लो ये हमारे पास है 1 2 3 4, इधर है हमारे पास ए बी सी डी और ई, ठीक, या ई छोड़ दो अभी, ए बी सी डी तक है। क्या है कि एक का संबंध मान लो बी से है, दो का संबंध हमारे पास सी से है, तीन का हमारे पास ए से है और चार का हमारे पास डी से। तो यहां पर क्या है, एकाएकी की अगर हम बात करें, 1 1 फंक्शन की अगर बात करी जाए, तो जब समुच्चय ए के ए प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में केवल और केवल एक ही संबंध होता है, समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में केवल और केवल एक ही प्रतिबिंब होता है, तो उसे हम एकाएकी फंक्शन कहते हैं, एकाएकी बोलेंगे, ठीक। सिंपल सी बात यह है। ऐसा होता है कि समुच्चय, मान लो यहां पर ई है भी तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ई हम लिख लेते हैं अभी, ठीक। इसमें हमारे पास चार अवयव है, चार का प्रत्येक का केवल और केवल एक ही संबंध होगा। जैसे एक का एक के साथ, दो का सी के साथ, सबका अलग अलग है और एक ही संबंध होगा, किसी के दो संबंध नहीं होंगे। ऐसा नहीं होगा कि बी किसी और के साथ जुड़ा है, ठीक, मतलब ये तो हमारे पास फलन की परिभाषा नहीं क्वालिफाई कर रहा, ऐसा नहीं होगा हमारे पास। अगर आप देखा जाए कि जैसे हम अगर हम इसी की बात कर लें कि बी जो हमारे पास है वो ऐसा नहीं, इसी सीन से समझते हैं, क्यों ज्यादा कंफ्यूजन लेना, कि जैसे समुच्चय ए का जो हमारे पास है वो प्रत्येक प्रत्येक केवल एक ही संबंध होगा, सीधी सी बात यह है। ये हो सकता है कि हमारे पास कोई ऐसा अवयव होता 5 और उसका संबंध भी हमारे पास डी से होता, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, वो हो सकता था, उसकी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन परिभाषा हमारी क्या कहती है, परिभाषा हमारी यही कहती है कि सब एकाएकी फंक्शन तब होता है जो समुच्चय ए का प्रत्येक और प्रत्येक केवल और केवल एक ही संबंध होना चाहिए, ठीक। इधर एक अवयव छूट जाए कोई दिक्कत नहीं, दो छूट जाए कोई दिक्कत नहीं, वो एकाएकी में ही गिना जाएगा। तो ये फंक्शन कौन सा हो गया, ये फलन एकाएकी हो गया। अगर हम यहां पर यही करें बहु एकाएकी करने के लिए, मान लो आपने क्या किया कि जैसे दो का संबंध यहां से सी से है, चार का संबंध डी से है, मैंने क्या किया ये चार वाला मान लो हटा दिया, ये हटा दिया, और यहां से 4 का मैंने संबंध किसके साथ कर दिया, मान लो 4 का संबंध मैंने बी के साथ कर दिया, ठीक। तो 1 का संबंध भी बी से है, 4 का भी बी से, तो ये मैनी टू वन हो गया, मतलब बहुत सारे लोगों का एक से संबंध हो गया, तो ये मैनी वन हो जाएगा। एकाएकी कब था कि इसमें बी से ना होके ये अगर डी से जुड़ा होता 4 तो ये एकाएकी था, लेकिन जैसे हमने बी से डी से हटा के इसको बी में जोड़ दिया तो ये मैनी वन हो गया, मतलब कि बहुत सारे लोगों का एक के साथ। एकाएकी मतलब एक का एक ही तीर से साथ कनेक्शन होगा। बहु एकाएकी मतलब जब दो लोगों का एक के साथ संबंध हो जाए, दो से अधिक भी हो सकता है, तीन लोगों का एक के साथ हो जाए, तो उसे हम बहु एकाएकी बोलेंगे। तो बेसिकली एकाएकी और बहु एकाएकी में यही अंतर है, ठीक। अब बात करते हैं आच्छादक और अंतःक्षेपी की। तो आच्छादक एकदम आसान है, अगर क्या हो परिसर सहप्रांत के बराबर हो जाए। इस बात का मतलब क्या, मैंने बताया था स्टार्टिंग में कि परिसर और सहप्रांत कैसे इसमें पहचानते हो। ये हमारे पास जो अवयव संबंधित होते हैं वो हमारे पास परिसर में होते हैं और पूरा समुच्चय बी सहप्रांत होता है। मतलब ये है कि यहां पर एक मान लो अवयव हमारे पास 5 और था, ठीक, और 5 का संबंध हमारे पास किससे था, यहां पे ऐसे समझ लेते हैं, पहले इसको 4 को हटाओ, अरे यार इसमें तो दिक्कत बहुत है, चलो ऐसे समझ लेते हैं, इसको हटाएंगे कैसे, तीर को हटेगा नहीं हटेगा, मान ऐसे हटा सकते हैं क्या, ऐसे हट जाएगा, ठीक है। देखो क्या हुआ, परिसर सहप्रांत के इक्वल होगा। परिसर सहप्रांत का मतलब क्या है कि जैसे हमने 4 को अब हमने डी से जोड़ दिया, मतलब यह है कि परिसर में कौन से अवयव हैं, A B C D I है, जो अवयव इधर से इसमें संबंध बनाते हैं वो परिसर में आते हैं, तो ये परिसर में, और सहप्रांत कौन है, पूरा समुच्चय बी। और तुम्हें दिख रहा है पूरे समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव, इधर का प्रत्येक अवयव इधर से अगर संबंध बना रहा है तो वो क्या होता है, वो हमारे पास आच्छादक फंक्शन हो जाता है। अगर ये हमारे पास प्रत्येक अवयव इधर से संबंधित है तो ये क्या हो जाएगा, आच्छादक हो जाएगा। अगर इसी में ऐसा हो जाए कि हमारे पास कोई अवयव छूट जाए, मतलब कि ई मान लो छूट गया, तो ये हमारे पास अंतःक्षेपी हो जाएगा। अगर इसका प्रत्येक अवयव इधर से संबंधित है, कोई अवयव यहां पर नहीं छूटा है तो आच्छादक है, और अगर कोई छूट गया तो सिंपल अंतःक्षेपी है। तो पहले एकाएकी बहु एकाएकी देख लो, फिर आच्छादक अंतःक्षेपी देख लो। तो एकाएकी क्या होगा, एकाएकी होगा कि इधर का केवल और केवल सिर्फ एक प्रतिबिंब बनेगा, इधर का अवयव छूट सकता है, कोई दिक्कत नहीं। बहु एकाएकी क्या होगा कि मैनी टू, इधर के दो लोगों का एक लोगों के साथ संबंध होगा तो मैनी वन हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद आच्छादक क्या होगा कि इधर का प्रत्येक अवयव, बस बी समुच्चय देखो, बी सेट देखो, इसका प्रत्येक अवयव इधर से संबंधित है तो आच्छादक हो जाएगा। और फिर अंतःक्षेपी के लिए बस ये देखो कि इधर का कोई अवयव छूट रहा है, अगर छूट रहा है तो वो अंतःक्षेपी में आ जाएगा, बस इतनी सी बात है और कुछ नहीं, ठीक है। क्लियर है ना सभी को? इसमें देखो मैं कुछ क्वेश्चन डिजाइन करता हूं, खुद से मैं बनाता हूं, एक दो बार सॉल्व करते हैं। मान लो एक दो मैं एग्जाम्पल बनाता हूं। ये हमारे पास ए है, ये हमारे पास बी है, 1 2 3 4 5, इधर है P Q R S, ठीक। 1 का है हमारे पास Q से, 2 का है R से, 4 का है S से, और 5 का है P से, ये हमारे पास है R से। <coughs> एक हमने ये फलन परिभाषित किया, एक और हम परिभाषित कर रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे एक और अवयव हमने लिखा टी, वाइट से लिख देते हैं, एक मिनट टाइम देना बस, ठीक है। और ये हमारे पास हो गया 4 का एस से, 5 का हो गया इससे, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। एक और ले लेते हैं डायग्राम बस, ये भी एक फलन है हमारे पास, एक और ले लेते हैं बस, बाकी दो ठीक है अभी, और आगे हमने खुद बनाए हुए ये हैं, इनसे करेंगे और प्रैक्टिस। देखो पहले वाला देखते हैं। अब पहले वाले में सबसे पहले क्या देखोगे तुम, एकाएकी और बहु एकाएकी देखो। मान लो तुम्हें एकाएकी और बहु एकाएकी केवल बताना है, ठीक। फिर आच्छादक और अंतःक्षेपी की बात करेंगे। तो पहला वाला फंक्शन एकाएकी है कि बहु एकाएकी है, सीधी सी बात ये बताओ। एकाएकी के लिए क्या देखोगे कि सर इधर का जो हमारे पास अवयव होंगे वो इधर के अवयव से केवल और केवल एक प्रतिबिंब बनाएंगे, एक के एक के साथ कनेक्शन होगा, एक का एक के साथ जुड़ाव होगा। तो एक का तो एक ही के साथ जुड़ाव है, दो का भी दिख रहा है, तीन का भी हमारे पास समझ में आ रहा है, चार का भी और पांच का भी। तो प्रत्येक का तुम्हें दिख रहा है सबका अलग अलग प्रतिबिंब बनना है, सिर्फ पांच का छोड़ के। पांच का अच्छा दो जगह है, देखो चार का हमारे पास दो का संबंध भी आर से है और पांच का संबंध भी आर से है। तो दो और पांच का अगर संबंध आर से है तो ये मैनी टू वन हो गया, मतलब कि ये तो बहु एकाएकी हो गया। क्या हो गया, बहु एकाएकी। अब ये बताओ ये बहु एकाएकी तो है, दिख रहा है कि दो और पांच दोनों का संबंध आर से था इसलिए बहु एकाएकी हो गया। अगर ये दो या पांच में किसी एक का होता, किसी एक से होता और इसका अलग होता संबंध, तो हमारे पास बहु एकाएकी नहीं, एकाएकी हो जाता। क्या ये आच्छादक है? क्या ये आच्छादक है? हाँ, क्योंकि इधर सेट बी का प्रत्येक अवयव संबंधित है, तो सर ये बहु एकाएकी आच्छादक फलन है। क्या है? बहु एकाएकी और आच्छादक, ठीक। ऐसे इधर आ जाओ। अब इसमें देखो, इसमें हमें दिख रहा है कि इसका इसके साथ है, इसका इसके साथ है, इसका इसके साथ। इसमें भी देखो बहु एकाएकी हो गया, दो और चार का संबंध फिर से आर से हो गया, मतलब कि बहु एकाएकी है, एकाएकी तो नहीं रहा। एकाएकी के लिए इधर से केवल एक ही तीर इधर आएगा, ऐसा मतलब इधर दो लोगों के साथ जुड़ाव नहीं होगा इधर के अवयव का, तो बहु एकाएकी मान लो। और आच्छादक है नहीं है, टी छूट गया, तो ये क्या हो गया, अंतःक्षेपी, अंतःक्षेपी हो गया ये हमारे पास, ठीक, क्लियर। अब कुछ एग्जाम्पल यहां से बुक से हमने लिए हैं, उदाहरण में दिए गए थे, उन्हीं का हमें यहां पर यही बताना है कि किस प्रकार का फलन है, एकाएकी है, बहु एकाएकी है, आच्छादक है या अंतःक्षेपी है। स्टार्ट करते हैं। पहला वाला देखो तो एक का ए से, दो का बी से, तीन का डी से, फोर का सी से, एकाएकी है, सबका अलग अलग संबंध है, एकाएकी है। फिर बात कर लो आच्छादक और अंतःक्षेपी की, एकाएकी बहु एकाएकी पहले देख लो, फिर आच्छादक अंतःक्षेपी देख लो। इधर का दो अवयव छूट गए सर, मतलब कि ये आच्छादक तो नहीं है तो अंतःक्षेपी है।
आच्छादक नहीं है मतलब अंतःक्षेपी है, क्योंकि दो अवयव छूट रहे हैं। इधर आओ, एक का बी से, दो का भी बी से, बहु एकैकी हो गया। दो लोगों का संबंध एक जगह से हो गया, मतलब कि बहु एकैकी। आच्छादक है नहीं, अंतःक्षेपी है, तो अंतःक्षेपी हो गया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। इधर आओ, दो का फिर से एक से, दो का एक से, तो बहु एकैकी, बहु एकी। आच्छादक है, क्योंकि इधर का प्रत्येक अवयव सेट बी का प्रत्येक अवयव संबंधित है, मतलब कि आच्छादक है, ठीक। इधर आओ, एक का इससे, दो का इससे, तीन का इससे, चार का, वह एक एक ही है, सबका अलग अलग संबंध है, दिख रहा है ना, किसी का जुड़ाव नहीं है दो लोगों के साथ, एक एक ही है। आच्छादक है, हाँ, सेट बी का पूरे अवयव हमारे पास कनेक्टेड है, आच्छादक है, ठीक, पहचान लोगे आप, कोई दिक्कत तो नहीं। इस पर एक क्वेश्चन आ जाता है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि कभी ऐसे आरेख देगा और तुमसे पूछ देगा कि फलन एक एक ही आच्छादक, एक नंबर में इससे क्वेश्चन बनता है, ठीक। कभी ऐसे भी कह सकता है कि आपसे कि एक उदाहरण देकर, मतलब उदाहरण देकर दिखाओ कि फलन एक एक ही आच्छादक है, तो इस प्रकार का एक उदाहरण तुम दे सकते हो। अब तुम इससे ये बना सकते हो और इसको पहचान के ये लिख सकते हो। दोनों तरीके आने चाहिए कि आप इसको देख के ये बता सको कि एक एक ही अंतःक्षेपी है, एक एक ही आच्छादक है, और या फिर अगर ऐसा बोल दे कि बहु एक एक ही आच्छादक का एक उदाहरण दो, तो वो उदाहरण भी तुम आरेख से बना सको। दोनों टाइप से तुम्हें प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। कर लोगे ना, कोई दिक्कत तो नहीं, आसान है एकदम, हो जाएगा। अब अगर इस पर थ्योरी वाले क्वेश्चन बनते हैं, जैसे इस प्रकार के क्वेश्चन होते हैं, ये क्वेश्चन आएंगे 3 मार्क्स में, दो से तो ऊपर ही आते हैं, मतलब कुछ इसमें 2 में बनते हैं, कुछ इसमें 3 मार्क्स में क्वेश्चन बनते हैं, और फिर 4 या 5 में अच्छे क्वेश्चन भी बनते हैं बड़े। इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे कि सिद्ध कीजिए fx बराबर 2x द्वारा प्रदत्त फलन f n से n में एकैकी है किंतु आच्छादक नहीं। तो इनको कैसे हमें दर्शाना होगा, मतलब मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे दर्शाना होगा। जैसे अभी हम तक हम सम्मित फलन कैसे, सम्मित संबंध कैसे दर्शा रहे थे, संक्रामक कैसे दर्शा रहे थे, तो वहां पर हम लिख रहे थे कि सम्मित है तो इसका मतलब ये बिलोंग करेगा इसमें, ये बिलोंग करेगा इसमें, तो वो सम्मित ऐसे परिभाषा के अनुसार कर रहे थे। ऐसे ही जब तुम्हें एकैकी आच्छादक की बात होती है तो एकैकी के लिए कैसे करते हैं, हम डायरेक्ट क्वेश्चन से ही प्रैक्टिस करते हैं, परिभाषा बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एकैकी से सीधे क्वेश्चन के डिस्कस करते हैं कि कैसे हमें लिखना है एग्जाम में। सिंपल लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने संबंध फलन संबंध में भी बहुत टाइम लिया था कि लिखना उसमें स्टेप वाइज बहुत इंपॉर्टेंट है और सोचना कि क्या कहां पर हो रहा है। ऐसे यहां पर भी समझो कैसे करना है। अब हमारे पास फलन क्या दिया गया, fx बराबर 2x एक फलन दिया गया है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। कह रहा है n से n में परिभाषित है, n से n में ये बात जो लिखी होती है ना बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि नेचुरल नंबर से प्राकृत संख्याओं से प्राकृत संख्याओं में परिभाषित है। ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये वो मान होते हैं जो हम फलन में रखते हैं, मतलब कि प्रांत। ये हमारा हमेशा हमारे पास कौन होता है, सेट ए जिसको बोलते हो तुम, प्रांत, ठीक। और ये हमारे पास क्या होता है, सह प्रांत, ये बात याद रखोगे हमेशा, ठीक। ये हमारे पास होता है प्रांत और ये होता है सह प्रांत, ठीक। जैसे कि आप दो सेट बनाते हो जब, एक ये सेट एक ये सेट, कि एक सेट ए है एक बी है, तो ये हमारे पास जो एन है इधर भी एन है प्रांत में भी, और जो पूरा सेट बी है ये भी क्या है एन है। मतलब सह प्रांत जो हमारे पास प्रांत और सह प्रांत है दोनों में नेचुरल नंबर है, प्राकृत संख्याएं ली गई हैं। अब हमें ये दिखाना है कि फलन एक ही है कि आच्छादक है, ठीक। इसको मैं हटा देता हूं, इसकी जरूरत है नहीं हम लोगों को, बस बताने के लिए था ताकि डिटेल में समझ लो। अब लिखना कैसे स्टार्ट करोगे आप, जब पहली स्टेप लिखोगे तो माना लिखोगे, माना fx1 बराबर, सभी क्वेश्चंस में जब भी एक एक ही प्रूफ करना होगा ऐसे स्टार्ट करोगे, माना fx1 बराबर fx2। हम fx1 बराबर fx2 लेकर चलेंगे और लास्ट में हमें क्या प्रूफ करना होगा कि x1 बराबर x2। अगर ऐसा होता है कि fx1 बराबर fx2 रखने से ये x1 बराबर x2 आ जाता है, मतलब फलन में जब हमने x1 रखा और फलन में जब हमने x2 रखा दोनों की वैल्यू इक्वल थी, मतलब कि हमने बाद में ये भी पाया कि x1 और x2 भी इक्वल था। x1 और x2 क्या है, ये हमने मान रखे हैं, प्रांत के मान। अरे fx1 का मतलब क्या हुआ, इस फलन में हमने x1 रखा, इस फलन में हमने fx2 रखा, ठीक। हमने जब दोनों फलनों में देखा कि fx1 रखा fx2 रखा और दोनों फलन इक्वल थे, और बाद में हमने ये पाया कि जो हमने x1 और x2 रखे थे वो भी इक्वल थे, तो फलन एक ही होता है। ये बात इसके पीछे का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो आपको बस ये लेकर चलना है, ये दिखाना है। अब हर क्वेश्चन में यही करेंगे, देखो कैसे होगा। मैंने ये माना कि fx1 बराबर fx2 है। अब फलन हमारे पास क्या है 2x, तो fx1 का मतलब क्या हुआ कि x की जगह आप x1 रखो। जैसे f1 होता है तो x की जगह 1 रखते हैं, f2 2 रखते हैं x की जगह, तो ऐसे x1 है तो x1 रखो यहां पर, तो ये हो जाएगा 2x1 बराबर यहां पर क्या हो जाएगा 2x2, ठीक। x2 रख दोगे फलन में, 2 से 2 का काम खत्म, x1 बराबर x2 proof कर दिया। हम fx1 बराबर fx2 लेकर चले तो x1 बराबर x2 proof कर दिया। अब आप लिखोगे अतः फलन एक ही है, अतः फलन एक ही है, ठीक। आच्छादक की बात करते हैं, दोनों में फिक्स पैटर्न है, हमें एकैकी और आच्छादक दिखाना पड़ेगा। अगर ये एकैकी नहीं होता, मान लो यहाँ पे x1 does not equal to x2 आता तो ये बहु एकैकी होता। बहु एकैकी के लिए कोई अलग नहीं सीखना है, एकैकी है तो एकैकी है, अगर एकैकी ये नहीं आता तो क्या होता, बहु एकैकी। ऐसे आच्छादक का पैटर्न सीखेंगे, अगर आच्छादक है तो आच्छादक दिखेगा, अगर आच्छादक नहीं होगा तो क्या होगा, अंतःक्षेपी होगा, सीधी बात। तो दूसरी बात आच्छादक के लिए यहां पर हमने एकैकी की बात करी, ठीक। अब आच्छादक की बात करो, ठीक, आच्छादक में सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप, जो फलन fx बराबर दिया गया इसको y बराबर लिखो। जैसे आप ये लिख सकते हो पहले कि माना क्या fx बराबर y, ठीक, fx बराबर y मान लिया, तो fx की जगह तुमने y रख दिया तो y बराबर क्या हो जाएगा, y बराबर 2x हो जाएगा। ठीक, क्योंकि fx हमारे पास y तो होता है, fx का मतलब क्या होता है, एक फलन x के पदों में, और ये हमारे पास x के पदों में फलन दिख रहा है और y बराबर होता है, तो y बराबर 2x। तो जो फलन तुम्हें y बराबर 2x, जैसे y बराबर कुछ भी हो सकता है, कुछ भी यहां पर आ सकता है, उसको आप क्या करोगे अगली स्टेप में, जो x के पदों में है इसको y के पदों में लाओगे। जैसे y बराबर है, अब इसको x बराबर में कुछ लाओ y का मान, तो कैसे आएगा, तो x को हमने इधर ले लिया, y बराबर 2 हो गया, यही तो आएगा। जैसे कि y बराबर कुछ फलन का मान था, आप उसको क्या करोगे, x बराबर कुछ फलन का मान लाओगे, मतलब ये y के पदों में हो जाएगा। जब y बराबर था तो ये x के पदों में था, यहां आएगा तो y के पदों में हो जाएगा। अब तुम्हें क्या करना है सेकेंड स्टेप में, पहले स्टेप में आप यही करोगे कि आप इसको x बराबर में कुछ बनाओगे। अब उसके बाद तुम्हें जाना है कहां पर, इस पर, जो फलन कहां से कहां में परिभाषित था। ये क्या था, प्रांत, ये क्या था, सहप्रांत। तुम्हें पता होना चाहिए आच्छादक जब हमने प्रूफ कराया था, आच्छादक कब होता था, परिभाषा में क्या लिखा था कि परिसर सहप्रांत के बराबर होता है। यहां पर परिसर सहप्रांत के बराबर नहीं होता है, सीधी बात है। ठीक है, परिसर हमेशा कम होगा, सहप्रांत के बराबर नहीं होगा। ठीक, अरे परिसर अगर सहप्रांत के बराबर नहीं होगा, यहाँ पे देख लो सहप्रांत में एक अवयव ई छूट गया तो ये हमारे पास अंतःक्षेपी हो गया ना। अगर परिसर सहप्रांत के बराबर हो जाता तो ये आच्छादक हो जाता। तो यहां पर क्या होगा, इसका मतलब क्या है, तो सहप्रांत है कहां, ये सहप्रांत है, ये प्रांत है, सहप्रांत। तो आप कुछ ना करो, आप सिर्फ यहां पर मान रखो सहप्रांत के, काहे के सहप्रांत के, आप n का यहां पर मान रखो, n मतलब नेचुरल नंबर, n जो है हमारे पास, ये हमारे पास x के मान है, ये y के। सीधी बात समझो, एक डिटेल में थोड़ा सा डिटेल में समझ लो क्योंकि आगे के क्वेश्चन आसान हो जाएंगे फिर हम इसलिए डिटेल में जा रहे हैं। n और n लिखा है, प्रांत मतलब कि क्या बात हो रही है, ये x के जो मान हम रखते हैं, ये कहां की बात हो रही है, y के जो मान हमने प्राप्त करने हैं, यहां से जो मान हमें मिलेंगे। तो y का तुम मान रखो, सहप्रांत के मान रखो, और सहप्रांत के लिए वो y के मान रखो जिससे x में हमें प्रत्येक मान मिल जाए। कहने का मतलब ये है, जैसे कि आपने y बराबर मान लो 1 रखा, यहां पर क्या रखोगे, n से रखोगे, n मतलब है प्राकृत संख्या। आपने कोई भी प्राकृत संख्या y की जगह रखी, यहीं से रखना है, हमेशा यहां से रखना है, कहां से, सहप्रांत से। आपने यहां पर 1 रखा तो x का मान क्या हो जाएगा, 1/2। क्या 1/2 एक नेचुरल नंबर है, क्योंकि x का मान भी n से ही आएगा। x का मान क्या है, x मतलब कि प्रांत के अवयव। तो क्या n एक प्राकृत संख्या है और यहाँ पे x 1/2 क्या प्राकृत संख्या है, 1/2 जो है वो सर प्राकृत संख्या नहीं है। मतलब कि जब हम यहां पर y का मान 1 ले रहे होंगे तो x में हमें कोई संबंध नहीं मिलेगा, मतलब इसका कोई कनेक्शन नहीं मिलेगा, अवयव छूट जाएगा। और अवयव छूट जाएगा अगर तो वो हमारे पास क्या होगा, आच्छादक नहीं होगा, क्योंकि प्रत्येक अवयव संबंधित होना चाहिए जो हमारे पास दूसरा सेट होता है, उससे एक अवयव छूट जाएगा तो सिंपल क्या हो जाएगा, आच्छादक नहीं रहेगा। बस यही काम करना है। मोटी मोटी भाषा में तुम इतना याद रखो, अगर कंफ्यूजन लगे कि आप यहां पर जब x के बराबर में कुछ निकाल लोगे y का मान, तो y के मान रखोगे कहां से, यहां से, और फिर देखोगे कि या x में ये मान मिलेगा, x के कहां में मान मिलेंगे यहां से, तो ये भी नेचुरल नंबर है, ये भी नेचुरल नंबर है। आपने y की जगह जब देखा कि 1 रखा तो यहां से आप उदाहरण लिख सकते हो। उदाहरण लिखा आपने कि y बराबर 1 पर x का मान क्या आया 1/2, जो कि क्या है, डज not belongs to क्या है, कैपिटल एन, नेचुरल नंबर से बिलोंग नहीं करता, प्राकृत संख्या में 1/2 नहीं आता, अतः फलन आच्छादक नहीं है। तो या फिर आप दूसरी भाषा में यहां पर आगे नीचे क्या लिखोगे, यहां पे लिखोगे अतः y के, इस y के प्रत्येक मान के लिए, y के प्रत्येक मान, प्रत्येक मान मतलब y का प्रत्येक नेचुरल नंबर जहां से मान रख रहे हैं, y के प्रत्येक मान के लिए x में, इस x में पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है। पूर्व प्रतिबिंब मतलब ये प्रतिबिंब इसका उल्टा, तो पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है, पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है, अतः फलन आच्छादक नहीं है। पूरी भाषा में लिख के आओगे भाई, लिख के अगर पूरी भाषा में नहीं आओगे तो फिर ये कहोगे कि सर मार्क्स हमारे दो कट के होंगे, आच्छादक नहीं है, क्योंकि हम लोग तैयारी कर रहे हैं 100 आउट ऑफ 100 की, एक भी मार्क्स कटेगा नहीं अगर तुम ऐसे लिख कर आओगे ना डिटेल में कि क्यों तुमने ये प्रूव किया आच्छादक नहीं है। ये तो तुम्हें भी स्पष्ट है। देखो अगर वैसे समझना हो, तुम लोगों ने जैसे अभी तक समझ रखा है कि सर हमें पता है कि अगर ये y बराबर 2x एक फलन दिया गया है, सिंपल समझो fx बराबर हमारे पास y 2x है फलन, ठीक, और तुम्हें पता है ये n से n में, मतलब इधर भी नेचुरल नंबर है, इधर भी सर नेचुरल नंबर है, ये बात तो हमें पता ही है, हमें मन में पता है कि सर अगर हम यहाँ पर 1 रखेंगे इसकी जगह, कहां पे, यहाँ पे 1 रखो तो 1 का 1 से हो जाएगा, 2 रखोगे तो 4 हो जाएगा, 3 रखोगे तो 6 हो जाएगा, 4 रखोगे 8, मतलब एक ही तो हो जाएगा, क्योंकि प्रत्येक का अलग अलग संबंध ऐसे मिलता चला जाएगा। और आच्छादक इसलिए नहीं होगा क्योंकि कभी हमें 1 नहीं मिलेगा, कभी 3, कभी विषम संख्याएं मिलेगी नहीं। 2x मतलब क्या हो गया कि हमेशा सम संख्याएं देगा, 2 का गुणज हो गया, सम संख्याएं देगा, मतलब कि कभी विषम संख्याएं तुम्हें बीच में मिलेंगी ही नहीं, और विषम संख्याएं नहीं मिलेंगी वो अवयव छूट जाएंगे। तो इस सेट बी में कुछ अवयव छूटने का मतलब है कि ये अंताक्षेपी है, तो ये हमें पता है कि ये अंताक्षेपी है, वैसे हमें पता होना चाहिए, ऐसे भी पता होना चाहिए, लेकिन मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे लिखोगे, एग्जाम में हमें कैसे लिखना, हमारी बुक ने कैसे दे रखा है कि ऐसे प्रूव करके तुम्हें दिखाना है, तो that's why you have to prove that, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्रूव करके ही दिखाना पड़ेगा। चले आगे। अब देखो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है, इसी टाइप का सेकंड क्वेश्चन लिया, सेम डिट्टो, क्या अंतर है सिर्फ यहां पर अंतर ये ले लिया कि इस बार हमने जो फलन परिभाषित किया वो वास्तविक संख्याओं से वास्तविक संख्याओं में परिभाषित कर दिया। इस बात से देखना पूरे क्वेश्चन में कितना फर्क पड़ जाता है कि जब आपने वास्तविक ये यहां पर प्राकृत संख्याओं से प्राकृत संख्याएं ली थी, यहां से वास्तविक संख्याओं से वास्तविक संख्याएं ले ली। अब देखो क्या होगा, अब समस्या ये हो गई, एकाएकी तो हमारे पास सेम रहने वाला, एकाएकी तो हमें रहेगा ही वैसे ही जैसे अभी हमने किया था। कैसे, एकाएकी में आप क्या लिखते हो, माना fx1 बराबर, सेम कॉन्सेप्ट है, fx1 बराबर fx2, वैसे ही लिखना है, fx1 बराबर fx2, फलन क्या है 2x रख दो, 2x1 बराबर 2x2, तो x1 बराबर क्या आ गया x2, लिखोगे अतः फलन एक एक ही है। ठीक, समस्या क्रिएट होगी कहां पर, आच्छादक में। जब आप आच्छादक की बात करोगे, आच्छादक, तो यहां पर क्या समस्या आएगी, यहां समस्या कुछ नहीं आएगी, काम आसान हो जाएगा। ये कि पहला काम वही करना है, क्या माना y बराबर fx या fx बराबर y, तो यहां से fx की वैल्यू क्या है 2x रख दी। फिर आप क्या करते हो, y बराबर जो मान होता है इसको x बराबर में लाते हो, तो ये भी फिर से y बटे 2 आ गया, तो x बराबर आ गया y बटे 2। अब समस्या यहां पर यह आ गई कि अभी तक जो हमारे पास फलन परिभाषित था पिछले क्वेश्चन में, वो हमारे पास n से n में था, n से n में, अब कहां है r से r में, मतलब ये समुच्चय भी r है, ये वाला समुच्चय भी r है। इधर भी सारी वास्तविक संख्या आएंगी माइनस अनंत से प्लस अनंत तक, और इधर भी सारी संख्या आएंगी माइनस अनंत से प्लस अनंत तक। अब यहां पर तुम कोई भी मान रख लो, तुम्हारी जो दिमाग में आ रही हो वास्तविक संख्या, मन है -5 रखने का, -5 रखोगे तो तुम्हें -5 भी यहां भी मिलेगा और -5/2 यहां मिलेगा। x कहाँ है, ये x है, ये y है। यहां पर -5 तुम्हारा है तो -5/2 अगर इधर है तो उसका संबंध इधर भी मिलेगा, तो मिलेगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं। अगर तुम्हारा मन है यहां से रूट का कुछ रखने का, √2 रखने का, तो भी संख्या है, क्योंकि वास्तविक संख्या है, तो यहां से y का कोई भी मान रखो, इसे x में तुम्हें कोई ना कोई मान मिलेगा। √2, रूट यहां पर 3 रख दो, √3/2 वैल्यू यहां पर होएगी, √7 रख दो, √7/2 वैल्यू यहां मिलेगी, क्योंकि सारी वास्तविक संख्या है। तो ये फलन क्या हो जाएगा, आच्छादक हो जाएगा। बस लिखोगे क्या, जैसे हमने लास्ट लैंग्वेज में यहां लिखी थी y के प्रत्येक मान के लिए x में पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है, अब लिखोगे y के प्रत्येक मान के लिए x में पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान है, अतः फलन आच्छादक है। क्या लिखोगे, अतः y के प्रत्येक मान के लिए पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान है, अतः फलन आच्छादक है। ठीक, तो ऐसे एक एक ही और आच्छादक प्रूफ करना है। यहाँ पे सिंपल एक एक ही आच्छादक का पूछा था, इसलिए हमने ये नहीं लिखा कि अता अंता छेपी है, बस एक एक ही आच्छादक की बात करेगा, अंता छेपी बहुत एक एक की बात बहुत रेयर है करेगा। ये बात हो गई हमारे पास। इस तरीके से हमें एक एक ही और आच्छादक दिखाना है। स्पष्ट होगा, आप क्लियरिटी मिली होगी कि कैसे हमें प्रूफ करना है। ठीक है, चले आगे कुछ और क्वेश्चन करेंगे अभी थ्योरी वाले। जैसे ये क्वेश्चन है सेकंड वाले, इसमें काफी पार्ट है, 1 2 3 4 5 पार्ट है।
क्वेश्चन देख रहे हो, fx बराबर x square, ये भी है, ये भी x square है, ये भी x square है, सिर्फ बदला कहां से, यहां से, कहां से, परिभाषा से, कि ये नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में, ये इंटीजर से इंटीजर में, ये वास्तविक संख्याओं से वास्तविक संख्याओं में। इसकी वजह से रिजल्ट चेंज होएगा। तुमने अभी देखा कि प्राकृत संख्याओं से प्राकृत संख्याओं में यह आच्छादक नहीं था, जबकि वास्तविक संख्याओं से वास्तविक संख्याओं में यह आच्छादक है। तो कहां पर हमारा संबंध परिभाषित किया गया, किन मानों के लिए परिभाषित किया गया, वो बहुत निर्भर करता है। मैं इनको डिस्कस करता हूं, एक दो मैं करूंगा, एक दो आप खुद से करना, वैसे आसान है, कर लोगे सारे लोग। देखो समझो, पहला क्वेश्चन, पहला तो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो कैसे फलन इस बार क्या दिया गया, पहला हमारे पास fx बराबर x square के लिए हम चेक कर रहे हैं, तो पहले हम एक एक ही देखते हैं, एक एक ही इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। देखो कैसे, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, बात समझना। फलन हमारे पास क्या है, fx बराबर x square, आप वहीं से स्टार्ट करोगे, कहां से, जहां से अभी तक कर रहे थे। माना fx1 बराबर fx2, x1 यहाँ पे क्या है, x square है, तो x1 यहाँ पर रख दो x की जगह, तो x1 का स्क्वायर बराबर हो जाएगा x2 का स्क्वायर। यहाँ से इंपॉर्टेंट बात शुरू होती है। हम जब स्क्वायर हटाते हैं तो प्लस माइनस का चिन्ह लगाते हैं, पता है ना। जैसे ये हमारे पास लिखा है, मान लो थोड़ा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट हम सिखाना चाह रहे हैं, सीख लोगे अच्छी बात है। मान लो यहाँ पर x square बराबर वाई स्क्वायर लिखा है, या केवल अगर x square बराबर y होता है तो आप क्या लिखते हो, x बराबर plus minus under root y, यही तो लिखते हो, मतलब प्लस माइनस दोनों के साथ चिन्ह लेते हो जब भी स्क्वायर उस साइड रूट पे लगाते हो जाके, ठीक। अब तुम्हारे हिसाब से ऐसा नहीं होना चाहिए, किसी के दिमाग में ये नहीं आ रहा कि सर इधर वाला जब स्क्वायर हटाया हमने x बराबर, इधर वाला स्क्वायर इधर भेजा तो ये प्लस माइनस का y होना चाहिए, और जो y square वाला इधर आएगा तो इधर वाला भी प्लस माइनस होना चाहिए। ये कंडीशन नहीं होनी चाहिए कि जब हम सर स्क्वायर हटाते हैं तो इधर साइड प्लस माइनस का चिन्ह लगाते हैं, ऐसे इधर वाला जब स्क्वायर हटाएंगे तो इधर वाला लगाना चाहिए। ये कंडीशन होना चाहिए कि सर इधर से हटाओ तो इधर आना चाहिए, इधर से हटाओ तो इधर आना चाहिए, दोनों कंडीशन होनी चाहिए ना एक प्रकार से अगर देखा जाए। लेकिन इसमें कंडीशन क्या होती है, हम एक साइड लगाते हैं हमेशा। हम क्या करते हैं, हमेशा हम एक साइड लगा देते हैं कि इधर भी साइड लगा लो, प्लस माइनस वाई लगा लो, एक्स बराबर प्लस माइनस वाई, केवल एक साइड लगा लो, दोनों साइड की जरूरत नहीं पड़ती। क्यों नहीं पड़ती, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट ये है, इसमें चार तरीके के केस बनेंगे। कैसे, मान लो दोनों तुमने ये प्लस प्लस के ले लिए, प्लस प्लस, तो एक केस हो गया x बराबर y, दूसरा इसका प्लस लिया और इधर वाला माइनस ले लिया तो x बराबर माइनस वाई, ये वालो ये हमने इधर वाला माइनस लिया और इधर वाला भी माइनस ले लिया तो ये तीसरा केस हो गया। चौथा, इधर वाला हमने माइनस लिया और उधर वाला हमने प्लस ले लिया। अब तुम एक चीज गौर करो कि ये केस सेम ही तो है, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये दोनों केस सेम है। ये चाहे x बराबर माइनस वाई लिखो चाहे माइनस एक्स बराबर वाई लिखो, ये दोनों बात सेम है।
तो इसलिए हम क्या करते हैं, सिंपल एक साइड x बराबर प्लस माइनस y लगा लेते हैं। होना ये चाहिए था कि ये प्लस माइनस इधर भी एक इधर भी, लेकिन वो बात चाहे ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो, दोनों बातों का मतलब एक है, क्योंकि दोनों प्लस ले लो तो ये केस, एक प्लस एक माइनस ये केस, एक माइनस एक प्लस ये केस, और दोनों माइनस वाला ये केस, ठीक। तो आपको पता है ये और ये चीज सेम लिखी है, ये और ये और ये और ये चीज सेम लिखी है, तो एक साइड हम प्लस माइनस लगा लेते हैं, ठीक। एक बात तो ये समझने की थी यहां पर, इसके अलावा भी एक बात है, ठीक। ये बात क्लियर है ना सभी को, समझ लेना सारे लोग। मैं इसको साइड में छोटा करके लिख देता हूं क्योंकि काम आती है बहुत जगह ये। 11th में भी क्वेश्चन में वैसे काम आती थी, पता नहीं आपने सीखी होगी, हो सकता, ठीक। ये मैं इधर साइड में लिख दिया, रफ का काम है, वैसा कुछ नहीं है। अब यहां पर एक समस्या और क्रिएट होगी क्या, देखो मान लो हमने एक साइड तो लगा लिया x1 बराबर प्लस माइनस x2, दोनों से स्क्वायर हटाया प्लस माइनस, लेकिन यहां पर माइनस का चिन्ह नहीं आएगा, इस केस में नहीं आएगा। क्यों? पहले वाले क्वेश्चन में। क्यों? क्योंकि ये नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में परिभाषित है, मतलब कि इधर भी प्राकृत संख्याएं हैं और इधर भी प्राकृत संख्याएं। x1 x की वैल्यू कहां से रखते हैं? इधर से। ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास प्रांत, यहाँ पे जो वैल्यू रखते हो इसके अंदर वो सारे प्रांत क्या होते हैं, वो क्या है, नेचुरल नंबर। अगर ये नेचुरल नंबर है तो यहां पर कभी माइनस की वैल्यू हम आएगी ही नहीं, माइनस की वैल्यू हम कभी रखेंगे ही नहीं। अगर माइनस की वैल्यू रखोगे ही नहीं, मतलब माइनस की वैल्यू इसके प्रांत में ही नहीं है, तो माइनस चिन्ह क्यों लेना, तो सिंपल का आएगा प्लस का। अगर ये हम केवल प्लस माइनस x2 लिख देते तो ये एक ही नहीं होता, क्योंकि x1 का संबंध +2, x1 का -2 से भी हो जाता, तो मतलब ये बहु एक ही हो जाता कि x1 का x2 से भी अलग है और x1 का माइनस x2 से भी है, दो अलग अलग संख्याएं हो जाती, तो ये एक ही नहीं रहता। लेकिन इस केस में ये एक ही है, क्योंकि हमें पता है कि सर इसके प्रांत में केवल नेचुरल नंबर है, तो x1 बराबर क्या हो जाएगा x2, क्योंकि प्लस की ही यहां पर मान लिया जाएगा, ठीक। तो दोनों बातें यहां पे समझनी चाहिए कि आना प्लस माइनस चाहिए, लेकिन आएगा केवल प्लस, क्योंकि यहां पर बात हो रही है प्रांत के नेचुरल नंबर की। तो यहां पर x हमारे पास ये नेचुरल नंबर है, इस वजह से x1 बराबर x2 है। तो आप नीचे लिखोगे अतः फलन एक ही है, अतः फलन एक ही है। क्लियर। अब आच्छादक पे आ जाओ। आच्छादक के लिए सेम कॉन्सेप्ट है, कोई दिक्कत नहीं, वही हम करेंगे। माना y बराबर fx, fx की वैल्यू रख दो, fx की वैल्यू क्या है, x square है, स्क्वायर को इधर भेजोगे तो x बराबर आ जाएगा प्लस माइनस रूट y, ठीक। अब तुम्हें पता है ये नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में, अब नेचुरल नंबर में है तो तुम्हें पता है कि अगर तुम यहां पर मान लो तुमने रखा कोई भी वास्तविक, यहां पे नेचुरल नंबर रखा जा सकता है, यहां से रखते हैं वैल्यू कहां से रखते हैं, जब इस कंडीशन पे आ जाओ, यहां पर पहुंच जाओ, उसके बाद तुम्हें वैल्यू रख के देखनी है, वैल्यू कहां से रखोगे, यहां से, हमेशा सह प्रांत से। तो सह प्रांत में तुम्हें दिख रहा है कि मान लो नेचुरल नंबर है, आप यहां पर 2 भी रख सकते हो, तो क्या आ जाएगा प्लस माइनस √2। और क्या इसमें प्लस माइनस √2 मिलेगा, इसके प्रांत में नहीं मिलेगा क्योंकि नेचुरल नंबर है, और √2 एक हमारे पास वास्तविक संख्या है, ना कि नेचुरल नंबर है, प्राकृतिक संख्या नहीं है, तो सिंपल इसके लिए प्रतिबिंब भी नहीं विद्यमान होगा। तो यहां पर आप उदाहरण के लिए लिख सकते हो, ये हमारे पास बेसिकली क्या हो जाएगा, एक उदाहरण हो जाएगा।
तो अब नीचे तुम लिख दोगे क्या, अतः y के प्रत्येक मान के लिए, ये लाइन लिखोगे जरूर, x में, या x में बोल दो या प्रांत में भी बोल सकते हो कि प्रांत में या x में पूर्व प्रतिबिंब, पूर्व प्रतिबिंब समझ रहे हैं ना, पूर्व इमेज, मतलब y का इधर x के साथ, जैसे ये हम लिखते हैं तो ये x का y के साथ क्या हो गया, प्रतिबिंब। अगर y का x के साथ देख रहे हो तो पूर्व प्रतिबिंब, ठीक, बस इतना ही अंतर है। पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है, ठीक, नहीं है तो आच्छादक नहीं है, अतः फलन आच्छादक नहीं है, यहां पे लिख देना, अतः फलन आच्छादक नहीं है। क्लियर? थोड़ा स्पष्ट और हुआ होगा एक एक आच्छादक में क्या मतलब है, कैसे हमें प्रूव करना है। और करें, दूसरा करें, ये कर लेते हैं, दूसरा वाला, ये जेड वाला, जेड वाला और समझ ले, जेड वाले अभी नहीं किए ना, जेड वाला एक और क्वेश्चन करते हैं, दूसरा भी करते हैं। देखो दूसरा फिर से हमारे पास फलन वही है, fx बराबर x²। एक एक ही चेक करते हैं पहले, एक एक ही के लिए तुम्हारे पास वही, ये हमारे पास दिख रहा था, ये हमारे पास एक एक ही है, यहाँ पर तो एक एक ही था। अब यहाँ पर आओ फिर से, क्या fx1 बराबर fx2, आपको पता है यहाँ पे ये हो जाएगा x1 square, यहाँ पर हो जाएगा ये x2 square. इस बार हम प्लस माइनस का चिन्ह दोनों लगाएंगे, क्यों? क्योंकि ये फलन जो हमारे पास सर दिया गया है वो z से z में परिभाषित है, ठीक, ये फलन काय में परिभाषित है, z से z में, और प्राकृत संख्याओं में पूर्णांक संख्याओं में माइनस आ सकता है, प्लस माइनस दोनों की संख्या होती है, इसलिए हमने माइनस का चिन्ह यहां पर लगा लिया। अब अगर ये है fx1 बराबर fx2 लेके चले थे, लेकिन x1 बराबर x2 नहीं है, x1 बराबर प्लस माइनस x2 आया, प्लस माइनस की वजह से मतलब कि मान लो x1 की वैल्यू 2 है तो x2 की वैल्यू प्लस माइनस 2 आ रही है, ठीक, प्लस माइनस 2 या प्लस माइनस कुछ भी हो सकती है, मतलब 2 का संबंध 2 से है लेकिन 2 का संबंध माइनस 2 से, दोनों अलग अलग संख्याएं हो जाएंगी, ठीक। तो एक एक ही नहीं है, सिंपल सी बात, अतः फलन एक एक ही नहीं है। अगर दो लोगों से मैनी टू वन हो जाएगा ना, कि दो लोगों का एक से संबंध हो जाएगा, मैनी टू वन बहु एक एक ही, अतः फलन क्या लिख रहे हो, बहु, अतः फलन बहु एक एक ही है, या एक एक ही नहीं है लिखो, एक एक ही की बात पूछ रहा है, क्या क्वेश्चन में लिखा है, एक एक ही आच्छादी की बात कर रहा है। अच्छा यहाँ पे देख रहे हो एक चीज और लिखी है, हाँ ठीक है कोई दिक्कत नहीं, वो बाद में देख लेंगे। अतः फलन एक एक ही है, अतः फलन एक एक ही नहीं है, ठीक। आ जाओ, आच्छादक चेक करते हैं इसके लिए। आच्छादक में क्या होगा, आच्छादक ठीक। आच्छादी सब्जेक्टिव, ठीक है। आच्छादक में वही काम करना है आपको। आप मानोगे पहले, माना y बराबर fx, ठीक। Fx की वैल्यू यहां पर क्या है इस बार, x square ही है, सेम है। X की वैल्यू क्या आ जाएगी sir, plus minus root y आ जाएगी, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। फलन आच्छादक भी नहीं होगा। अगर आप रूट की कोई वैल्यू रखोगे तो रूट में तो कोई होता नहीं, प्राकृत संख्या, ये पूर्णांक संख्या है, इंटीजर्स पूर्णांक है ना, इस पर डिपेंड करेगा बहुत सारी चीजें। अब पूर्णांक संख्या है हमारे पास, रूट में तो होती नहीं है, √2 √3 √4 है तो 2 हो जाएगा, लेकिन √5 √6 फिर ये नहीं मिलेंगी। तो आप लिख दो यहाँ पर, उदाहरण दे सकते हो, उदाहरण एक दे दिया करो, ज़्यादा अच्छा रहता है। क्यों नहीं है, इस वजह से कि y बराबर मान लो आपने रखा 2, तो x बराबर आ गया plus minus √2, does not belongs to z, ये z से बिलोंग नहीं करता है, सीधी बात ये। आप लिखोगे अतः y के सेम लाइन, एक दो बार लिखो, यही सेम लाइन लिख देना, क्या दिक्कत है। Y के प्रत्येक मान के लिए x में पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है। विद्यमान नहीं मतलब यही है, प्राप्त नहीं होता एक प्रकार से, पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है, अतः फलन आच्छादक नहीं है। ये ना तो एकाएकी था ना ही आच्छादक था। अगर जनरल लाइफ में समझना चाहो तो समझ सकते हो। देखो कैसे, जैसे हम वैसे बनाते थे, आपको पता है इधर भी क्या है, पूर्णांक संख्या है, -3 -2 -1 0 1 2 3। इधर क्या है, इधर भी पूर्णांक संख्या है, -2 -1 0 1 2 3, ऐसे अनंत तक इधर जा रही होंगी, ऊपर भी जा रही होंगी, नीचे भी जा रही होंगी, हर तरफ जा रही होंगी। अब समझो फलन क्या है तुम्हारे पास, fx बराबर ये हमारे पास है सर x square, ठीक। अब -3 यहाँ पे रखोगे तो -3 का स्क्वायर प्लस का 6 मिलेगा जाके, ठीक। -2 रखोगे तो प्लस का, मतलब माइनस की सारी वैल्यू का प्लस में मान मिलेगा, तो माइनस का कभी वैल्यू प्राप्ति नहीं होगी, तो इधर की वैल्यू छूट जाएंगी, तो मतलब कि आच्छादक तो नहीं रहेगा। अगर कुछ मान छूट गए तो क्या हो जाएगा, अंतःक्षेपी हो जाएगा, सीधी सी बात है, ठीक। और दूसरी बात, आप -2 का स्क्वायर करोगे तो भी 4 आएगा, +2 का स्क्वायर करोगे तो भी 4, तो बहु एक है कि मैनी टू 1, या -1 का स्क्वायर करोगे तो भी 1 आएगा, 1 का स्क्वायर करोगे तो भी 1 आएगा, तो मैनी टू 1, तो दो लोगों का एक से संबंध, इसलिए बहु एक एक ही होगा, एक एक ही नहीं होगा, ठीक। ऐसे समझ सकते हो फॉर एग्जाम्पल, लेकिन लिख के ऐसे आना, ऐसे ना करके आना, ये तरीका नहीं करना है एग्जाम में। ये सिर्फ समझ, अगर कोई वैसा क्वेश्चन आता है ऑब्जेक्टिव वाला या एक नंबर में पूछा जाता है तो आप उदाहरण देके दे सकते हो, लेकिन अगर ये क्वेश्चन 2 मार्क्स में या 3 मार्क्स में है तो आप ऐसे ही करोगे, ठीक है। चले आगे, एक और इसका करते हैं, क्यूब का एक कर देते हैं, ठीक। मैं एक करूंगा क्यूब का, ज्यादा नहीं।
क्यूब का कौन सा कर दिया जाए, तीसरा, चौथा कर लिया जाए, चौथा वाला, तीसरा वाला तो हो ही जाएगा। क्यूब का कहाँ, ये तो स्क्वायर का, तीसरा तो हो ही गया, तीसरा तो कर ही लोगे। ये आर है, आर में क्या समझ रहे हो, ये आर है तो यहां पर अगर तुम देखो, अगर ये वास्तविक संख्या है, ये भी वास्तविक संख्या है, तो मतलब इधर भी वास्तविक संख्या है, इधर भी वास्तविक संख्या है, ठीक। तो आर में जब तुम जाओगे तो एकाएकी तो तुम्हारे पास नहीं होगा, ठीक, एकाएकी फिर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहां पर प्लस माइनस सारी आ जाएंगी। लेकिन इस बार अगर देखोगे तो आच्छादक हो जाएगा, क्योंकि रूट में वैल्यू हो चाहे प्लस माइनस की हो, आच्छादक हो जाएगा, ठीक। तो ये एक बार ट्राई करना है HW में, ये एकाएकी तो होगा लेकिन आच्छादक, मतलब एकाएकी तो नहीं होगा, आच्छादक हो जाएगा। क्यूब का एक कर देते हैं, कोई भी बताओ वो कर देंगे। मान लो चौथा कर लेते हैं, एक कर लेते हैं, फिर एक कर लेना तुम लोग भाई, मैं कितने भी ऐसे करा दूं लेकिन एक दो आपको भी करने पड़ेंगे। Fx बराबर हमारे पास क्या है, x cube है, ठीक। तो कैसे करोगे आप, फिर से वैसे ही स्टार्ट करते हो, माना fx1 बराबर है fx2 के। आप कैसे करोगे आगे, आगे वही काम, यहाँ पे x1 रख दो तो x1 का क्यूब बराबर x2 का क्यूब। क्यूब है तो प्लस माइनस का कोई मसला नहीं, स्क्वायर में प्लस माइनस दोनों होता है, क्योंकि माइनस का स्क्वायर भी प्लस होता है और प्लस का स्क्वायर तो प्लस होता ही है। क्यूब में अगर माइनस का स्क्वायर है तो माइनस आएगा, प्लस का स्क्वायर है तो प्लस आएगा, तो ये आराम से क्यूब हट जाता है, तो x1 बराबर x2 आ जाएगा। मतलब अतः फलन एक एक ही है, अतः फलन एक एक ही है। आगे आओ, एक एक ही हो गया, आच्छादक पर आओ, यहाँ पे ये एक एक ही पहले कर लिया हम लोगों ने। आच्छादक कहां से कहां में परिभाषित किया हमने, n से n में, ये n से n में परिभाषित है फलन, ठीक है, क्योंकि इसी पे डिपेंड करता है आच्छादक, सबसे इंपॉर्टेंट बात। एक एक ही भी करता है, कभी देखा ही था तुमने। आप क्या लिखोगे, माना y बराबर fx, fx का मान रख दो, fx की वैल्यू क्या है, x cube, x बराबर निकाल लो, जैसे y बराबर अब x बराबर, x बराबर क्या हो जाएगा, y की घात 1/3, ठीक, x बराबर y की घात 1/3 हो जाएगा, ठीक। अब तुम मान रखना स्टार्ट करो, कहां से स्ट्रक हो गई, इस प्रांत से। आप कोई नेचुरल नंबर रखते हो, मान लो यहां पर तुमने 2 रख दिया तो 2 की घात 1/3 नहीं है ना यार, ये नेचुरल नंबर में बिलोंग ही नहीं कर रहा, नेचुरल से नेचुरल नंबर में ना, ये नेचुरल नंबर रहेगा नहीं, नहीं है तो आच्छादक भी नहीं है, सीधी बात है, क्या है, आच्छादक भी नहीं। उदाहरण दे दो, उदाहरण एक दे दो भाई, क्या दे दोगे, y का मान मान लो तुमने एक प्राकृत संख्या रखा, कोई भी रख लो, y बराबर तुमने मान लो 4 रखा, तो x बराबर क्या आ जाएगा, x बराबर आ जाएगा 4 की घात 1/3, 4 की घात 1/3, जो डज not belongs to है n। लिख दो अतः y के प्रत्येक मान के लिए x में पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है, अतः फलन आच्छादक नहीं है, आच्छादक नहीं है। क्लियर? यहां तक अब बात भाई सबको क्लियर हो गई। एकाएकी आच्छादक में अब यार डाउट नहीं होना चाहिए, इतनी चीजें हम लोगों ने कर ली हैं कि अब तुमको एकाएकी और आच्छादक में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। सबको यहाँ तक एकाएकी आच्छादक, बहु एकाएकी और अंतःक्षेपी चारों फलनों के प्रकार में अब डाउट नहीं होना चाहिए। अब कुछ जो अच्छे क्वेश्चन बनते हैं उनकी भी बात कर लेते हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन ये है महत्तम पूर्णांक फलन का, ठीक है। जब भी किसी क्वेश्चन में अगर डाउट लगे तो एक बार थोड़ा सा बैक करके देख लेना, क्लियर हो जाएगा, क्योंकि अब हम लोगों का ये रिकॉर्डेड लेक्चर चलेगा जो भी है, तो इस वजह से तो कमेंट तो देख नहीं सकते, बट आप लोग बैक करके एक बार देख सकते हो, फिर लाइव क्लास में वहाँ पूछ सकते हो अगर तुम्हें कोई समस्या लगे। इसलिए बैक करके देखते रहना, जब भी तुम्हें कोई ऐसा लगे कि इस स्टेप में थोड़ा सा कम समझ में आया तो बैक करके देख लेना, क्लियर हो जाएगा। वैसा इतना डिटेल में चलेंगे कि ऐसा कुछ ना लगे कि जिससे तुम बहुत जल्दबाजी में चल रहा है कुछ, तभी हम थोड़ा धीरे चल रहे हैं। अब यहाँ पर फलन एक महत्तम पूर्णांक फलन दिया गया है। महत्तम पूर्णांक फलन का हर चैप्टर में क्वेश्चन आया है, मैंने डिटेल में डिस्कस किया था सांतता अवकलनीयता में भी महत्तम पूर्णांक फलन को। तो एक बार मैं छोटा सा शॉर्ट में बता देता हूँ, रिवाइज करा देता हूँ कि क्या था महत्तम पूर्णांक फलन, याद है ना। महत्तम पूर्णांक फलन परिभाषा ये है, fx बराबर अगर कोई हमारे पास महत्तम पूर्णांक फलन है, मतलब बॉक्स ऑफ x है, इस बड़े वाले डब्बे के अंदर x लिखा है, तो x का जो भी तुम मान रखते हो, कोई भी वास्तविक संख्या यहाँ पर रखते हो, तो हमेशा ये एक पूर्णांक मान देता है। आउटपुट में क्या आएगा, पूर्णांक मान। अगर तुम प्रांत में r रखते हो, मतलब ये r रखते हो, तो हमें जो मान प्राप्त होंगे वो कौन से प्राप्त होंगे, हमेशा पूर्णांक मान, इंटीजर वैल्यू, ठीक। सिंपल सी कौन सी वैल्यू, इंटीजर वैल्यू, प्राकृत कह रहे हैं, ठीक। तो r से सिंपल z होता है, z में मिलेगी वैल्यू जो हमें मिलेगी हमेशा इंटीजर मिलेगी। कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो हमने यहाँ पर x के अंदर क्या रखा, 3.5, तो ये जितनी ये वैल्यू रखी इससे जस्ट छोटे वाले पूर्णांक वैल्यू को देता है। आंसर में क्या देगा, पूर्णांक मान, और इससे जस्ट छोटा वाला, तो 3 दशमलव छोटा से 3.5 से छोटा कौन सा पूर्णांक होगा, 3, ठीक। ये हमने इसको संख्या रेखा पर भी समझा था कि ये 0 है, यहाँ पर 1 है, ये 2 है, ये फिर हमारे पास 4 है, 5 है, ऐसे इधर -1 है, -2 है, -3 है। तो अगर 3.5 है तो 3.5 कहीं इधर बीच में मिलेगा, इससे जस्ट पहले हमेशा बाएं साइड वाली वैल्यू लेनी है संख्या रेखा पर, बाएं साइड वाली। अगर मान लो ये है 7.9 और फिर भी 9 लगाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। 7.99 को कोई 8 ना लिख देना कि इसको राउंड ऑफ कर रहे हैं, ये महत्तम पूर्णांक फलन है, इससे छोटा वाला पूर्णांक देगा तो 7.99 कहीं इधर आएगा, उससे छोटा पूर्णांक 7.9 से पहले कहां मिलेगा, 7, तो ये क्या वैल्यू देगा, 7, ठीक। जैसे कि अब मान लो है 9.3, तो 9.3 ये 9 और 10 के बीच में, मतलब उससे 9 वाली वैल्यू कौन, इससे जस्ट पीछे वाला पूर्णांक वैल्यू देता है। ठीक, बात समझ गए। अगर कोई पूर्णांक मान है, मान लो सर कह दो कि सर 2 है, पूर्णांक है तो पूर्णांक का पूर्णांक ही आता है, जो भी है वही वैल्यू आ जाएगी, पूर्णांक वैल्यू पर यह पूर्णांक मान देता है। ठीक, अब बात समझो। अब मान लो यहां पे 3.5 था, अगर हम यहां पर 3.7 भी ले लें तो भी वैल्यू 3 ही आएगी, क्योंकि 3.5 हो तो भी 3 आएगा, 3.7 हो तो भी 3 आएगी, क्योंकि दोनों पूर्णांक वैल्यू इससे जस्ट छोटे वाले पूर्णांक कौन है, 3.5 और 3.7 से 3 ही है। माइनस में थोड़ा सा कंफ्यूजन क्लियर कर लो कि अगर मान लो माइनस का 2.5 है, ठीक, तो माइनस 2.5, अच्छा संख्या रेखा पर देखो कहाँ, यहाँ पर होगा कहीं, ये है माइनस का 2.5, तो हमेशा इससे छोटा पूर्णांक, ये ना देखना कि सर यहाँ से इससे छोटा ये 3 था तो 3 लिख दिया, इससे 7 था आगे दशमलव के लिख दिया, तो माइनस 2.5 है तो सीधे माइनस 2 लिख दें गट से, नहीं, माइनस 2 हमारे पास बड़ी संख्या है यार, माइनस 2.5 से तो ये बड़ा है ना, माइनस 2 माइनस में है संख्या, माइनस 2.5 से बाईं ओर की वैल्यू मतलब कि माइनस 3, इससे छोटा पूर्णांक मान, तो छोटा पूर्णांक मान हमारे पास कौन है, माइनस का 3, तो यह हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमारे पास पूर्णांक वैल्यू होगी। अगर हमारे पास मान लो लिखा है माइनस का 7.3, तो इससे छोटा वाला पूर्णांक वैल्यू, तो माइनस 7.3 से छोटा पूर्णांक क्या होगा, इधर आएगा, इसके बाएं साइड माइनस 7 के इधर आओगे तो माइनस 8, ठीक। ऐसे मान लो है माइनस का 0.3, अब आओ इसका बताओ माइनस 0.3 कहां तुम्हें मिलेगा, यहां पर, तो इससे जस्ट थोड़ा जीरो ना लिख लेना, इससे जस्ट छोटा वाला पूर्णांक, तो इससे छोटा पूर्णांक या इससे बाएं साइड वाली वैल्यू, तो माइनस का 1, ठीक है। तो ये वैल्यू कैसी देगा, निगेटिव में वैल्यू जो होगी वो बाएं साइड वाली, हमेशा वैल्यू कौन सी आएगी, बाएं साइड की वैल्यू, ठीक है। जस्ट छोटा माइनस 0.3 से छोटा पूर्णांक कौन होगा, माइनस 1। ये बात हो गई महत्तम पूर्णांक फलन के बारे में, इतना याद आ गया होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन पे। हमें क्या दिखाना है, करना है कि fx महत्तम पूर्णांक फलन r से r में ना तो एक है ना आच्छादक है। R से r में हमारे पास एक फलन परिभाषित है fx बराबर बॉक्स ऑफ x, जो हमारे पास क्या है, r से r में परिभाषित है, ठीक। ये फलन जो हमारे पास है ये r से r में परिभाषित कर दिया। यार ना ये एक है ना आच्छादक है, वो बात सत्य है। कैसे, देखो मान लो तुमने बॉक्स ऑफ x में x बराबर तुमने रखा एकाएकी के लिए, मान लो दो वैल्यू रखोगे तो आपको पता चल जाएगा। x1 बराबर मान लो रखा मैंने, क्या रखा, x1 बराबर मान लो रखा मैंने 2.7 और x2 बराबर जैसे मान लो 2.7 रखा, तो यहां पर क्या होगा सर, इससे fx1 जो होगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा 2.7 रख दो, 2.7, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2.7 की जो हमारे पास वैल्यू है पूर्णांक मान क्या आ जाएगा 2, इससे छोटी वैल्यू इंटीजर और वो पूर्णांक मान देता है तो 2 आ जाएगा। मान लो x2 तुमने रखा 2.3, x1 x2 दोनों अलग अलग वैल्यू रखी, ये 2.7 रखा, ये 2.3 रखा, यहाँ पर ये fx2 रखा, तो यहाँ पर तुमने क्या किया 2.3 रखा, तो भी वैल्यू क्या आई 2। मतलब fx1 बराबर fx2 के लिए, देखो fx1 के बराबर fx1 का मान भी 2 है, fx2 का बराबर मान भी 2 है, x1 does not equal to x2 है, x1 का मान 2.7, x2 का मान 2.3 है। हमें पता है कि fx1 बराबर fx2 के लिए अगर x1 बराबर x2 के नहीं है, अतः फलन एक एक ही नहीं है। बस यही एक एग्जांपल देके बता दूं, कोई दिक्कत नहीं, इसमें ज्यादा कुछ रॉकेट साइंस नहीं लगानी। अब यहाँ पे क्या लिखोगे, अतः फलन एक एक ही नहीं है। ऐसे कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो, अनंत बन सकते हो। तुम 7.2 और 7.3 ले लो तो भी 7 7 आएगा यहाँ पर। तो आप ये ना सोचना कि यही लेना है क्या, अतः फलन एक एक ही नहीं है। ठीक, अब सिंपल सी बात समझो, आच्छादक में तुम डायरेक्ट भी यहां पर लिख सकते हो, वैसे मैं थोड़ा सा बता देता हूं। आच्छादक इसका जो सहप्रांत होता है, अरे इसका जो हमारे पास परिसर आता है बॉक्स ऑफ एक्स का, वो हमेशा पूर्णांक संख्या आएगा। अरे आप कोई भी संख्या ब्रैकेट में ले रहे हो, मान लो -3.7 लिया तो आया माइनस का 3, माइनस का 4, ठीक। अब मान लो आपने 3.7 ली तो भी आया वैल्यू 3, मतलब इधर जो हमेशा वैल्यू आएंगी वो पूर्णांक वैल्यू आएंगी, हमेशा पूर्णांक वैल्यू आएंगी। और इसने बोला था कहां, वास्तविक संख्याओं से वास्तविक संख्याओं, मतलब इधर भी आर है इधर भी आर है, ठीक। इधर भी माइनस माइनस 0.5 और माइनस का फिर यहाँ पे 0 1 2 सब है। यहाँ पर केवल क्या आएगा 1 2 3, मतलब हमेशा है यहाँ पर भी पॉइंट की वैल्यू। मान लो यहाँ पर कहीं होगा 1.5, लेकिन इधर से जब रिलेशन देखोगे तो सारे पूर्णांक मानों के साथ होगा। जो निगेटिव की वैल्यू होंगी, जो हमारे पास निगेटिव में दशमलव की वैल्यू होंगी, फ्रैक्शन में जो भी मान होंगे इधर कभी संबंधित नहीं होंगे, क्योंकि जो वैल्यू ये आउटपुट में देता है वो हमेशा पूर्णांक वैल्यू देता है। अगर आउटपुट में पूर्णांक वैल्यू तुम्हारे पास आती है तो तुम्हारे पास कभी ऐसे मान नहीं मिलेंगे जो हमारे पास दशमलव में होंगे या फ्रैक्शन में होंगे, तो ये आच्छादक नहीं होगा। यहाँ पे डायरेक्टली हम लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, y के फलन लिख दो पहले, fx बराबर बॉक्स ऑफ x, ठीक। fx का मतलब होता है y, तो y बराबर बॉक्स ऑफ x। इसमें ऐसा कुछ नहीं करना कि x को y के, अब यहां से तुम्हें दिख रहा है ये दोनों के x बराबर, इधर से देखो चाहे इधर से देखो, दोनों बातों का मतलब एक है। तो आप यहां पर यही लिखो, y के प्रत्येक मान के लिए x में <coughs> पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं होगा, पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं होगा, बस सीधे यही भाषा लिख दो। अतः फलन आच्छादक नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि जो क्या कहते हैं महत्तम पूर्णांक फलन होता है उसका परिसर जो होता है वो हमेशा एक पूर्णांक संख्या होता है, जबकि यहाँ पर परिसर जो आएगा वो वास्तविक संख्या है। यहाँ पर परिसर तुम्हारा वास्तविक संख्या है, मतलब सहप्रांत, और इनका परिसर क्या होगा, इनका परिसर होगा तुम्हारा हमेशा पूर्णांक संख्या, और z ये r के बराबर नहीं है, परिसर सहप्रांत के इक्वल नहीं आता, फलन आच्छादक नहीं है। ठीक है, कर लेंगे ना। ऐसा क्वेश्चन एक मॉड एक्स का और दिया गया एग्जाम्पल, तो मॉड एक्स वाला भी तुम ऐसे ही कर सकते हो आराम से। मॉड एक्स लिखोगे कि आप वो एक एक ही नहीं होगा, क्योंकि -2 की वैल्यू भी 2 आती है और 2 रखो तो भी 2 आती है, तो एक एक ही तो नहीं होने वाला। सीधी सी बात यह है कि मॉड एक्स जो होगा वो एक एक ही हमारे पास नहीं होगा, और आच्छादक भी नहीं होगा, क्योंकि मॉड में अगर आप माइनस की वैल्यू कभी मिलेगी ही नहीं आउटपुट में, तो इधर की जो वाई वाले जो हमारे पास सब सेट होगा उसमें से निगेटिव वैल्यू के साथ कनेक्शन ही नहीं होगा, तो वो भी लिख सकते हो। दोनों कंडीशन हो जाएंगी। तो मॉड एक्स का भी यही सेम बनेगा, आप उसको भी इसी तरीके से कर सकते हो। दूसरा या तीसरा एग्जाम्पल मॉड एक्स का दिया गया, चौथा या फिर दिया गया होगा तो वो मॉड एक्स का दिया गया, कर सकते हो आराम से। ठीक है, चले आगे। तीसरा हो गया, नवा क्वेश्चन है, फिर इसके बाद हमारे पास एक और क्वेश्चन है, फिर फलनों का संयोजन है। फलनों के संयोजन की अगर हम बात करें, पहले दो क्वेश्चन बचे, इनको और डिटेल में देख लेते हैं, ज्यादा से ज्यादा हो ही जाएंगे अपने क्वेश्चन, बस थोड़ी देर का और बचा। फलनों का संयोजन जो देखा जाए एक्चुअल में टॉपिक नहीं है, मतलब पहले 1.3 हुआ करती थी, अब दो ही एक्सरसाइज है। 1.3 में फलनों का संयोजन और व्युत्क्रमणीय फलनों के बारे में होता था, लेकिन अब थोड़ा सा पार्ट उसका दे रखा है, डिटेल में नहीं दे रखा है, तो जितना दे रखा है उतना मैं अच्छे से बता दूंगा, ताकि अगर उसका क्वेश्चन आ जाए तो आप कर सको। उस पर ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं बनेगा, क्योंकि पार्ट ही वो हटा दिया गया सिलेबस से, आसान क्वेश्चन ही उस पर आएगा और उस टाइप के क्वेश्चन हम प्रैक्टिस कर लेंगे। ठीक है, और वैसे भी करते रहे हैं, आराम से आ जाएंगे समझ में, परेशान नहीं होना। कह रहा है कि मान लीजिए कि एक हमारे पास फलन fn बराबर दिया गया है n + 1/2 जब n विषम संख्या है, n/2 जब n एक सम संख्या है, ठीक, द्वारा परिभाषित फलन n से n में है, बतलाइए कि फलन एकैकी आच्छादक है, बाइजेक्टिव है। मतलब जब फलन एकैकी और आच्छादी दोनों होता है तो उसको बाइजेक्टिव बोलते हैं, मतलब वो एकैकी भी है और आच्छादक भी है, और अपने उत्तर का औचित्य भी बताना है। चलो देखते हैं एकैकी आच्छादक है या नहीं। क्या कुछ प्रकार इस प्रकार का सिनेरियो है, ऐसे समझो। इस बार फलन दो रूप में परिभाषित है, देखो कैसे। ये हमारे पास दिया गया है fn बराबर n + 1/2, जो हमारे पास n क्या है, n एक ऑड नंबर है, ठीक, और एक हमारे पास दिया गया है fn बराबर n/2, जो हमारे पास n क्या है, इवन नंबर है, सम संख्या है, ठीक, ये हमें दिया गया है। ठीक, कहां से कहां में परिभाषित है, नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में परिभाषित है, नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में परिभाषित फलन एक ये fn है।
मतलब इधर भी नेचुरल नंबर हो गए, नेचुरल नंबर प्राकृत संख्या है 1 2 3 4 5 6 7 8 dash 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 dash. इधर भी 1 2 3 4 5 6 1 8 dash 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 dash, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब तुम देखो, आप n की वैल्यू लेना स्टार्ट करो। n कहां से लेंगे? इसी से। अरे ये n जो लोगे, तुम n की वैल्यू रखना स्टार्ट करोगे तो ये क्या होता है? प्रांत, जो वैल्यू मिलती है वो हमारे पास होता है, इसकी परिसर में आती है। तो n की वैल्यू रखना स्टार्ट करो। मान लो n की जगह तुमने 1 रखा तो f1, n बराबर जब तुम 1 लोगे, कैसी संख्या है n बराबर 1? विषम है, ठीक है। इसको फेयर में ही करते हैं, ऐसे ही दिखा देंगे, क्या दिक्कत है, ऐसे भी अच्छे समझ में आ जाएगा और मार्क्स नहीं कटने वाला। N बराबर 1 यहाँ पे रखा तो n क्या है, 1 क्या है, विषम। विषम कहाँ पे है? ये वाला फलन है। अगर सम होगा तो ये वाला फलन लेंगे, विषम ये वाला। तो यहाँ पर n की जगह 1 रखा तो 1 + 1/2 मतलब कि 1 आ गया, 2/2 मतलब कि 1 आ गया। सिंपल सी बात, क्या आ गया? 1। मतलब जब 1 रखा तो हमें 1 का 1 के साथ संबंध मिला, that's okay, कोई दिक्कत नहीं। 2 रखा, n बराबर 2 मतलब कि एक सम संख्या रखी, इवन नंबर। जब इवन नंबर है तो फलन का मान क्या है? n/2, तो यहां पर रख दो, तो 2/2 मतलब कि क्या आ जाएगा? 1। तो 2 का संबंध भी 1 से है। पहले एग्जाम्पल से क्या सेट हो गया, जब ये तुमने दो वैल्यू रखी 1 और 2, तो इस पर तुम्हें यह पता चल गया दोनों पर वैल्यू 1 1 आ रही है, मतलब कि फलन एक ही तो नहीं है। बस यहां से तुम लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो यहाँ पे, आप ऐसा मान सकते हो, इसको n1 मान लो, कोई दिक्कत नहीं, इसको n2 मान लो कि n1 बराबर 1 रखा, n2 बराबर 2 रखा, या n यहाँ पर है इसलिए मैंने केवल n रखा है। n1 n2 का मतलब यह है कि दो वैल्यू अलग अलग n की रखी है, एक बार ऑड है एक बार इवन है, ठीक। तो आप यहाँ पे सिंपल ये लिखो fn1 बराबर fn2 के लिए, या नहीं ऐसा कुछ ना लिखो, इसकी भाषा में ना लिखो, आप ऐसे लिखो, डायरेक्टली लिखो। अब यहां से तुम्हें दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि जब n बराबर 1 रखा है, n बराबर 2, n के दो अलग अलग मान के लिए फलन का जो मान आ रहा है, fn का जो मान आ रहा है, ये 1 आ रहा है, यहां पर भी 1 आ रहा है, यहां पर भी, जबकि हमने n के मान अलग अलग लिखे थे। तो अतः फलन एकाएकी नहीं है। डायरेक्ट लिख दो कि चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई उसमें दिक्कत नहीं है, आराम से चल जाएगा। आप यहाँ पे बस ऐसे ही एग्जाम्पल प्रॉपर दिखा दोगे, इसमें फिगर भी बना देना, फिगर भी सही है, इसका फिगर साफ एकदम बनेगा, इसलिए फिगर भी बना देना, कोई ऐसा नहीं कि फिगर में बहुत ज्यादा रियल नंबर में जाना है। इसका फिगर में तुम साइड में बना सकते हो, आराम से दिखेगा स्पष्ट कि दो दिख रहा है तुम्हें कि दो लोगों का संबंध एक के साथ है, मतलब कि बहु एक ही। ऐसे ही तुम मान लो तीन रखते हो, एक दो और एग्जाम्पल ले लो, आच्छादक के केस में बन जाएंगे वो एग्जाम्पल। आच्छादक देखते हैं, आच्छादक देखो, ठीक। अब आच्छादक के केस में क्या होगा, मान लो तुमने n बराबर यहां पर 3 भी ले लिया था, आगे देखो n बराबर मान लो तुमने 3 लिया, तो 3 हमारे पास क्या है, 3 हमारे पास विषम है। अगर ये n बराबर 3 विषम है तो ये हो जाएगा, यहां पर रखोगे 3 + 1/2 मतलब कि 2 आ जाएगा। और ऐसे ही तुमने n बराबर 4 लिया, वो सम है, तो वो क्या हो जाएगा 4/2, वो भी 2 आ जाएगा। कहने का मतलब ये है कि 3 और 4 का संबंध भी किससे है, 2 से। ऐसे ही तुम आगे चलोगे तो 5 और 6 का संबंध किससे मिलेगा, 3 से। ऐसे ही आगे चलोगे तो 7 और 8 का संबंध किससे मिलेगा, 4 से। मतलब कहने का यह है कि y का प्रत्येक मान के लिए x में पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान है। आप ऐसे आगे अनंत तक चले जाओगे, इधर हमें ये छूटेंगे नहीं, जब नीचे आओगे तो ये इसके साथ हो जाएगा, और नीचे जाओगे इसके साथ हो जाएगा, और नीचे, मतलब इसका प्रत्येक अवयव संबंधित हो रहा है, सेट बी का प्रत्येक अवयव संबंधित हो रहा है। तो आप क्या लिखोगे आच्छादक में, सिंपल आप आच्छादक में यही बात लिखो, कुछ नहीं, डायरेक्ट लिखो, कोई उसमें ज्यादा वो नहीं है। आप डायरेक्ट लिखो, यहां पर क्या लिखोगे कि y के प्रत्येक मान के लिए x में, यहाँ पे y तो था नहीं तो ऐसा कर सकते हैं कि n लिख सकते थे, नेचुरल n के प्रत्येक मान के लिए, मतलब प्रत्येक प्राकृतिक संख्या के लिए, आप ये भी लिख सकते हो, यहाँ पे ऐसे लिख दो प्रत्येक, क्योंकि प्राकृतिक संख्या ही रख रहे हैं, प्रत्येक, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, y x y नहीं है तो यहाँ पे क्या लिख सकते हो, y सहप्रांत होता है, सीधे सहप्रांत लिखो, सहप्रांत के प्रत्येक मान के लिए प्रांत में, सहप्रांत के प्रत्येक मान के लिए प्रांत में पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान है, पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान है। ठीक है, यही तो है, सहप्रांत के प्रत्येक अवयव के लिए पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान है, मतलब सहप्रांत परिसर के बराबर है, अतः फलन आच्छादक है, फलन हमारा आच्छादक है, एक एक ही नहीं है लेकिन आच्छादक है। स्पष्ट हो गया ना, पूरा ऐसे ही करना, कोई दिक्कत नहीं, ऐसे ही पूरा करके आना, आसान है एकदम क्वेश्चन। एक और आच्छादक दोनों स्पष्ट हो जाएंगे। आच्छादक के लिए फिगर तुम्हारा काफी है और एकाएकी के लिए तुम्हारे पास जो n के मान रखे हमने 1 2 2 रख 4 रख के दिखा दिए ताकि स्पष्ट हो जाए कि 1 1 2 अलग अलग संबंध दे रहा है, 2 दे रहा है, ऐसे अलग अलग मिलते चले जाएंगे, तो इतना पर्याप्त है, इनफ है भाई, गुड।
यहां तक क्लियर है? थोड़ा सा और पार्ट बचा है, 2 घंटे 30 मिनट के आसपास हो जाएगा ये, थोड़ा सा और बचा है, बस उसको और फिनिश कर लेते हैं फिर खत्म करते हैं। अब एक क्वेश्चन तो ये बचा है, पहले इसको और कर लेते हैं, फिर फलनों के संयोजन पे चलते हैं। ज्यादा नहीं है फलनों के संयोजन में, देखो बात समझो, इसको और करते हैं, थोड़ा स्पीड में चलते हैं, ये आसान हो गया अब टॉपिक तो, थोड़ा भारी भरकम दिया लेकिन क्वेश्चन आसान है। कह रहा है मान लीजिए ए एक हमारे पास फलन है जो r से r minus 3 से b बराबर r minus 1 में कुछ परिभाषित है, यही तो है, a से b में फलन परिभाषित किया गया है। A हमारे पास ये b है, a समझ रहे हो, a मतलब ये प्रांत है, a क्या है, ये प्रांत है, और ये हमारे पास क्या है, प्रांत है, एक प्रकार से यही है। अभी इसका मतलब समझ में आ जाएगा, थोड़ा डिटेल में उसको अगर डिस्कस करें थोड़ा सा, चलो अभी करते हैं, रुको एक मिनट। अब आपके पास एक फलन ये दिया गया है, क्या दिया गया है, fx बराबर, अभी समझ में आ जाएगा, x minus 2 upon x minus 3। अच्छा एक छोटी सी बात समझो कि ये x बराबर 3 पर फलन परिभाषित नहीं है, कि अगर यहां पर x बराबर हम 3 रख दें तो हर में 0 आ जाएगा, जो कि अपरिभाषित होता है, होता है अपरिभाषित। इसीलिए यहां पर क्या लिया गया, सारी वास्तविक संख्याएं तुम इसमें रख सकते हो लेकिन 3 नहीं रख सकते हो। इसीलिए इसने a जो दिया है वो क्या दिया है, r से 3 हटा दिया है। क्यों? क्योंकि यहां पर इसके प्रांत में 3 आ ही नहीं सकता, जैसे 3 रखेंगे फलन अपरिभाषित हो जाएगा, तो फलन परिभाषित ही नहीं रहेगा। तो इसका प्रांत इस वजह से r minus 3 दिया गया और कोई मतलब नहीं। ऐसे सह प्रांत जो दिया गया है तो सह प्रांत में अभी देखेंगे, जब सह प्रांत हम अगर इसका निकालेंगे तो r में से 1 हटाना पड़ेगा। अभी देखो स्पष्ट हो जाएगा क्यों r में से 1 हटाएंगे सह प्रांत में। पहले एक एक ही की बात करते हैं, हम आसानी से समझते हैं। बस ये r minus 3 और r minus 1 का मतलब क्या है वो मैं बताना चाह रहा था, स्पष्ट हो जाए, जैसे ये ना लगे कि सर क्यों ही इतना बड़ा लिखा है। पहले हम स्टार्ट करते हैं, हमें एक एक ही आच्छादक की बात करनी है, एक एक ही आच्छादक स्टार्ट करो। माना fx1 बराबर fx2, x1 x2 रखो, x1 minus 2 upon x1 minus 3 बराबर x2 minus 2 upon x2 minus 3। ठीक, हमने कुछ नहीं किया, x1 रखा फिर x2 रखा, तेरे गुणा करो, ऐसे नहीं समझ में आ रहा कुछ भी भाई। x2 minus 2 upon x1 minus 3 गुणा करो, x1 x2 minus का 3x1 फिर माइनस का 2x2, 3 दूना 6, इधर आओ, x1 x2 minus का 3x2 minus का 2x1, 3 दूना 6, 6 से 6 का काम खत्म, x1 x2 से x1 x2 का काम खत्म। क्या बचा यहां पर, बचा यही लिख ले, देखो और क्या बचा, ये -3x1 है, x1 वाला इधर कौन है, ये -2x1 है, इधर ले आओ तो प्लस का 2x1 हो जाएगा बराबर, इधर क्या है माइनस का 3x2, इधर से x2 वाले को ले आओ तो प्लस का 2x2 हो जाएगा। यहाँ से क्या हो गया, ये हो गया माइनस का x1, ये कट के ये हो गया माइनस का x2, ये काम खत्म, मतलब x1 बराबर x2। फलन एक एक ही है भाई, देख रहे हो एक एक ही कहाँ पे निकला जाके। अभी तक एक एक ही जो हम प्रूव कर रहे थे हर क्वेश्चन में, एक लाइन में अगली लाइन में एक एक ही पता चल जाता था। इस बार थोड़ा सा इसने कैलकुलेशन दी और कहा कि फिर देखो आपने x1 x2 रखा और सॉल्व किया। सॉल्व करना ऐसा नहीं कि ऐसा क्वेश्चन आया सॉल्व नहीं करोगे, तो ऐसा ना सोचना कि यहीं पे छोड़ा कि x1 कहाँ x2 के बराबर है। सॉल्व करो फिर देखो कि x1 x2 के बराबर आ रहा है। सॉल्व किया तो x1 बराबर x2 आ गया। अब यहां पर लिख सकते हो कि अतः फलन एक एक ही है, अतः फलन एक एक ही है। सॉल्व करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन है नहीं। आच्छादक पे आओ, आच्छादक में वही काम करना जो अभी तक कर रहे थे वैसे ही। माना, अब इसमें तो मैथमेटिकल फॉर्म में है ना, डायरेक्ट लिख सकते हैं। माना y बराबर क्या है, x minus 2 upon x minus 3। अब y बराबर के पदों में है, इसको x के पदों में लाते देखना, तो यहां से हो गया y x minus 3 बराबर x minus 2। तो ये हो जाएगा xy minus का 3y बराबर x minus 2। इसको इधर ले आओ तो xy minus का x, 3y उधर चला जाएगा तो 3y minus का 2, x common ले लो तो y minus 1 बराबर 3y minus 2, तो x बराबर क्या आ जाएगा 3y minus का 2 अपॉन y minus 1। स्पष्ट हुआ, नीचे क्या आ गया y minus 1, इसलिए r से 1 हटाया गया। अगर y का मान तुम 1 रख देते हो, ये x के लिए ये y के लिए, तो प्रांत तुम्हारे पास क्या था, प्रांत में तुम्हारे पास 3 नहीं था, इसलिए तुमने क्या किया था, r से 3 को हटाया था, तभी अपरिभाषित हो रहा था। सहप्रांत हमारे पास ये y होता है, अगर y का मान हमने यहां पर 1 रख दिया तो ये अपरिभाषित हो जाएगा, इसीलिए r minus 1 दिया, और कोई कॉन्सेप्ट नहीं इसके पीछे, उसने डायरेक्ट ये दिया है, उसे पता है ना कि ये है, तो इस वजह से उसने दिया। तो इस लाइन से कंफ्यूज ना होना कि ये क्या है, इसी वजह से बताना चाह रहे थे, और कोई मतलब नहीं है, और कोई बात नहीं, बाकी तो तुम्हें स्पष्ट है ही। अब y का मान तुम 1 रखते तो अपरिभाषित आती वैल्यू, और 1 इसने पहले ही हटा दिया। केवल सारी वास्तविक संख्याएं रख सकते हो, 1 नहीं रख सकते हो। 1 नहीं रखना उस पर तो सारे फलन आप परिभाषित है, क्योंकि वास्तविक संख्याओं से वास्तविक संख्याओं में फलन परिभाषित है। आप y का मान कोई भी रखो, हमेशा x की एक वास्तविक संख्या मिलेगी, कोई भी रख के देख लो, 1 छोड़कर। 1 रख नहीं सकते क्योंकि 1 इसके प्रांत में ही नहीं है। बस अतः फलन आच्छादक भी है। आप लिख दो y के प्रत्येक मान के लिए, प्रत्येक मान के लिए x में पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान है, अतः फलन आच्छादक, ठीक, एकाएकी भी है और आच्छादक भी है। क्लियर है सभी को? यहां से हम लोगों का भाई एकाएकी आच्छादक वाला काम खत्म होता है। फलनों का प्रकार, मतलब हम लोगों का ना जो सिलेबस में जितना पार्ट था, मतलब कि जो 1.2 तक का जो पार्ट है वो हम लोगों ने फिनिश कर लिया है। छोटा सा टॉपिक फलनों का संयोजन दे रखा है तो उसको थोड़ी सी छोटी सी बात कर लेते हैं, थोड़ा टाइम लगेगा, आधे घंटे का टाइम मुश्किल से लगेगा, उसको और फिनिश कर लेते हैं 15-20 मिनट 25 मिनट देके, फिर आगे इस चैप्टर को अपना खत्म करेंगे। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं फलनों का संयोजन, कंपोजिशन ऑफ फंक्शन। फलनों का संयोजन का मतलब कुछ नहीं है, वैसे संयुक्त फलन तुम लोग पढ़ कर आए हो, 11th में भी तुमने पढ़ा था फलनों के संयोजन के बारे में थोड़ा बहुत, कि जब दो या दो से अधिक फलन संयुक्त करके लिख दिए जाते हैं, जोड़ कर लिख जाते हैं, उन्हें फलनों का संयोजन कहते हैं। बेसिकली चार प्रकार से हम इसको देखते हैं। दो इंपॉर्टेंट है जो जिन पर आपको क्वेश्चन दिए जाते हैं। एक होता है फॉग एक्स, एक होता है गॉफ एक्स, और इसके अलावा यह भी बन सकता है कि फॉफ एक्स, मतलब एफ का एफ के साथ, और या फिर गॉग, जी का जी के साथ। चार प्रकार से बनते हैं। इसका मतलब क्या है? फॉग एक्स का मतलब होता है कि एफ एक्स के अंदर जी एक्स है, एफ एक्स के अंदर मतलब दो फलनों का संयोजन है। यहां पे लिख सकते हो कि एफ एक्स तथा जी एक्स दो फलन है, माना एफ एक्स व जी एक्स दो फलन है। ठीक, तो एफ एक्स के अंदर जब जी एक्स होता है तो हमारे पास फॉग बनता है, ऐसे जी एक्स के अंदर जब एफ एक्स होता है तो गॉफ बनता है, ऐसे ही एफ एक्स के अंदर एफ एक्स होता है तो फॉफ बनता है, और जी एक्स के अंदर जब फिर से जी एक्स होता है तो वो गॉग बनता है। बेसिकली ये सब बातें हैं। तो बेसिकली चार प्रकार के फंक्शन होते हैं, fog, gof, gof, fog. Simple question बनता है, एक बार इसे डिटेल में अच्छे से समझ लो, फ्री के मार्क्स हैं अपने, कोई दिक्कत की बात नहीं। फॉर एग्जाम्पल एक मैं क्वेश्चन लेना चाहता हूं। फॉर एग्जाम्पल एक हमारे पास क्वेश्चन लिया हमने कि एफ एक्स बराबर हमें दिया गया है एक्स स्क्वायर और जी एक्स बराबर दिया गया है 2x minus का 5। दो फलन दिए गए, एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर और जी एक्स बराबर 2x minus 5। आपको निकालना है पहले फॉग एक्स। फॉग एक्स का मतलब क्या होता है समझ लेते हैं। फॉग एक्स का मतलब सर होता है एफ एक्स के अंदर हम जी एक्स रखते हैं। ऐसे करके करेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा एक ही बार में। ठीक, जी एक्स है क्या, एफ एक्स के अंदर जी एक्स, तो एफ एक्स के अंदर जी एक्स रख दो। जी एक्स पूरा है क्या, जी एक्स बराबर हमारे पास जो दिया गया पहले रख दो 2x minus 5 हमने रख दिया। इसका जैसे f of 1 का मतलब क्या होता है, जहां पर मान लो एफ एक्स है हमारे पास, उसकी बात नहीं कर रहे क्वेश्चन की, ध्यान समझना पहले। एफ एक्स बराबर मान लो हमारे पास एक्स स्क्वायर है, हमें एफ ऑफ 1 निकालना है, तो जहां पर एफ एक्स में एक्स है वहां पर 1 रख दो तो 1 का स्क्वायर हो जाएगा। ऐसे ही यहां पर हमें क्या करना है, एफ एक्स के अंदर जी एक्स रखना था और जी एक्स हमारे पास 2x minus 5 है और एफ एक्स है क्या एक्स स्क्वायर, तो इस एफ एक्स में जहां पर एक्स है उसकी जगह ये वैल्यू रख दो, तो रख दो, ये क्या हो जाएगा 2x minus 5, x की जगह 2x minus 5 रख दिया, ऊपर होल स्क्वायर, that's your आ गया Fog x. ठीक, ऐसे ही तुम्हें क्या करना है, मान लो गॉफ निकालना है, तो गॉफ एक्स का मतलब क्या होता है कि जी एक्स के अंदर तुम एफ एक्स रखोगे, यही तो करोगे, जी एक्स के अंदर एफ एक्स रखोगे। ठीक, अब आपको पता है कि जी तो ऐसे रहने दो, एफ एक्स रख दो पहले। एफ एक्स हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर रख दिया। अब यहां पर क्या है, अब यहां पर कौन फलन है, जी, तो जी एक्स में जहां पर एक्स है वहां पर आप एफ एक्स रख दो। एफ एक्स है क्या, एक्स स्क्वायर, तो यहां पर एक्स स्क्वायर रख दो, तो ये क्या हो जाएगा 2x square, x यहां पर था उसकी जगह एक्स स्क्वायर रख दिया, माइनस का 5, तो that's your हमारे पास गॉफ एक्स। क्लियर, कोई डाउट तो नहीं? ऐसे ही तुम्हें मान लो फॉफ भी निकालना है तो फॉफ भी निकाल सकते हो। फॉफ कैसे निकलेगा कि एफ एक्स के अंदर फिर से एफ एक्स रखोगे, तो ये एफ एक्स के अंदर एफ एक्स, एफ एक्स हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर रख दो। अब क्या है, एफ ऑफ एक्स स्क्वायर, मतलब एफ एक्स में फिर से एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर रख दो, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर रखा और इसका स्क्वायर ही तो इसका स्क्वायर लगा दिया, एक्स की पावर 4 हो जाएगा। That's your f of x. ठीक है, ऐसे ही तुम्हें मान लो गॉफ एक्स निकालना है, गॉफ गॉग, तो क्या करोगे, जी एक्स के अंदर फिर से जी एक्स रखोगे, तो क्या हो जाएगा सर, जी एक्स हमारे पास है क्या, 2x minus 5, ठीक, 2x minus 5। तो जी फलन में जहां x है वहां 2x minus 5 रख दो, जी फलन में जहां x है वहां 2x minus 5 रख दो, तो जहां पर x है उसकी जगह फिर से 2x minus 5 रख दो और माइनस 5 है ही, तो 4x minus का 5 दूना 10 माइनस 5, मतलब 4x minus का 15, that's your answer, 4x minus का 15। क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं? एक क्वेश्चन भी है इस पे, ये देखो क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, अभी डाउट और क्लियर हो जाएगा और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। एक क्वेश्चन इस पे बनने का चांस है, इस पर एक क्वेश्चन अभी भी बनने का चांस है, हर बोर्ड में है। देखो यूपी बोर्ड में तो मान लो है ही, उसके अलावा बिहार बोर्ड में भी ये है, एमपी बोर्ड में भी है, राजस्थान बोर्ड में भी है, इतना पार्ट कि इस पर फॉग और गॉफ पर एक क्वेश्चन बनने का। तो इस प्रकार का एक क्वेश्चन और हमारे पास है। 16वां नंबर उदाहरण भी दिया है कि एफ आर से आर में, जी आर से आर में एफ एक्स और जी एक्स दो फलन दिए गए, हमें क्या निकालना है, फॉग और गॉफ निकालना है कि ये दोनों इक्वल नहीं है, सिद्ध करके दिखाना है। तो देखते हैं पहले कि क्या है। एफ एक्स बराबर हमें क्या दिया गया है, एफ एक्स बराबर है कॉस एक्स और जी एक्स बराबर क्या है, 3x square. आप सबसे पहले क्या निकालोगे, फॉग मान लो हम निकालने, फॉग मतलब वही फॉग ऑफ एक्स होता है, तो एफ एक्स के अंदर जी एक्स, एफ एक्स के अंदर जी एक्स, जी एक्स की वैल्यू रख दो, जी एक्स की वैल्यू क्या है, 3x square रख दिया, ठीक। अब एफ ऑफ एक्स मतलब कि एफ एक्स में एक्स की जगह पर ये रख दो, तो एफ क्या है, कॉस एक्स, तो कॉस एक्स की जगह पर क्या रख दोगे, ये 3x square, तो ये हमारे पास आ गया गॉफ फॉग। अब गॉफ की बात कर लेते हैं, गॉफ ऑफ एक्स होगा जी एक्स के अंदर एफ एक्स, F x क्या है, cos x रख दो। G कहाँ है, g हमारे पास है 3x square, इसमें x की जगह पर क्या रख दो, cos x square, तो 3x की जगह तुमने रख दिया cos x और फिर ये हो गया x square, ठीक, क्योंकि x की जगह पर तुमने cos x रखा तो cos x का होल स्क्वायर होगा। एक प्रकार से तुम ऐसे लिख लो, देखो बात समझो, इसको फिर से एक बार बोल देते हैं। Gx के अंदर क्या है, g of cos x, मतलब जहां पर gx में x है वहां पर आप क्या रखोगे, cos, तो ये हो गया 3 और x की जगह रखा तुमने cos और उसका स्क्वायर, तो 3 cos square x, that's your right answer, ठीक। 3 cos square x और ये cos 3x square मतलब फॉग ऑफ के इक्वल नहीं है, सीधी बात है, प्रूव हो गया। इस प्रकार के क्वेश्चन बनने का चांस है, तो सभी लोग इसको अच्छे से कंप्लीट कर लो एक बार। क्लियर है यहां तक, कोई डाउट तो नहीं भाई? अब इसके बाद इस पर एक ही क्वेश्चन इसी प्रकार का बनेगा, एक और है, जैसे एक और है हमारे पास क्वेश्चन, एक इस प्रकार का क्वेश्चन और है, ये 15वां नंबर। इसमें क्या है, इसको आप आरेख से कर सकते हो, आरेख से अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्या है देखो, f एक फलन इससे इसमें परिभाषित है, g एक फलन इससे इसमें परिभाषित है। अभी समझो क्या दिया गया है, एक हमारे पास फलन f है, ठीक, एक फलन हमारे पास ये f है, ये फलन हमारे पास f है, ठीक। F में कौन से अवयव है, इधर अवयव है 2 3 4 5, इधर कौन से 3 4 5 9, ये हमारे पास f फलन परिभाषित है। एक g फलन है जो देखो 3 4 5 9 है, यही 3 4 5 9, इससे इसमें परिभाषित है, मतलब इससे इसमें एक परिभाषित एक फलन और है, वो हमारे पास कौन है, 7 11 और 15, ये हमारे पास g फलन है, मतलब संयुक्त फलन है, क्योंकि f के लिए जो हमारे पास सहप्रांत है वो g के लिए प्रांत है, यही तो लिखा है। F के लिए जो ये सहप्रांत है वो g के लिए ये प्रांत है, तो f के लिए ये सहप्रांत, g के लिए प्रांत, इस प्रकार से ये संयुक्त रूप में फलन दिया गया। और आपको पता है कि f से g जब ये फलन होता है तो यहां से जो कंडीशन बनती है, इसके साथ जो कंडीशन बनती है वो हमारे पास क्या होता है, गॉफ, ठीक। अगर ये fx है, ये gx है, तो इसका इसके साथ जो रिलेशन होता है वो गॉफ का होता है, ये बात हमें पता होनी चाहिए, ठीक। डिटेल में वैसे वहां पे डिस्कस करी थी, अभी इतना याद रखो कि ये जो रिलेशन बनता है वो कौन सा होता है, गॉफ, ठीक है। अगर यहाँ पे जी होता, ये यहाँ पर एफ होता तो ये फॉग बन जाता, ठीक है। अब देखो क्या दिया है, अब दिया है कि एफ ऑफ 2 जो है वो 3 के बराबर है, यहां पर दिया है एफ ऑफ 2, जब एफ ऑफ 2 3 के बराबर है, एफ ऑफ 2 3 के बराबर है, जब x की जगह 2 रखा तो 3 मिला, जब 3 रखा तो 4 मिला, 3 का 4 से है, जब 4 या 5 रखा तो 5 मिला, जब 4 या 5 रखा तो 5 मिला, तो दोनों का संबंध 5 से, 9 छूट गया, कोई बात नहीं। जी में आओ, जी ऑफ 3 और जी ऑफ 4 का संबंध 7 से, जी ऑफ 3 का भी संबंध 7 से, जी ऑफ 4 का संबंध भी 7 से, ऐसे आओ। जी ऑफ 5 और जी ऑफ 9 का संबंध 11 से, जी ऑफ 5 और जी ऑफ 9 का संबंध 11 से। ये हमने आरेख बना लिया पूरा, पूरा आरेख बना लिया इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। हमें fx था, हमारे पास gx था, गॉफ की बात कर रहा है क्वेश्चन में, हमसे क्या पूछ रहा है, गॉफ ऑफ x। ये गॉफ के बारे में पूछ रहा है, एक प्रकार से गॉफ ऑफ x ही ये हमसे निकालने को कह रहा है। ठीक, गॉफ ऑफ x का मतलब क्या होता है कि gx के अंदर fx, ये निकालने को आपसे कह रहा है, सीधी सी बात ये। ठीक, तो गॉफ क्या है, ये होता है, मतलब दो का संबंध, जब x की यहां से g कहां है ये है, तो आप fx कहां पे ये है और gx कहां पे तुम्हें मिलेगा ये। तो आप यहां से रखो, मान लो x बराबर आपने 2 रखा, क्या किसकी पूरी निकालनी, f of 2 रखो, मान लो यहां से तुमने 2 रखा, तो 2 का संबंध गॉफ में किसके साथ है, 2 का संबंध 3 के साथ, 3 का फिर 7 के साथ। तो 2 का संबंध इसके साथ हमें देखना है, क्योंकि इसका इसके साथ संबंध देखना। गॉफ का मतलब क्या हुआ कि इसका इसके संबंध, इसको हटा दो, तो 2 का संबंध जो हमारे पास 7 से है, क्योंकि 2 पहले 3 से जुड़ा, 3 फिर 7 से, तो 2 का संबंध किससे हो गया, 7 से। इसका इसमें देखें तो 2 का संबंध 7 से, तो यहां से ये किसके बराबर है, ये हमारे पास 7 के बराबर है। ऐसे 3 रखो, तो जब तुम 3 रखा तो 3 का 4 से था, फिर 4 के 7 से, तो 3 का किससे है, 7 से, 3 का भी 7 से। ऐसे ही तुमने 4 रखा, जब तुम 4 रखे तो 4 का 5 से था, फिर 5 का किससे था, 11 से, 4 का 5, 5 से 11, तो 4 का किससे है, 11 से। ऐसे ही तुमने 5 रखा, g of f of 5, ये किससे हो जाएगा, 5 का है 5 से, फिर 5 का, फिर 5 का है 5 से, और 5 का फिर से 11 से, तो ये हमारे पास किससे है, 11 से। तो f of 4 और f of 5 दोनों का संबंध 11 से था, f of 2 और 3 दोनों का संबंध 7 से था। बस ये बीच वाले पार्ट को तुम्हें हटा के गॉफ ऐसे बनता है, बस ये याद रखना कि इससे इसमें जो संबंध होता है वो गॉफ होता है, वही हमने लिख दिया। तो 7 7 11 11 is the right answer, ये हमारे पास गॉफ ऑफ एक्स आ जाएगा। क्लियर, गॉफ क्लियर हो गया सभी को। तो इस प्रकार का सिंपल क्वेश्चन भी बन सकता है, आसान है क्वेश्चन, बस पढ़ने से घबराना नहीं, समझ लोगे आराम से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद एक अंतिम टॉपिक हमारे पास बचता है, हमारे पास जो है व्युत्क्रमणीय फलन, मतलब इन्वर्टिबल फंक्शन के बारे में। इन्वर्टिबल फंक्शन में सिंपल दो बातें पहले याद रखो। पहली बात ये होती है, अगर व्युत्क्रमणीय फलन की बात की जाए कि कौन से व्युत्क्रम फलन होते हैं या व्युत्क्रमणीय फलन होते हैं, जिन फलनों का व्युत्क्रम ज्ञात किया जा सकता है या प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है उन्हें व्युत्क्रमणीय फलन कहते हैं। जिन फलनों का प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है, उन्हें ही हम क्या कहते हैं, व्युत्क्रमणीय फलन कहते हैं। सिंपल सी बात, जिन फलनों का प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है उन्हें हम व्युत्क्रमणीय फलन कहते हैं। मतलब सभी फलनों का नहीं ज्ञात किया जा सकता। चार प्रकार के फलन पढ़े, एकैकी, बहु एकैकी, आच्छादक, अंतःक्षेपी। इनमें से जिन फलनों का, तो सभी प्रकार का नहीं ज्ञात किया जा सकता। किन प्रकार का ज्ञात किया जा सकता है? एकैकी और आच्छादक। ऐसे फलन जो एकैकी व आच्छादक होते हैं, ऐसे फलन जो एकैकी व आच्छादक होते हैं, एकैकी आच्छादक होते हैं, मतलब एकैकी भी होना चाहिए और आच्छादक भी। ऐसे फलन जो एकैकी व आच्छादक होते हैं उन्हीं का केवल प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है। ठीक, ऐसे फलन जो एकैकी और आच्छादक होते हैं उन्हें ही उनका ही व्युत्क्रम एक प्रकार से ज्ञात किया जा सकता है। ये भी लिख सकते हो, उनका ही प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है, प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है। अच्छा, ये क्यों बात आई कि सिर्फ एकाएकी आच्छादक का ज्ञात किया जा सकता है, वो एकाएकी या अंतःक्षेपी का क्यों नहीं? एक छोटी सी बात समझो, एक मान लो फलन लो तुम, एग्जाम्पल के लिए समझो, ए से बी में एक फलन परिभाषित था एफ, इधर है 1 2 3 4, इधर है ए बी सी डी। तो ए का है 1 से, बी का है 2 से, 3 का है सी से, 4 का है डी से। ये हमारे पास तुम्हें दिख रहा है कि एकाएकी आच्छादक फलन है। अगर हमें इसका इन्वर्स निकालना है, मतलब ये तो एकाएकी आच्छादक है, दिख रहा है एक का एक से और इधर का प्रत्येक अवयव संबंधित है एकाएकी आच्छादक। अगर तुम्हें इन्वर्स निकालना है तो इन्वर्स में क्या कैसे करते हैं, जो प्रांत होता है वो सह प्रांत बन जाता है और जो सह प्रांत होता है वो प्रांत बन जाता है। मतलब ये इधर आ जाएगा ए बी सी डी, ये इधर चला जाता है 1 2 3 4, और ये हमारे पास क्या हो जाता है, ये एफ इनवर्स हो जाता है। ये हमारे पास ए सेट था, ये बी था। अब ए का 1 से था तो ए का 1 से, बी का 2 से, बी का 2 से, सी का 3 से और डी का 4 से। ये हमारे पास क्या हो गया, ये इसका इनवर्स हो गया। ठीक, ये एकाएकी और आच्छादक था तो इसलिए ऐसा इनवर्स हो गया। अब मान लो हमने क्या किया, एक एग्जाम्पल लिया, इसको भूल जाओ, इसको देखो अब 1 2 3 4 A B C D, ठीक, ये कैसा फलन है, बहु एकाएकी है। 2 और 3 का संबंध बी से, ठीक, 2 और 3 का संबंध किससे हो गया, बी से। अब इसका तुम्हें इनवर्स अगर निकालना होगा तो आप बात समझो, ए बी सी डी, इधर क्या है 1 2 3 4, ए का संबंध किससे, 1 से। अब बी का संबंध 2 से भी है, बी का संबंध 3 से भी, तो बी का संबंध अगर 2 से भी कर दोगे, बी का संबंध अगर 3 से भी कर दोगे, तो क्या गलती हो गई? अच्छा, 4 का सी का संबंध 4 से है तो सी का संबंध 4 से, तो यहां पर क्या मिस्टेक है? मिस्टेक ये है कि ये फलन ही नहीं रहा। इधर के एक अवयव का इधर दो संबंध नहीं हो सकता, इधर के दो लोगों का एक जगह संबंध हो सकता है, लेकिन इधर के एक अवयव का इधर दो संबंध नहीं हो सकता। फलन की परिभाषा ही नहीं क्वालिफाई कर रही है। दिख रहा है ना कि यहाँ के दो तीर निकल रहे हैं, यहाँ से दो तीर ऐसे जा रहे हैं। अरे यहाँ से दो लोग जाके एक हो जाता, कोई दिक्कत नहीं, वो बहु एक ही होता। लेकिन यहां से क्या होगा, बी के दो जगह ये संबंध हो गया अलग अलग। इसलिए बहु एकैकी और आच्छादक फलनों का हम क्या करते हैं, और आच्छादक अंतःक्षेपी अगर होता, मान लो डी छूट गया तो डी का इधर कोई संबंध नहीं। और फलन की परिभाषा क्या कहती है कि इधर का प्रत्येक अवयव संबंधित होना चाहिए। फलन की परिभाषा, ये फलन ही नहीं रहा कि इधर का प्रत्येक अवयव संबंधित होना चाहिए और इधर का केवल और केवल एक ही प्रतिबिंब बनाना चाहिए। तो एक तो ये डी छूट गया, इधर बी के दो लोगों के साथ संबंध बनना है, मतलब दोनों परिभाषाएं गलत सॉल्व हो रही हैं। इसलिए हम बहु एकैकी और आच्छादक फलनों का प्रतिलोम नहीं निकाल सकते, व्युत्क्रम नहीं निकाल सकते। तो इसलिए एकैकी और आच्छादक फलनों का ही प्रतिलोम या व्युत्क्रम निकलता है। ये बस बेसिक अंतर है कि क्यों हमने लिखा है एकैकी और आच्छादक का निकलता है। ये स्पेशल टाइप का फंक्शन होता है जिसे बाइजेक्टिव फंक्शन बोलते हैं। ठीक है, तो बात समझ में आ गई ना, बस इतनी सी बात समझानी थी इसका वैसे कि या पता रहे कि ऐसा होता क्यों है। अब आगे चलते हैं। अब यहां पर व्युत्क्रम हमें जैसे इस क्वेश्चन में निकालना है तो इसके लिए एक फिक्स पैटर्न है। पैटर्न क्या है? पैटर्न ये है कि हम यहां पर क्या करते हैं, हम फॉग और गॉफ यहां से निकालते हैं। एक तरीका तो ये है कि किसी फंक्शन का तुम्हें इनवर्स निकालना है, एक तो आरेख के रूप में तो इसको पलट दो। अब जब इस रूप में दिया जाए फलन के रूप में, तब कैसे निकालना है? एक तरीका तो इसमें लिखा ही है कि ऐसे फलन जो एकैकी आच्छादक होते हैं, मतलब हम अगर उन फलनों को एकैकी और आच्छादक प्रूफ कर दें तो ये हो जाएगा कि ये इसका प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है और प्रतिलोम निकाल लेंगे। एक तरीका जो हमारी बुक में दिया गया वो फॉग और गॉफ के माध्यम से दिया गया, फलनों के संयोजन के माध्यम से, कि आप फॉग निकालोगे और गॉफ निकालोगे, अगर दोनों की वैल्यू x के बराबर आ रही है, फॉग निकाला तो भी x आया, गॉफ निकाला तो भी x आया, तो क्या कहोगे? तब आप कहोगे कि fx तथा gx या gx तथा fx एक दूसरे के व्युत्क्रम फलन है, एक दूसरे के व्युत्क्रम या प्रतिलोम फलन है। व्युत्क्रम या प्रतिलोम बात एक ही है, प्रतिलोम फलन है। मतलब ये हो गया कि f of या g of x ये f inverse x के बराबर हो जाएगा, या आप f of x लिखो तो g of inverse x के बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रम, चाहे gx को f inverse x रखो चाहे fx को g inverse x रखो। अगर ये फॉग x और गॉफ x की वैल्यू x के बराबर आ जाती है।
ये लाइन अभी ना समझ में आई तो परेशान ना होना, अभी क्वेश्चन करेंगे तो सब क्लियर हो जाएगा। देखो कैसे करना है इसको क्वेश्चन में अप्लाई। हमें एक फलन दिया गया है, n से y में परिभाषित फलन fx बराबर दिया गया है 4x plus का 3, ये फलन दिया गया है। कह रहा है एक फलन है, ये y के बारे में बताया गया, जो ये y है उसके मतलब नहीं है। कह रहा सिद्ध कीजिए f व्युत्क्रमणीय है और इसका प्रतिलोम ज्ञात कीजिए, मतलब ये भी दिखाना है व्युत्क्रमणीय है, मतलब कि ये इन्वर्टेबल फंक्शन है और इसका प्रतिलोम भी ज्ञात करना है। व्युत्क्रमणीय दिखाने के लिए हमें क्या दिखाना पड़ता है कि ऐसे फलन जो एक और आच्छादक होते हैं उनका प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है, और जिनका प्रतिलोम ज्ञात किया जा सकता है वो व्युत्क्रमणीय होते हैं। मतलब कि इनको हमें क्या करना है, एक और आच्छादक दिखाना है। तो उसके लिए हम यहां पर मदद लेंगे फॉग और गॉफ का। कैसे निकालेंगे फॉग और गॉफ? सिर्फ हमारे पास केवल fx है, gx तो है नहीं। अरे फॉग और गॉफ निकालने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, दो फलन। जैसे मैंने यहां लिखा था कि fx और gx दो फलन है तब फॉग गॉफ निकले थे ना, fx और gx दो फलन है तब फॉग गॉफ निकला था ना। सर यहां पर तो केवल एक फलन दिया गया fx, gx कैसे मिलेगा? मिलेगा, देखो कैसे मिलता है। gx हमें बनाना पड़ता है और gx ही हमारे पास इनवर्स फंक्शन होता है। अभी समझ में आएगा कैसे। fx बराबर तुम्हें दिया गया, अभी तक हम लोग क्या करते थे, हम मान लेते थे, जैसे आच्छादक जब प्रूफ करते थे तो माना y बराबर 4x plus 3, वही स्टेप फॉलो करनी है। माना y बराबर 4x plus 3, तो यहां से हम क्या करते हैं, x का मान y के पदों में निकालते हैं। ये हो जाएगा 4x बराबर y minus 3, तो x बराबर हो जाएगा y minus 3 upon 4। ठीक ठीक है ना, सही है, कहीं गलती तो नहीं, <coughs> सॉरी, ठीक, हाँ ठीक है भाई, ठीक है ठीक है। अच्छा अब ये x बराबर y minus 3 आ गया। अब ये x का फलन y के पदों में है, मतलब कि हमारे पास इस x को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम gx लिख सकते हैं। अरे ये fx का मतलब क्या होता है कि जो फलन है वो x के पदों में है। Fx का मतलब होता है जो फलन है वो x के पदों में है। ये x यहां पर लिखा है, इसका मतलब ये है कि यहां पर जो हमारे पास फलन है, सॉरी ये x हमारे पास जो लिखा है, ये हमारे पास फलन जो है इसको हम gy लिख सकते हैं, क्योंकि ये फलन जो है वो y के पदों में है ना, तो ये हम इसको लिख सकते हैं y minus 3 upon 4। फिर से एक बार समझाते हैं ये बात, हमने gy क्यों लिखा, एक बार फिर से समझना। यहां तक बात क्लियर है कि y बराबर ये था, x बराबर हमने ये लिख लिया, ठीक। अब हमने इसको gy इसलिए लिखा क्योंकि ये फलन y के रूप में है, तो इसको एक हम फलन के रूप में लिख रहे हैं। इस x को हमने क्या लिख लिया, gy। जैसे y को हम क्या लिख लेते हैं, fx लिख लेते हैं, ऐसे x को हमने gy लिख लिया। Fy नहीं लिख रहे क्योंकि fx use हो चुका है, आप gy py qy कुछ भी लिख सकते थे, लेकिन फॉग गॉफ में f और g की बात होती है, स्टैंडर्ड यही है। तो हमने fx लिया था, इधर हमने gy ले लिया। जैसे y को fx लिखते हैं, ऐसे x को fy लिख लिया, ठीक। एक पहली स्टेप तो ये करोगे, ये gy लिख लिया। फिर आप क्या करोगे, चूंकि आपको पता है ये fx के रूप में है तो इसको भी gx के रूप में लाना पड़ेगा, तभी तो फॉग x और गॉफ x निकलेगा, मतलब सेम चर के रूप में होना चाहिए। तो इसका चर बदल दो, चर तो आराम से बदल सकते हो, y की जगह x लिख लो, जहां जहां y तुम्हें दिख रहा वहां x लिख दो।
That's your gx। Her question में तुम्हें ऐसे ही gx निकालना है। पहले आच्छादक वाली स्टेप जो आच्छादक प्रूफ करने में लगाते थे कि इसको y बराबर मानो, y बराबर से हमने इसको क्या किया, x बराबर के रूप में लाओ और फिर x को इसको gx gy लिखो और gy को फिर gx लिख लो। बस यही हमारे पास क्या होगा, यही gx होगा और ये fx होगा और फॉग और गॉफ निकाल दो। अगर अब ये फॉग और गॉफ निकाल दोगे, दोनों फलन है, अब अगर फॉग और गॉफ की वैल्यू x के बराबर आ गई तो ये एकाएकी आच्छादक हो जाएगा। ठीक, एकाएकी आच्छादक हो गया मतलब कि व्युत्क्रमणीय हो गया। फिर प्रतिलोम कहां से निकलेगा, जो gx ये लिखा यही प्रतिलोम होता है और कुछ नहीं। जब ये व्युत्क्रमणीय होता है, मैंने अभी लिखा कि अगर फॉग एक्स गॉफ एक्स ये x के बराबर है तो ये अगर व्युत्क्रमणीय होते हैं तो क्या होता है, ये एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं, मतलब ये इसका व्युत्क्रम है, सीधी सी बात है, ये इसका क्या हो जाएगा, व्युत्क्रम हो जाएगा। वही तो हमने किया, व्युत्क्रम ही तो निकाला है। देखो कैसे, अब फॉग एक्स निकालो पहले। फॉग एक्स का मतलब क्या होता है सर, fx के अंदर gx, gx कहां पे है, ये रखो x minus 3/4, fx कहां ये, अब x minus 3/4 यहां पे fx की जगह रखो तो 4x minus 3/4 और प्लस का 3, यही तो है। ठीक है, 4 से 4 का काम खत्म, ये आ गया x minus 3 plus 3, 3 से 3 का काम खत्म, x आ गया, फॉग तो आ गया, गॉफ निकालो, gof of x, gof of x का मतलब gx के अंदर fx, fx कहाँ है, fx हमारे पास है 4x plus का 3, g कहाँ है, gx by ये x minus 3/4, इसमें x की जगह पर ये रख दो, तो रख दो 4x plus 3 minus 3 upon का 4, 3 से 3 का काम खत्म, क्या बचा 4x upon 4, 4 से 4 का काम खत्म, बचा x। Fog x gof x, fog बराबर गॉफ बराबर x, अगर फॉग बराबर गॉफ बराबर x है अतः फलन व्युत्क्रमणीय है, अतः फलन व्युत्क्रमणीय है। और जब फलन ये व्युत्क्रमणीय आ जाता है तो ये जो gx आता है यही हमारे पास होता है f inverse x, प्रतिलोम फलन। बस ये याद रखना। अगर ये व्युत्क्रमणीय आ गया, फॉग बराबर गॉफ एक्स आ गया है, इसका मतलब ही यही है कि fx और gx एक दूसरे के व्युत्क्रम है। यही तो लिखा था कि अगर फॉग और गॉफ की वैल्यू x के बराबर आती है, यदि ऐसा है तो fx तथा gx एक दूसरे के व्युत्क्रम फलन है। Fx बराबर f g f gx बराबर f inverse x लिख सकते हो, तो वही तो किया, gx बराबर हमने f inverse x लिख लिया। हमें fx फलन दिया गया था, हमें f inverse x ही तो निकालना था, प्रतिलोम फलन ज्ञात करो, वही gx बराबर f inverse x है, तो gx की जो वैल्यू निकालोगे वही f inverse x है। क्लियर? एक ही एग्जाम्पल तुम्हारे पूरे बुक में दिया गया वो मैंने यहाँ पर बता दिया है। बाकी बहुत सारे क्वेश्चन मैंने इसके लाइव क्लासेस में भी आपको कराए हैं और डिटेल में भी क्लासेस में आपको कराए हैं, तो क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको और जहां से मिले उसकी आप प्रैक्टिस करो, जो भी डाउट लगे वो बताना। क्वेश्चन इसी कॉन्सेप्ट से होगा, सारे क्वेश्चन आराम से कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, इनवर्स निकालना आराम आसान है, आप सीधे ऐसे बदलो किसी किसी क्वेश्चन में सिंपल प्रतिलोम निकालने को कहेगा तो ये स्टेप नहीं करना फॉक गॉफ वाली, आप fx बराबर ये लिखोगे, फिर y बराबर माना, इसको x के पदों में, इसको gx माना और gy माना और gy को gx लिख दो, या फिर इसको सीधे gx बोल दो, सीधे यहां से x के पदों में f inverse x ही है, ये प्रतिलोम फलन हो जाएगा। डायरेक्ट कभी कभी इतना ही पूछ दे तो भी कोई दिक्कत नहीं, कभी कभी ये निकालने को कह देगा कि व्युत्क्रमणीय प्रूफ करो। व्युत्क्रमणीय प्रूफ करना मतलब फॉक गॉफ को x के बराबर प्रूफ करना, गॉफ तो तुम निकालोगे ही, gx तो निकालोगे ही जब प्रतिलोम निकालोगे, ठीक है, क्लियर। यही है, बस इतना ही था अपना आज का वन शॉट, कंप्लीट कर लिया। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सभी डरते हैं इस चैप्टर से जो बात थी, और सच में ऐसा चैप्टर है कि मतलब कि अगर आप अच्छे से पढ़ लोगे, एक बार समझ लोगे तो फिर डर खत्म हो जाएगा, आसान हो जाएगा चैप्टर, क्योंकि उस चैप्टर में ऐसे ऐसे क्वेश्चन है, थ्योरी रूप में क्वेश्चन होते हैं तो ऐसा लगता है कि थोड़ा कंफ्यूजन, थोड़ा बोरिंग और लगता है ना, चैप्टर भी बोरियत लगता है कि सर क्या सिर्फ लिख रहे हैं लिख रहे हैं लिख रहे हैं, मतलब इतना ज़्यादा कैलकुलेशन और कैलकुलेशन नहीं होती है, सिर्फ फीलिंग ऐसी आती है कि बोर। लेकिन कॉन्सेप्ट से अगर समझोगे ना तो इससे दिमाग खुलने की क्षमता बढ़ जाएगी आपकी, थोड़ा समझने की क्षमता बढ़ जाएगी, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रॉपर इसको कंप्लीट कर लेना सारे लोग, क्लास को लाइक करना और कमेंट करके जरूर बताना कि कैसा लगा आपको ये वन शॉट, ठीक है। नेक्स्ट वन शॉट आप लोग इनवर्स का करेंगे, इसके बाद इनवर्स का ही करना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट भी है वो, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का करेंगे, उसके बाद हम लोग वेक्टर और 3D पर चलेंगे, ठीक है। इनवर्स का और कर लेते हैं, फिर वेक्टर 3D पे, मतलब दिसंबर एंड ये जनवरी स्टार्टिंग तक हम सारे वन शॉट कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।